Hello everyone, myself Anjani Kumar Uttam. तो हम डिस्कस करेंगे JEE ADVANCED twenty twenty three के पेपर टू के फिजिक्स पार्ट को। चलिए शुरू करते हैं सेक्शन वन से। सेक्शन वन में आ, चार एस सी क्यूज हैं, ठीक है, single correct answer type question है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हम्म question number one, An electric dipole is formed by two charges plus Q and minus Q located in X Y plane at zero comma two millimeters and zero comma minus two millimeters respectively as shown in the figure. The electric potential at point P hundred comma hundred millimeters due to this dipole is V naught. The charges plus Q and minus Q are then moved to the position minus one comma two millimeters and one comma minus two millimeters respectively. What is the value of the electric potential at P due to the this new dipole? Okay, तो पहले डायपोल अगर हम देखें, दोनों चार्जेस इन दोनों लोकेशन पे थे, तो डायपोल मोमेंट जो है वो कुछ इस तरफ आएगा P, ठीक है, और ये जो पॉइंट हमें दे रखा है दस हंड्रेड कोमा हंड्रेड पर, तो ये वाला एंगल आ जाएगा फोर्टी फाइव। तो इस डायपोल के कारण P point पर जो पोटेंशियल है वो we not given हमें। So V naught equals to K P, formula लगा देंगे K P cos theta upon R square. Cos theta, theta is forty five, तो cos forty five is one by root two R square, ठीक है, ये इक्वेशन बना गई। नाउ अब हमने क्या कि इन दोनों चार्ज, इस चार्ज को इस तरफ डिस्प्लेस कर दिया, इस चार्ज को इस तरफ डिस्प्लेस कर दिया, तो जो न्यू डायपोल है वो कुछ इस तरफ बन जाएगा, देखो, और ये इसकी लेंथ भी चेंज हो जाएगी। इसको मैंने P dash से रिप्रेजेंट कर दिया और ये वाला एंगल लेट से थीटा है। तो अब जो डायपोल मोमेंट है वो P dash है और इससे डिस्टेंस जो भी है यहाँ से यहाँ तक की R है, और P point पर अब जो potential V is equal to मैं लिखूंगा K P dash और एंगल आ जाएगा थीटा प्लस फोर्टी फाइव, तो cos theta plus forty five upon distance वही सेम R, तो R का स्क्वायर हो जाएगा ये, ठीक है। इस वजह से अपन लिख सकते हैं। इसको थोड़ा एक्सपेंड कर दें हम, तो V is equal to K by R square और P dash को अंदर मल्टीप्लाई कर दें, एक्सपेंड भी कर दें साथ ही साथ, तो P dash cos theta cos forty five one by root two, root two बाहर आ गया, ठीक है, cos theta and minus P dash sine theta, इस वजह से हम इसको लिख सकते हैं। अब बात यह है कि P dash और P में क्या रिलेशन है। देखो ये P है और ये P dash है। अगर इस डायग्राम को गौर से देखें हम तो कुछ ऐसी स्ट्रक्चर बन रही है, मतलब ये इस तरफ P dash है और ये वाला P है, और हमने इसको इस तरफ डिस्प्लेस किया है, ये वाला एंगल थीटा है, ठीक है। ये वाला कंपोनेंट हम कुछ P double dash consider कर लो या P x consider कर लो, चलो इसको P Y या P Y जो है वो P के बराबर है। तो P dash cos theta जो है एक्चुअल में वो P को रिप्रेजेंट कर रहा है, जो डायपोल मोमेंट पहले वाला था, और ये जो P x है ये P dash sine theta को रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ। So this P dash cos theta is P minus and this P dash sin theta is P x.
और अगर हम यहां से टेन थीटा इस ज्योमेट्री से देखें अगर अपन, तो tan theta is equal to perpendicular by base which is P x by P and tan theta from this triangle, क्योंकि ये साफ साफ अपन को दे रखा है, ये जो डायग्राम बना रखा है यहाँ पर, इस डायग्राम में ये डिस्टेंस जो है ये टू के इक्वल है हाइट, और ये डिस्टेंस वन के इक्वल है। So tan theta is equal to one by two, so tan theta is one by two, that means P x equals to P by two. तो पी एक्स की value exactly P by two के बराबर है। So P minus P x, P x is P by two, so P minus P by two is P by two. तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, के पी बाई टू और रूट टू are square, यहां तक आ गया ये, ठीक है। और we not की वैल्यू के पी अपॉन में रूट टू are square है, तो इन दोनों को अगर रिलेट करें तो v की value exactly v is equal to R अपने पास we not by two. एकदम बेसिक सा क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें, ये बी है। आइए सेकंड क्वेश्चन है, Young's modulus of elasticity Y is expressed in terms of three derived quantities, namely the gravitational constant capital G, Planck's constant H and speed of light C S. C Y equals to C to the power alpha, H to the power beta, G to the power gamma. Which of the following is the correct option? Unit dimension based ये क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है। Y की वैल्यू दे रखी है हमें, ठीक है। चलो इसमें आगे चलते हैं, इसमें टाइम जाया नहीं करने के बजाय direct. So y is equal to c to the power alpha, h to the power beta and g to the power gamma. Y Young's modulus है जिसकी जो डायमेंशन है वो स्ट्रेस के डायमेंशन के इक्वल होती है, और स्ट्रेस की डायमेंशन क्या होती है, M one L minus one T minus two, and then c speed of light which is L by T, तो L one T minus one, h Planck's constant, तो E equals to H F से h का भी डायमेंशनल फॉर्मूला निकाला जा सकता है, तो M one L two T minus one and power आ जाएगा यहाँ पर beta, and g is the gravitational constant, F equals to G M one M two by R square से वहां से कैपिटल जी का भी डायमेंशनल फॉर्मूला लाया जा सकता है, तो M to the power minus one L to the power three T to the power minus two, and then फिर पावर को अंदर मल्टीप्लाई करके कंपेयर कर लेंगे, तो m की पावर वन आ रहा है यहाँ पर और m की power beta minus gamma, so beta minus gamma is equal to one, L की power alpha plus beta plus alpha plus two beta plus three gamma, तो इसकी वैल्यू माइनस वन के इक्वल है, तो ये वाली वैल्यू माइनस वन के इक्वल रख दी हमने। टी की power minus alpha minus beta minus two gamma है, इसको इसको कंपेयर करें तो टी की पावर माइनस टू है इस तरफ, तो इसको माइनस टू के इक्वल रख दिया। इन तीनों इक्वेशन को सॉल्व करके हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं अल्फा की वैल्यू सेवन, बीटा की value minus one and gamma की वैल्यू माइनस टू। वैसे इसको सॉल्व करने के बजाय बेटर ये है कि ऑप्शंस दे रखे हैं, ऑप्शन से क्रॉस चेक करके भी इसको इजीली फाइंड आउट किया जा सकता है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो है वो ए हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलें, आइए, A particle of mass m is moving in the x y plane such that its velocity at a point x comma y is given by v vector equals to alpha y x cap plus two x y cap. X cap and y cap are unit vectors, okay? Where alpha is a non-zero constant, what is the force F vector acting on the particle? आपसे force पूछा है and F vector equals to mass into acceleration. अच्छा जी, और velocity हमको given है v vector equals to alpha y x cap plus two alpha x y cap. तो अगर फोर्स कैलकुलेट करना है तो हमें एक्सेलरेशन चाहिए और एक्सेलरेशन वेलोसिटी का टाइम डेरिवेटिव होता है। तो सिंपली अल्फा ये आ जाएगा हमारे पास d y by d t, ठीक है, this is x cap plus two alpha d x by d t y cap. So alpha d y by d t is a v y, y component of velocity, x cap plus two alpha और d x by d t is v x, x component of velocity. So यहाँ पर ये जो अल्फा x है, ये देखो ये वाला अल्फा अल्फा वाई सॉरी, ये we x ही तो है, x component तो है, और ये वाला वी वाई है। तो यहाँ पर ये वी वाई की वैल्यू रख दें, वी वाई की वैल्यू रखेंगे तो कितना आ जाएगा, टू अल्फा, ये आ जाएगा हमारे पास x, ठीक है, alpha into alpha alpha square हो जाएगा, टू अल्फा स्क्वायर एक्स और आ जाएगा यहाँ पर एक्स कैप प्लस यहाँ टू अल्फा तो ऑलरेडी है ही, we x की वैल्यू देखें तो अल्फा वाई है तो अल्फा स्क्वायर हो जाएगा, वाई आ जाएगा एंड वाई कैप आ गया। So acceleration is two alpha square x x cap plus two alpha square y y cap, और ये वाली वैल्यू यहाँ रख दें अगर हम, तो बस मास से मल्टीप्लाई करना है तो आंसर आ जाएगा two m alpha square common आ जाएगा, ब्रैकेट में आ गया x x cap plus y y cap. तो साफ साफ नजर आ रहा है ये ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। Question number four, an ideal gas is in a thermodynamic equilibrium. The number of degrees of freedom of a molecule of the gas is n. The internal energy of one mole of the gas is Un and the speed of the sound in the gas is Vn. At a fixed temperature and the pressure, which of the following is the correct option? Correct option हमें बताना है फिक्स टेम्परेचर प्रेशर पर। देखिए आइडियल गैस है और डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर आपको n दे रखा है तो U is equal to F by two F by two N R T, right. Degree of freedom यहाँ पर हमें n given है, राइट। तो या तो हम n मान लें या इसको f भी लिख सकते हैं, f लिखना चाहें तो ठीक है, तो चलो f लिख देते हैं ताकि कंफ्यूजन नहीं हो। तो F by two N R T, yes है ना। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम अगर आपके पास है तो हम इजीली एनर्जी की वैल्यू निकाल सकते हैं यहाँ पर। N यहाँ पर नंबर ऑफ मोल्स मैंने लिया है, ओके, और speed of sound in air is v is equal to under root gamma R T by capital M, और gamma C P by C V होता है, ठीक है। C P is C V is F by two R and C P is C V plus R, तो C P by C V is gamma and this is F by two R plus R upon में एफ बाई टू are. तो यहाँ से गामा की वैल्यू कितनी आ गई अपने पास, F plus two by F.
ये गामा की वैल्यू आ गई, ठीक है। तो अब ये चेक करना है हमें कौन सा ऑप्शन सही है। एन जो इसने लिया है, number of degree of freedom है एन, तो हमसे पूछा है कि आ, किसकी वैल्यू कम ज़्यादा, जो भी रिलेशन हमें बताना है कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक है। पहली बात तो ये है कि डिग्री ऑफ फ्रीडम जितना ज़्यादा होगा यू की वैल्यू उतनी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो U three is U six ये रॉन्ग हो गया, ठीक है, ये सही हो सकता है ये वाला। और U three is greater than U five ये भी रॉन्ग हो गया, U six is less than U seven ये भी हो सकता है। तो डी एंड सी इन दोनों में से करेक्ट हो सकते हैं दोनों के दोनों, ठीक है। लेकिन इसमें हमें ये भी चेक करना है कि V five is greater than V seven, V six is less than V seven, मतलब ये फाइव जो है सेवन से ऑब्वियसली लेस है और वहां पर सॉरी ग्रेटर है वी फाइव वाला, और V six less than V seven. देखिए अगर मैं एफ की वैल्यू फाइव रख दूं, ठीक है, तो गामा की वैल्यू क्या आएगी, five plus two seven by five, right. और अगर मैं एफ की वैल्यू सेवन रख दूं तो गामा की वैल्यू कितनी आएगी, नाइन बाई सेवन। अब सेवन बाई फाइव और नाइन बाई सेवन है, तो यहां पर साफ साफ नजर आ रहा है seven by five is greater than nine by seven, ठीक है। जितना एफ बढ़ता जाएगा ना उतना ही ये जो वैल्यू है ना ये वन के क्लोज जाती जाएगी, ठीक है। तो ये वाली वैल्यू जो है वन से ग्रेटर है, मतलब इससे इवन इससे भी ग्रेटर है, तो ये तो कंफर्म हो गया V six is less than V seven, ये वाला हो जाएगा रॉन्ग, ठीक है। तो सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, सी। तो फोर्थ का करेक्ट आंसर सी है। चलिए नेक्स्ट पे चलें।
Hello everyone, J E E Advanced twenty twenty three paper two physics का सेक्शन टू, जिसके अंदर तीन क्वेश्चन है, वन और more than one correct option है। फर्स्ट क्वेश्चन मतलब question number five, monochromatic light wavelength of wave incident normally on a glass slab thickness d as shown in figure. Refractive index दे रखा है स्लैब का, लीनियरली इंक्रीज होता हुआ एन वन से एन टू एच हाइट तक, और इनमें से पूछा हुआ है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है और इमर्जिंग रेज जो है उसके करस्पॉन्डिंग इन इमर्जिंग वेव। तो यहाँ पे हम क्या कंसीडर करेंगे, यहाँ पे वेव फ्रंट कंसीडर करते हैं एक बार, और वेव फ्रंट कंसीडर करते हुए इस प्राइमरी वेव फ्रंट से सेकेंडरी वेव फ्रंट बनाएंगे हम। सेकेंडरी वेव फ्रंट बनाएंगे तो उसके लिए यहाँ से हम सर्कुलर हर एक पॉइंट को एज अ सोर्स कंसीडर करेंगे। सोर्स सोर्स कंसीडर करते हुए उनसे हम सर्कुलर वेव फ्रंट बनाएंगे जिनका common tangent secondary wave front अपना देगा। लीनियरली इंक्रीज हो रहा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो वेलोसिटी भी लीनियरली चेंज होगी। वेलोसिटी लीनियरली चेंज होगी तो सेम टाइम में लीनियरली वेरी होता हुआ रेडियस आएगा, तो इसलिए प्लेनर का प्लेनर वेव फ्रंट आगे की ओर ट्रेवल करता जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इस एक के हर एक पॉइंट को सोर्स के जैसे कंसीडर करते हैं, सोर्स के जैसे कंसीडर किया। अब यहां से इतना रेडियस लेते हैं कि ये इस स्लैब के एंड तक पहुंच जाए डी तक, तो इसमें velocity C M two into time T का हम सर्कुलर आर्क ले रहे हैं और ये वैल्यू हम ले रहे हैं डी के बराबर। ऐसे ही इतने टाइम में यहां वाला जो पोर्शन है, नीचे वाला जहां पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन वन है, ये वाला पार्ट डी तो चली गया कुछ टी वन टाइम में, और कुछ आगे और पहुंच गया L distance, D plus L distance. तो यहाँ पे ये टाइम टी वन और ये टी टू मान लेते हैं, तो टी वन और प्लस टी टू इसके बराबर है, तो डी इक्वल्स टू हो गया यहाँ पे वेलोसिटी into time T one plus यहाँ पे वेलोसिटी वैक्यूम में इंटू टाइम टी टू, और T one plus T two T के बराबर है। तो यहां से अपन क्या बोल सकते हैं रिलेशन कि ये time T D by C medium two, medium में वेलोसिटी क्या होगी, C by refractive index N two, ये टी की वैल्यू। सेम टी की वैल्यू यहां से T one plus T two, T one की वैल्यू आ जाएगी, ये वैल्यू था equal to L, T one की वैल्यू आ जाएगी D by C M two, जो बोल सकते हैं C N two N one sorry, T two की वैल्यू आ जाएगी एल बाई सी। तो यहां से हमारे पास रिलेशन आ जाएगा D N one N two और एल के अंदर, एल की वैल्यू आ जाएगी। तो उसके बाद हम ये देख सकते हैं कि इस तरह का वेव फ्रंट बना, कितना डिफ्लेक्ट हो गया, ये एंगल थीटा निकाल सकते हैं। तो यही किया हुआ है यहाँ पे। तो ये डिस्टेंस एन टू डी इस वाले N one D plus L के बराबर, ये रिलेशन आ गया। इससे हमने कैलकुलेट कर लिया एल का वैल्यू, और यहां से इस ज्योमेट्री से tan theta equals to height L और बेस एच ये बोल दिया। तो ये टेन थीटा की वैल्यू आ जाएगी N two minus N one D by H के बराबर। तो इतना डिफ्लेक्शन यहाँ पे हो जाएगा। तो इसके करस्पॉन्डिंग जो ऑप्शन है अपने, ये एक तो ऑप्शन फर्स्ट जो है वो तो गलत है, सेकंड ऑप्शन सेकंड ऑप्शन में ये टू नहीं है तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। थर्ड डिफ्लेक्शन तो होगा, गलत है। डिफ्लेक्शन जो है वो N two minus N one पे डिपेंड करेगा, इंडिविजुअल पे नहीं डिपेंड करेगा, तो ये करेक्ट है। तो बी और डी अपने ऑप्शंस करेक्ट हो जाएंगे। Next question, question number six. यहां पर एक एनुलर डिस्क मास एम है, inner radius A, outer radius B, एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पर रखा हुआ है, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है। अब यहां पे किसी टाइम पर इस पे इंपल्स लगा जे not x cap, मतलब एक्स डायरेक्शन में, और एच हाइट पे इसको अप्लाई किया हुआ है। H by H equals to H M पे डिस्क रोल कर रहा है विदाउट स्लिपिंग, बिना स्लिप हुए अगर रोल कर रहा है तो उसके लिए कंडीशन पूछी हुई है, उसके लिए एच एम बोला हुआ है। तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये पूछा हुआ है। तो वैल्यूज बोल रखी है कि अगर ए की वैल्यू जीरो है, ऑप्शन क्या क्या बोल रखे हैं कि फ्रिक्शन है तब भी ये पॉइंट कौन सा पॉसिबल होगा बिना स्लिप हुए रोलिंग का, कि ए की वैल्यू अगर जीरो को टेंड करे मतलब ये कंप्लीट डिस्क हो जाए तो एच एम की वैल्यू आएगी बी बाई टू के बराबर, ये वैल्यू बोल रखी है। या फिर दूसरा बोल रखा है कि म्यू की वैल्यू जीरो है तो फिर से एच एम की वैल्यू बोल रखी है बी के बराबर है। फिर थर्ड कि अगर एच की वैल्यू एच एम के बराबर है तो उस टाइम पर initial angular velocity does not depend on inner radius A, ये बोल रखा है। तो इसके लिए कैलकुलेट क्या करेंगे, यहां से इंपल्स लगा, बिना फ्रिक्शन के रोलिंग की कंडीशन है, प्योर रोलिंग ले लेते हैं, इस हाइट को हम एच एम ले लेते हैं, एच एम के लिए पूछी हुई सारी वैल्यूज, तो इस हाइट को एच एम पे बोल रहे हैं, प्योर रोलिंग हो रही है और बिना फ्रिक्शन के हो रही है, अदरवाइज फ्रिक्शन होता मतलब स्लिपिंग होती है अगर ये प्योर रोलिंग नहीं स्टार्ट हो रही होती, तो बिना फ्रिक्शन के कंसीडर कर रहे हैं इसको, फ्रिक्शन की वैल्यू जीरो लेंगे। तो इस वाले पॉइंट पर जैसे फोर्स लगा उसकी वजह से लीनियर मोमेंटम, सेंटर के अबाउट एंगुलर मोमेंटम लिखते हुए, एंगुलर टॉर्क एंगुलर इंपल्स लेते हुए एंगुलर मोमेंटम से एंगुलर वेलोसिटी बात की कैलकुलेट कर सकते हैं। ये कैलकुलेट करके फिर हम एच एम की वैल्यू निकालते हैं कितना आता है। तो देखें इस डिस्क पे पहले जो एंगुलर इंपल्स लगा उससे चेंज इन मोमेंटम, जहां पे v क्या हो जाएगा, इसका सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी हो जाएगी, तो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी यहाँ आ गई जे not by M के बराबर। सेकंड, सेंटर के अबाउट टॉर्क लगा, एंगुलर इंपल्स लगा, सॉरी, तो angular impulse J naught H equals to I C M into omega के बराबर। अब बिना स्लिप हुए रोल हो रहा है तो v equals to omega के ओमेगा are के इक्वल आ गया यहाँ से। अब इससे हम h की वैल्यू कैलकुलेट करें तो दोनों का रेशियो ले लो, दोनों का रेशियो लेंगे अगर हम तो एच एम इक्वल्स टू आ जाएगा आई सी बाई एम और ओमेगा बाई we की वैल्यू are के बराबर है। तो यहां से ये एच एम की वैल्यू आ गई। एच एम की वैल्यू मोमेंट ऑफ इनर्शिया पे डिपेंड कर रहा है और नीचे मास और रेडियस पे डिपेंड कर रहा है। अब पहले ऑप्शन में बोल रखा है कि अगर ए की वैल्यू जीरो ले लें, ए की वैल्यू जीरो ले लें तो पूरी डिस्क हो गई। डिस्क होने पर आई सी की वैल्यू हो जाएगी half M B square, moment of inertia, R की वैल्यू बी है, तो एच एम की वैल्यू आ जाएगी बी बाई टू के बराबर, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट ऑप्शन में बोल रखा है कि अगर ए इक्वल्स टू बी है, नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो ए इक्वल्स टू बी है उस कंडीशन में, मतलब ये केवल एक रिंग की जैसे है, रिंग की जैसे हो जाएगा तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो हो जाएगा एम बी स्क्वायर हो जाएगा। एम बी स्क्वायर हो गया तो उस टाइम पर इसकी वैल्यू पुट की तो एच एम की वैल्यू आ जाएगी बी के बराबर, ये कंडीशन आ जाएगी, सेकंड भी ठीक है। फिर थर्ड कि अगर एच इक्वल्स टू एम है, एच एम है तो initial angular velocity does not depend on inner radius a, तो इनिशियल एंगुलर वेलोसिटी थी, तो यहाँ पे देखें वेलोसिटी यहां से कितना आ रहा है, initial angular velocity v by r, r outer radius है तो v by B के बराबर, और v की वैल्यू कितनी है j by m के बराबर, तो v की वैल्यू j by m रखा तो यहां से ये एंगुलर वेलोसिटी इसकी आ रही है जो इंडिपेंडेंट ऑफ रेडियस है, तो आउटर रेडियस से इंडिपेंडेंट इसकी वैल्यू मिलेगी अपन को। फिर नेक्स्ट नेक्स्ट ऑप्शन बोल रखा है कि अगर म्यू इक्वल्स टू जीरो है और h की वैल्यू जीरो है, मतलब बिल्कुल सेंटर पे अगर लगा दिया तो उस केस में कहीं कोई सेंटर के अबाउट टॉर्क लगेगा नहीं, एंगुलर इंपल्स आएगा नहीं, तो रोटेट नहीं करेगा, तो ये बोल रखा है स्लाइड विदाउट रोलिंग। तो अपने चारों ऑप्शन जो है इसके करस्पॉन्डिंग करेक्ट हो जाएंगे इसमें। Next question, question number seven, एक इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से जो एक डायइलेक्ट्रिक मीडियम में गिवन है उसका इक्वेशन हमें गिवन है, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। स्पीड ऑफ लाइट वैक्यूम में बोल रखा है three into ten power eight metre per second. Options क्या गिवन है कि मैग्नेटिक फील्ड का एक्स वाई कंपोनेंट मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड गिवन है, तो किसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में magnetic field vector equals to C cross E, C velocity of light vacuum में मीडियम में डिवाइड बाय सी स्क्वायर, ये रिलेशन यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड के लिए बोल सकते हैं। फिर इन दोनों ऑप्शन में आ जाएगा। फिर सेकंड सी ऑप्शन जो है मैग्नेटिक फील्ड का जो प्लेन है वो प्लेन ऑफ पोलराइजेशन होगा, तो उससे हम प्लेन ऑफ पोलराइजेशन देखेंगे कितना एंगल पे है, refractive index, refractive index velocity of light जो है उससे देखेंगे, तो मीडियम में वेलोसिटी जो होती है वो सी बाय रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के बराबर होती है। तो ये ऑप्शंस अपने चेक करने के लिए तरीका होगा। तो देखते हैं, तो इसमें पहले वेलोसिटी ऑफ लाइट निकालने के लिए हम कर सकते हैं कि जो फ्रीक्वेंसी वाला टर्म था वो ये, और ये कॉमन ले लिया तो यहाँ पे जो टर्म बनेगा वो वेलोसिटी ऑफ लाइट बनेगा। तो five into ten power fourteen divide by ten power seven by three, तो वेलोसिटी ऑफ लाइट निकल के आता है one point five into ten power eight, मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया, वेलोसिटी ऑफ लाइट का हाफ है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डबल हो गया। फिर दूसरा मैग्नेटिक फील्ड बी का अगर हमें मैग्नीट्यूड निकालना है तो ई बाई सी के बराबर बोल सकते हैं, या पूरा वेक्टर फॉर्म में चाहिए तो B equals to C vector cross E vector by C square ये रहेगा। जहां पे velocity vector one point five into ten power eight velocity है, डायरेक्शन है इसकी z में k cap. Electric field electric field vector अपन ने दे रखा था two i cap plus j cap thirty और वेव इक्वेशन ये दे रखा था, divide by velocity of light one point five into ten power eight. इस पूरी इक्वेशन से जब हम बी वेक्टर कैलकुलेट करते हैं, या डायरेक्शन अलग निकाल लो, मैग्नीट्यूड अलग निकाल लो, उससे कैलकुलेट कर लो, तो ये फाइनली वेव इक्वेशन अपनी आ जाती है। अब इस वेव इक्वेशन में हमें एक्स कंपोनेंट वाई कंपोनेंट आ गए, तो पूछा था कि एक्स कंपोनेंट कितना है वाई कंपोनेंट कितना है, तो एक्स कंपोनेंट तो आ जाता है अपना negative, Y component four times आ रहा है पॉजिटिव, तो एक्स कंपोनेंट नेगेटिव आ जाता है, वाई कंपोनेंट नहीं आता है अपना। फिर किस प्लेन में पोलराइज्ड है लाइट, तो ये जो प्लेन ऑफ पोलराइजेशन है एक्स एक्सिस से इलेक्ट्रिक फील्ड किधर एंगल बना रहा है वो, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्स कंपोनेंट था टू, वाई कंपोनेंट था वन, तो यहाँ से टेन थीटा की वैल्यू आ गई one by two, thirty degree नहीं आ रही है, तो plane of polarization thirty degree नहीं है। Refractive index two, refractive index two आया था, तो ये डी ऑप्शन हो जाएगा। सेवंथ के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन सेक्शन थ्री के अंदर सिक्स क्वेश्चन है, non integer non negative integer values है। फर्स्ट एक थिन सर्कुलर कॉइन है, मास फाइव ग्राम है, radius four by three centimetre, initially horizontal X Y plane में रखा हुआ है, कॉइन को टॉस किया वर्टिकल अपवर्ड जेड डायरेक्शन के अंदर, एक इंपल्स लगाया था, ये इंपल्स की वैल्यू गिवन है, और ये डिस्टेंस टू बाई थ्री पे अप्लाई किया हुआ है सेंटर से, फोर बाई थ्री रेडियस थी, two by three radius of half radius के हाफ पे लगा दिया। कॉइन स्पिन किया डायमीटर के अबाउट, मतलब जैसे छाला इसको, ये घूमता हुआ डायमीटर के अबाउट रोटेट होता हुआ ऊपर की ओर गया, तो वापस आने तक इनिशियल पोजीशन तक आने में कितने इसने रोटेशन कंप्लीट किए वो बताने हैं। तरीका क्या रहेगा अपना, जैसे इसको टॉस किया तो इंपल्स की वजह से कितना मोमेंटम में चेंज हुआ उससे वेलोसिटी निकालेंगे कॉइन की, सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी आ जाएगी उसकी, सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी आ गई, उससे ये पता चल जाएगा कि इस वेलोसिटी से ऊपर गया, नीचे जाके वापस आया, कितने टाइम में हाथ पे वापस आ जाएगा, वापस आ गया ग्राउंड पे या हाथ में जो भी बोल दो। अब उतने टाइम में कितने रोटेशन कंप्लीट करेगा, तो इस डायमीटर के अलोंग ये रोटेट करेगा, तो एंगुलर इंपल्स ले लेंगे, एंगुलर इंपल्स से चेंज इन एंगुलर मोमेंटम निकालेंगे, उससे एंगुलर वेलोसिटी आएगा, और उस एंगुलर वेलोसिटी से इतने टाइम में कितने रोटेशन कंप्लीट कर लेगा वो देखेंगे। ओमेगा फिक्स हो जाएगा क्योंकि जो एम जी लगेगा वो सेंटर ऑफ मास पे लगेगा, रोटेशन को चेंज नहीं करने वाला। तो शुरुआत में रोटेशन मिल गया, उसी से घूमता हुआ आगे जाएगा। तो ये अपनी कैलकुलेशंस रहेगी। तो सबसे पहले इंपल्स से वेलोसिटी इसकी कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले इंपल्स से अपन ने इसकी वेलोसिटी कैलकुलेट की, J equals to M V। फिर इंपल्स एंगुलर इंपल्स में कन्वर्ट कर दिया J into are, ये हो गया I C centre mass के about moment of inertia into omega angular velocity, ये आ गया। तो यहां से हमने इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो कैलकुलेट किया कॉइन का, इसके अबाउट इसके अबाउट ये आई सी है, तो इसका इसके अबाउट जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो कितना हो जाएगा, half M R square axis centre के अबाउट होता है, ये हो जाएगा one by four M R square moment of inertia. तो इस वेलोसिटी को यूज करते हुए हमने निकाल लिया कि कितने टाइम में वापस आ जाएगा, हाथ में कितने टाइम में वापस आ जाएगा। तो ये आ जाएगा v equals to u plus A T use कर सकते हो, s equals u t plus half A T square use कर सकते हो। तो इससे वैल्यू आ जाएगी टू we by जी, इतने टाइम में ये हाथ में वापस आएगा। इतने टाइम में कितने रोटेशन कंप्लीट कर लेगा, तो theta equals to theta number of rotation, sorry angle, angle को लिख दिया two pi n, n number of rotation equals to omega t, angular velocity into time. Time की वैल्यू यहां से पुट कर दी, सब्स्टिट्यूट कर दी टू we by जी, इसमें ओमेगा की वैल्यू यहां से सब्स्टिट्यूट कर दी ये, तो इसे सॉल्व करते हैं तो एन की वैल्यू अपनी आ जाती है फाइनली थर्टी। तो थर्टी रोटेशन कंप्लीट करने के बाद वापस हाथ में आ रहा होगा। Next question number nine, nine के अंदर एक रेक्टेंगुलर कंडक्टिंग लूप है, लेंथ है फोर सेंटीमीटर, विड्थ है two centimetre, X Y plane में रखा हुआ है और इसको मूव कर रहा है ये इस डायरेक्शन के अंदर, मतलब ये कोई डायरेक्शन है, एक्स कंपोनेंट है जिसका root three by two, Y component है वन बाई टू। तो मतलब एक तरह से डायरेक्शन अगर देखोगे, एंगल देखोगे तो ये एंगल आ जाएगा सिक्सटी डिग्री। तो sixty degree angle, thirty degree angle, sorry thirty degree angle के साथ ये चलता हुआ लग रहा होगा इस तरह से। अब इसमें इसकी स्पीड जो है वो v है और करंट इसके अंदर फ्लो हो रहा है, इस वायर के अंदर जो है वो टेन एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है पॉजिटिव डायरेक्शन में, और current of ten micro ampere flow through the loop, इस लूप में जो है वो करंट इतना फ्लो हो रहा है, डिस्टेंस d जो है वो फोर सेंटीमीटर है फ्रॉम वायर, रेजिस्टेंस जो लूप का है वो जीरो पॉइंट वन है। तो वैल्यू ऑफ we, ये किस वेलोसिटी से जा रहा है वो बताना है। तो हो क्या रहा है कि जैसे इस लूप को हम इस तरह से मूव करवा रहे हैं, इसके वर्टिकल वेलोसिटी की वजह से ऊपर की ओर जैसे जैसे जाएगा फ्लक्स में चेंज होगा।
फ्लक्स में चेंज होगा, इंड्यूस्ड ई एम एफ आएगा। इंड्यूस्ड ई एम एफ अगर आ रहा है तो इसके अंदर सर्किट के अंदर करंट फ्लो होगा, वो करंट की वैल्यू हमें गिवन है, ठीक है। इस डायरेक्शन में जो वेलोसिटी का कंपोनेंट है, इधर वाला कंपोनेंट, इस कंपोनेंट की वजह से कोई फ्लक्स में चेंज नहीं होगा क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बराबर बराबर रहेगी मैग्नेटिक फील्ड से बराबर डिस्टेंस पे, तो इस कंपोनेंट का कोई रोल नहीं है उसके अंदर, इसकी का रोल रहेगा, तो इसी की वजह से देखेंगे। तो इसकी वजह से हम इस वाले पार्ट और इस वाले पार्ट में मोशनल ई एम एफ लेते हुए ई एम एफ कैलकुलेट कर सकते हैं, कितना आएगा, B V L B V L ये बोल सकते हैं, और कैलकुलेट करते हैं। तो कैलकुलेशन देखते हैं इसका। तो रेजिस्टेंस दे रखा था, ई एम एफ आ गया, इस वाले पार्ट के अंदर आ गया बी, यहाँ वाले पास वाले में ज्यादा है तो इसको बी वन ले लिया, B velocity into length, Y component काम में आएगा। ये दूसरे वाले पार्ट के अंदर, दोनों के अंदर जो बैटरी बनेगी, जैसे वेलोसिटी इधर ऊपर की ओर मूव कर रहा था तो इसके अंदर से फ्लक्स बाहर की ओर है, अपोज करता हुआ इसके अंदर जनरेट हो जाएगा, तो we cross B इधर की ओर ये बैटरी इसमें बनेगी, ये बैटरी ऐसे बनेगी, दोनों बैटरी अपोज करती हुई एक दूसरे के, तो टोटल ई एम एफ इतना आ गया। ई एम एफ बाय resistance करेंगे, करंट की वैल्यू आएगी, तो ये करंट की वैल्यू हमें गिवन है ten power minus five, mu naught की वैल्यू गिवन है, करंट की वैल्यू टेन, और ये डिस्टेंस are, are की वैल्यू दे रखी है तो पॉइंट वन, मतलब रेजिस्टेंस की value one by D, one by A plus D, ये डिस्टेंस ये आ गई। वेलोसिटी we Y यहां से कैलकुलेट करें तो वी वाई की वैल्यू आ रही है टू, और दूसरा ओवरऑल वेलोसिटी जो थी एक्स कंपोनेंट था root three by two, Y component था one by two, means angle जो हो गया वो टेन थीटा की वैल्यू, थीटा की वैल्यू आ गई यहाँ से वन बाई रूट थ्री या थर्टी डिग्री यहाँ से आ गई। और इसको दूसरा क्या बोल सकते हैं, वेलोसिटी का Y component by X component, Y component two आया तो X component two root three, तो ओवरऑल वेलोसिटी इसकी फोर आ जाएगी दोनों कंपोनेंट से। Next question, question number ten, एक स्ट्रिंग है, लेंथ वन मीटर है, मास गिवन है इसका, टेंशन टी, स्ट्रिंग वाइब्रेट कर रही है, दो सक्सेसिव हार्मोनिक फ्रीक्वेंसीज गिवन है सेवन फिफ्टी हर्ट्ज और thousand hertz, value of tension बताना है। तो देखो ये सक्सेसिव जो फ्रीक्वेंसीज है इनके बीच में जो डिफरेंस है वो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के बराबर होगा या ट्वाइस ऑफ फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के बराबर होगा। अगर दोनों एंड सेम है तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के बराबर है, दोनों एंड क्लोज है तो। अगर दोनों एंड में से एक एंड ओपन है एक एंड क्लोज है तो ये डबल फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी के होगा। तो इनका डिफरेंस देखें तो वो टू फिफ्टी आ रहा है, टू फिफ्टी का ये थ्री टाइम्स है, टू फिफ्टी का ये फोर टाइम्स है, इसका मतलब ये हो गया थर्ड हार्मोनिक, ये हो गया फोर्थ हार्मोनिक, ये कंसेक्यूटिव हो गया। तो थर्ड हार्मोनिक या फोर्थ हार्मोनिक की वैल्यू गिवन है, फ्रीक्वेंसी गिवन है, लेंथ और मास गिवन है, मतलब म्यू गिवन है, तो अपन क्या बोल सकते हैं, frequency F equals to N V, V की value root T by mu by two L, ये यूज कर सकते हैं। फ्रीक्वेंसी सेवन फिफ्टी यूज कर लो, एन की वैल्यू थ्री या फोर यूज कर लेंगे, फोर इसके corresponding, root T by mu, T की वैल्यू यहां से कैलकुलेट करनी है। तो कैलकुलेशन देखें फ्रीक्वेंसी दोनों end same, P by two L root T by mu, N या पी बोल दो। सेवन फिफ्टी के करस्पॉन्डिंग ये वैल्यू थ्री है, या ये बोल दो कि थाउजेंड के करस्पॉन्डिंग ये पी था तो ये पी प्लस वन ले लिया, यहाँ से रेशियो ले लिया दोनों का, तो पी की वैल्यू यहाँ से थ्री आ रही है, तो वही पी की वैल्यू थ्री यहाँ पे यूज की, या इसके लिए फोर यूज कर लिया, फोर यूज करते हुए टेंशन की वैल्यू कैलकुलेट की है। Next question, question number eleven. Eleven के अंदर एक इनकम्प्रेसिबल लिक्विड है, एक कंटेनर के अंदर लिखा हुआ है, रखा हुआ है, वेटलेस पिस्टन है, एक होल है जिसमें से कैपिलरी ट्यूब जिसकी इनर रेडियस पॉइंट वन है, ये यहाँ पे इसके अंदर डिप की हुई है वर्टिकली, और एयर टाइट पिस्टन है, होल बता रखा है। Air in the container is isothermally compressed from the original volume V naught to hundred by hundred and one V naught. तो इस एयर टाइट इस पिस्टन के अंदर आइसोथर्मली इसको कंप्रेस किया गया है hundred by hundred and one V naught तक। With a movable piston, consider air as a ideal gas, air को आइडियल गैस कंसीडर करना है। Height h of the liquid column in the capillary above the liquid height level is. तो क्या किया, इसके अंदर इसको आइसोथर्मली कंप्रेस किया है, कंप्रेस किया तो उसकी वजह से इसका जो हाइट है, मतलब इनसाइड जो प्रेशर है वो बढ़ गया। प्रेशर कैसे कैलकुलेट करें तो आइसोथर्मल बोल रखा है, P one V one equal to P two V two बोल सकते हैं। तो पहले pressure P naught volume V naught, बाद में प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर कुछ चेंज हो गया, वॉल्यूम इतना आ गया यहाँ पे, ठीक है। प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर गिवन है यहाँ पे। अब अगर हमने यहाँ का प्रेशर कैलकुलेट कर लिया इसके अंदर का, तो इस वाले पॉइंट और इस वाले पॉइंट के बीच में प्रेशर डिफरेंस को यूज करें, यहाँ पे pressure difference two T by R आ जाएगा कैपिलरी के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे हम कैलकुलेट कर सकते हैं कि हाइट की वैल्यू कितनी है, ये कैलकुलेट करना है। तो कैलकुलेशन देखें इसकी, तो अपन ने क्या किया, एच not पहले की हाइट कैलकुलेट की two T cos theta by rho R G, पहले जब प्रेशर यहाँ पे पी not atmospheric pressure था, तो two T cos theta one rho R G की वैल्यू, तो ये फिफ्टीन सेंटीमीटर यहाँ पे, तो ये इनिशियल कंडीशन थी। अब क्या किया, इसके अंदर जैसे ही कंप्रेस किया तो P one V one equal to P two V two isothermal बोल रखा है, volume hundred by hundred one V naught कर दिया था, तो प्रेशर की value hundred and one by hundred आ गई। तो अब इस वाले पॉइंट और इस वाले पॉइंट पर जब इक्वेशन लिखेंगे तो यहाँ पे इक्वेशन लिखी पी not, नीचे आए प्रेशर चेंज हो गया two T by R, cos theta की वैल्यू वैसे ही वन है, नीचे आएंगे प्रेशर बढ़ेगा रो जी एच से, और ये प्रेशर इसके प्रेशर के बराबर, और वो कितना है hundred and one by hundred P naught, ठीक है। अब यहां से कैलकुलेशन की, ये वैल्यूज आ गई। अब इस वाली वैल्यू को यहां पे टू टी को इसकी वैल्यू जो है यहां से सब्स्टिट्यूट कर दी, या पूरी वैल्यू जो है उसको सब्स्टिट्यूट कर देंगे यहाँ पे। तो इससे कैलकुलेट करने पर h की वैल्यू आ रही है पहले वाली height P naught by hundred rho g, तो यहां से ये वैल्यू आ जाएगी ओवरऑल ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर के बराबर वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। Next question number twelve, Twelve में एक रेडियो एक्टिव डीके प्रोसेस है जिसमें एक्टिविटी जो है वो D N by D T से डिफाइन कर रहे हैं माइनस से, और number of radioactive nuclei at time t वो एन टी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। Radioactive source S one S two की शुरुआत में एक्टिविटी सेम है। अब D N by D T की वैल्यू कितनी आ जाती है, तो N naught e raise power minus lambda t के बराबर आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे activity A equals to N naught e raise to power minus lambda को बोल सकते हैं L N two by half life into T, ये एक्टिविटी होगी। अब शुरुआत में दोनों की एक्टिविटी बराबर है, शुरुआत में यहाँ पे लैम्डा सॉरी शुरुआत में दोनों की एक्टिविटी बराबर है, मतलब लैम्डा एन not शुरुआत के दोनों की इक्वल। लेटर टाइम पे दोनों की एक्टिविटी ए वन और ए टू हो गई, और जब जस्ट इन्हें एक ने थर्ड हाफ लाइफ कंप्लीट की और एक ने सेवंथ हाफ लाइफ कंप्लीट की, मतलब ये जो टाइम है एक के करस्पॉन्डिंग ये थ्री हाफ लाइफ के बराबर है, एक के करस्पॉन्डिंग सेवन हाफ लाइफ के बराबर है। तो A one by A two का रेशियो पूछा है। इस एल इस लैम्डा को भी log two by half life बोल सकते हैं। तो यहां से हमें कंपेयर करना है दोनों की activity A one by A two, एक lambda one by lambda two आ जाएगा या हाफ लाइफ का रेशियो आ जाएगा एक यहां से, और इस पर्टिकुलर टाइम पे इन्होंने तीन हाफ लाइफ या सात हाफ लाइफ कंप्लीट की है। तो टाइम बोल सकते हैं कि पहले की तीन half life three T one और वही दूसरे के सेवन हाफ लाइफ के बराबर है, तो टी वन और टी टू का रेशियो यहाँ से आएगा, ठीक है। अब देखते हैं, तो यहाँ पे टी इक्वल टू जीरो पर दोनों की एक्टिविटी इक्वल, किसी टाइम पर एक्टिविटी ए वन और ए टू हो गई, पहले की एक्टिविटी लिख दी ए नॉट, शुरुआती एक्टिविटी जो बराबर थी दोनों की, zero point five T by T half ये वैल्यू लिख दी, और टी की वैल्यू बोल रखी है थ्री हाफ लाइफ के बराबर, तो ये वैल्यू थ्री आ गई, ये point five T by T half इसकी वैल्यू सेवन आ गई, ठीक है। क्योंकि एल एन टू था तो इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कन्वर्ट करके, बेस इंटरचेंज करके जीरो पॉइंट फाइव की पावर थ्री। तो यहां से ये रेशियो आ जाएगा टू की पावर फोर, सिक्सटीन वैल्यू आ जाएगी दोनों की activity. Next thirteen, one mole ideal gas, दो डिफरेंट साइक्लिक प्रोसेस फर्स्ट और सेकंड गिवन है, पीवी डायग्राम दोनों की गिवन है, cyclic one A B C D process है, आइसोथर्मल। पहला प्रोसेस जो है वो दे दिया आइसोबारिक, फिर आइसोथर्मल है, फिर आइसोबारिक फिर से, फिर लास्ट वाला आइसोकोरिक है। इसी तरह से दूसरे वाले साइकिल के अंदर प्रोसेस दे दिए कि isothermal, isochoric, isobaric, isochoric respectively. तो total work done cycle one में डब्ल्यू वन है, इसमें डब्ल्यू टू है, तो टोटल वर्क डन कैलकुलेट करना है। तो देखें, एक तो पीवी ग्राफ का जो एरिया होता है वो टोटल वर्क डन बताता है, लेकिन यहाँ पे एक कर्व पार्ट है तो एरिया निकालने में थोड़ा दिक्कत होगा, तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, इस पार्ट का वर्क, इस पार्ट का, चारों पार्ट का वर्क अलग अलग निकाल के ऐड कर लेते हैं। फर्स्ट वाले पार्ट में प्रेशर कांस्टेंट है, प्रेशर कांस्टेंट है तो वर्क डन की वैल्यू आती है पी डेल्टा we के बराबर, P delta V first work आ जाएगा। सेकंड आइसोथर्मल है तो आइसोथर्मल के अंदर वॉल्यूम चेंज दे रखा है या प्रेशर चेंज दे रखा है, वर्क लिख सकते हैं N R T, N R T को लिख सकते हैं पी वन we one, log V two by V one के बराबर, ये वर्क आ जाएगा। ऐसे यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट है तो कांस्टेंट प्रेशर पे वर्क डन आ जाएगा पी डेल्टा we, यहाँ पे आ जाएगा, ये वर्क डन नेगेटिव आएगा। यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट है, वर्क डन जीरो आ जाएगा। तो तीनों पार्ट में वर्क डन निकाल के ऐड कर देंगे, चौथे का जीरो था। ऐसे isothermal N R T log V two by V one, जहाँ पे एन आर टी की वैल्यू शुरुआत का पी not we not लिख सकते हैं। ऐसे इसके अंदर work done volume constant zero, इसके अंदर वॉल्यूम कम हो रहा है, वर्क डन नेगेटिव आएगा पी डेल्टा we के बराबर, इसमें वर्क डन जीरो आ जाएगा, वॉल्यूम कांस्टेंट है। तो दोनों के अंदर वर्क का रेशियो सीधा सीधा लेना है। तो देखिए वर्क की वैल्यू पहले के अंदर वर्क जो आ गया फर्स्ट पार्ट के अंदर पी डेल्टा we, P की value four P naught, delta V की value V naught. Second part के अंदर वर्क डन आ गया पी, यहां वाला P into V N R T के बराबर, तो P into we ये आ गया eight P naught V naught, और log V two by V one करेंगे तो रेशियो टू आ जाएगा, रेशियो टू। ऐसे ही इस वाले के अंदर जो वर्क है P delta V, delta V की वैल्यू आ जाएगी थ्री, तो ये आ जाएगा सिक्स, नेगेटिव का वर्क आ जाएगा। ऐसे ही इस वाला जो साइकिल था इसके अंदर वर्क पहले के अंदर आ जाएगा N R T four P naught V naught log V two by V one log two, four P naught V naught log two. Second वाले के अंदर वर्क जीरो, थर्ड वाले के अंदर वर्क आ जाएगा P delta V P naught V naught minus का, ये वर्क डन आ गया। अब यहाँ पे फाइनली ये ऊपर वाले के अंदर वैल्यू, तो एक तरह से रेशियो इनका टू आ जाएगा यहाँ पे।
अब हम डिस्कस करेंगे section four paper two physics. तो सेक्शन फोर में पैराग्राफ टाइप दो क्वेश्चन हैं, ठीक है, और numerical value answer type questions हैं। चलिए शुरू करें। तो पैराग्राफ वन क्या है देखिए, S one and S two are the two identical sound sources of frequency six fifty six hertz. The source S one is located at O and S two moves anti-clockwise with uniform speed four root two meter per second on a circular path around O, as shown in the figure. There are three points P, Q and R on this path such that the P and R are the diametrically opposite while Q is equidistant from them. A sound detector is placed at point P. The source S one can move along direction O P given the speed of sound in air is three twenty-four meter per second. तो S one और S to दो सोर्स हैं और इनसे जो भी साउंड आ रहा है उसकी speed in air is three twenty four meter per second और दोनों से जो साउंड इमिट हो रहा है उसकी फ्रीक्वेंसी सिक्स फिफ्टी सिक्स हर्ट्ज है, ठीक है। S one अभी रुका हुआ है लेकिन S to का दे रखा है कि ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मूव कर रहा है four root two meter per second से। चलिए आइए क्वेश्चन क्या कहता है देखिए। ओके, क्वेश्चन फोर्टीन में दे रखा है when only S two is emitting sound and it is at point Q, the frequency of the sound measured by the detector in hertz is, ठीक है, फ्रीक्वेंसी कितनी ऑब्जर्व करेगा डिटेक्टर।
आइए देखिए, एस वन यहाँ पर है, ठीक है, और एस टू मूव कर रहा है, लेकिन एस टू इस लोकेशन पे आ जाता है और डिटेक्टर यहाँ पर है इस लोकेशन पर। तो एस टू का जो मोशन है, जो वेलोसिटी है, वो ऑब्वियसली टेंजेंशियल होगा, और वेलोसिटी ऑफ सोर्स, क्योंकि ये साउंड इमिट कर रहा है तो इसकी वेलोसिटी वी एस है। तो इस लोकेशन पर अगर मैं इन दोनों को ज्वाइन करूँ लाइन से, तो लाइन ज्वाइनिंग जो है इनकी और वेलोसिटी जो है उसके बीच में एंगल पैंतालीस बनेगा, क्योंकि ये दोनों डिस्टेंस बराबर है, तो ये एंगल नाइंटी है, तो ये वाला एंगल ऑब्वियसली पैंतालीस पैंतालीस ही आएगा। तो वी एस का इस तरफ कंपोनेंट लें तो V S cos forty five which is V S by root two and V S is four root two meter per second, तो रखें तो ये वैल्यू हो जाएगी फोर। तो यहाँ पर अब कितनी फ्रीक्वेंसी का इसको साउंड सुनाई देगा, तो उसके लिए डॉपलर इफेक्ट का क्वेश्चन है ये, तो फ्रीक्वेंसी के लिए फॉर्मूला लगा दी F dash equals to F V upon V plus, क्योंकि दूर जा रहा है ना ये, तो V plus V S cos forty five, इसकी वैल्यू फोर आ चुकी थी, ये root two root two cancel out हो गया, तो three twenty four upon three twenty four plus four मतलब थ्री ट्वेंटी एट से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ जाएगा सिक्स फोर्टी एट हर्ट्ज। तो एकदम बेसिक सा क्वेश्चन है डॉपलर इफेक्ट पर। तो फर्स्ट का आंसर है सिक्स फोर्टी एट। नेक्स्ट पे चलें। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, consider both sources emitting sound when S two is at R and S one approaches the detector with a speed four meter per second, the beat frequency measured by the detector in hertz is. चलिए देखते हैं, आओ देखिए एस टू इस लोकेशन पे आ गया और ये इस डायरेक्शन मूव कर रहा है, तो एस टू से साउंड आएगा उसकी फ्रीक्वेंसी वही फील होगी जो एक्चुअल फ्रीक्वेंसी है, क्योंकि एंगल कितना बन रहा है यहाँ से नाइंटी, तो उस फ्रीक्वेंसी को एफ डबल डैश से मेंशन किया है यहाँ पर, तो which is six fifty six hertz. तो डिटेक्टर को जो फील होगा फ्रीक्वेंसी वो ये इतना ही फील होगा, ओके। लेकिन एस वन जो है वो डिटेक्टर की तरफ मूव कर रहा है, तो सोर्स यहाँ पर डिटेक्टर की तरफ मूव कर रहा है, वो भी speed four metre per second से, तो इसकी इससे कितनी फ्रीक्वेंसी का साउंड सुनाई देगा, F dash is equal to F, वही सेम फॉर्मूला उसी टाइप से, three twenty four speed of sound in air upon three twenty four minus four, क्यों, क्योंकि पास आ रहा है ना, ये नजदीक आ रहा है, तो इसलिए डिवाइड में माइनस आ जाएगा। तो ये three twenty four upon three twenty, तो इसको अगर अपन सॉल्व करें तो वैल्यू आती है six sixty four point two hertz. तो ये एफ डैश आ चुका है और यहाँ से जो साउंड आ रहा है, ठीक है, उसकी फ्रीक्वेंसी सिक्स फिफ्टी सिक्स hertz है। तो बीट फ्रीक्वेंसी पूछा है यहाँ पर, तो दोनों का सब्ट्रैक्शन कर देंगे, इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बीट फ्रीक्वेंसी अपने पास आ जाएगा एट पॉइंट टू हर्ट्ज। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, एट पॉइंट टू या एट पॉइंट टू जीरो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। Paragraph two, A cylindrical furnace has height capital H and diameter capital D, both one meter. It is maintained at temperature three sixty Kelvin. The air gets heated inside the furnace at constant pressure P alpha and its temperature becomes three sixty Kelvin. The hot air with density rho rises up a vertical chimney of diameter D zero point one meter and height small h equals to nine meter above the furnace and exits the chimney. See the figure. As a result, the atmospheric air of density rho alpha, pressure P alpha, temperature T alpha enters the furnace. Assume air as an ideal gas, neglect the variation rho and T inside the chimney and the furnace, also ignore the viscous effects. Acceleration to gravity given है, पाई की वैल्यू हमें गिवन है, ठीक है। तो मेन चीज क्या है, यहाँ पर एयर है और एयर की डेंसिटी रो अल्फा है, यहाँ पर pressure is P alpha and temperature is T alpha. T alpha is given three sixty kelvin, ठीक है, और रो अल्फा की वैल्यू भी गिवन हमें one point two K G per metre cube. तो ये कह रहा है ये फर्नेस है और इस फर्नेस में आ, आप कह सकते हो कांस्टेंट प्रेशर पर एयर गर्म हो रही है और एयर को एज एन आइडियल गैस की तरह ट्रीट करना है, गर्म हो रही है एंड उसके बाद में एयर जो इस चिमनी के थ्रू ऊपर की तरफ जा रही है। और इसने कंडीशन दे रखी है कि ये जो पतला सा जो ट्यूब है इसके अंदर जो एयर की जो डेंसिटी है रो, ठीक है, यहाँ जो डेंसिटी चेंज हो जाएगी इस चिमनी के अंदर या फर्नेस के अंदर जो डेंसिटी है रो एंड टेम्परेचर टी, ठीक है, तो रो एंड टी ये दोनों ही चेंज नहीं हो रहे। तो ये क्वेश्चन में कहीं ना कहीं गड़बड़ है। बाकी एक बार के लिए अपन क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन दे रहा है considering the air flow to be streamline the steady mass flow rate of air exiting the chimneys gram metre per second के अंदर हमें जो मास फ्लो रेट है उसको पता करना है, ठीक है। तो आइए जरा देखो इश्यू क्या है इसके अंदर इस क्वेश्चन में, कि अगर मैं यहां से ये मान लूं कि प्रेशर पी अल्फा है, यहाँ पर यहाँ पर भी पी अल्फा है इस इन दोनों के अंदर, और आइडियल गैस की तरह इसको अगर मैं ट्रीट करें तो P equals to rho R T by M वाला फॉर्मूला मैं अप्लाई कर सकता हूँ। तो P तो कांस्टेंट है, बाहर भी यहाँ पर भी और यहाँ पर भी सेम है। So P alpha rho alpha R T alpha upon M, और यहाँ अंदर बात करें तो अगेन प्रेशर पी अल्फा ही रहेगा, तो rho R T by M. तो इनको अगर अपन सोल्व करें तो रो की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पर, rho alpha T alpha upon में टी। रो की वैल्यू वन पॉइंट टू है, ठीक है, रो अल्फा की वैल्यू वन पॉइंट टू है बाहर जो एयर है, और टी अल्फा की वैल्यू हमें गिवन है थ्री हंड्रेड केल्विन है ये रो, और टी जो अंदर है temperature which is three sixty. इसको सॉल्व करेंगे तो वैल्यू आएगी one K G per metre cube. तो एयर की जो डेंसिटी है इसके अंदर फर्नेस के अंदर वो one K G per metre cube है, डेंसिटी आ गई है। अब माइंड में ये डाउट क्रिएट होता है, इसको मैं रब कर दूं यहां पर, चलिए हम्म तो माइंड में ये डाउट आता है कि डेंसिटी अगर यहां से यहां तक सेम है, ओके, और हम ये कह रहे हैं कि गैस ऊपर की तरफ जा रही है, तो पॉसिबल नहीं है। मेन रीजन क्या है कि यहाँ पर भी अगर डेंसिटी सेम है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक पूरे सेक्शन में डेंसिटी रो बदल नहीं रहा, रो की वैल्यू हमने अभी कैलकुलेट की है, रो चेंज नहीं हो रहा, ना टेम्परेचर चेंज हो रहा, तो फिर अगर आइडियल गैस है तो डेफिनेटली यहाँ प्रेशर भी चेंज नहीं होगा, प्रेशर भी पी अल्फा रहेगा, और दोनों तरफ अगर प्रेशर सेम रहा तो उस केस में गैस या जो एयर है वो ऊपर जा ही नहीं सकती किसी भी हालत में। नहीं समझे बात को, है ना? तो प्रेशर डिफरेंस होना मस्ट है, जरूरी है यहाँ पर। और प्रेशर डिफरेंस की बात करें तो डेंसिटी चेंज हो जाएगी या कुछ ना कुछ, या ये कहें कि अपन को ये कहे अगला भाई आई I T के अंदर ये क्वेश्चन मेंशन, मतलब इस तरीके से अगर ये स्टेटमेंट होता कि यहाँ तो इस फर्नेस जो है इसके अंदर अगर अपन गैस को आइडियल गैस की तरह ट्रीट करें और बाहर जो चिमनी है इसमें जो गैस है उसको आइडियल फ्लूइड की तरह ट्रीट करें अपन, इस वाले पार्ट के अंदर आइडियल गैस की तरह नहीं ना करके आइडियल फ्लूइड की तरह ट्रीट करें तो बताइए क्या होगा। Then उस केस में फिर अपन इस चीज को अप्लाई कर सकते थे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन जो है फर्स्ट पार्ट जो है इसका वो कहीं ना कहीं बोनस होना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर हम उस कंडीशन को मान लें कि आइडियल फ्लूइड की तरह उसको ट्रीट करें, स्ट्रीमलाइन फ्लो भी दे रखा है इसने, तो फिर आ, क्या आंसर आना चाहिए इस पार्ट के अंदर, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। आ जाओ। तो मास फ्लो रेट हम इसे पूछा है, तो देखिए इधर यहाँ जो एयर है उसका pressure P alpha, density rho alpha, T alpha है टेम्परेचर, और यहाँ से ये एयर जो बाहर आ रही है, क्योंकि इसके अंदर एयर इसने मेंशन कर दिया है तो हमें डेंसिटी रो ही लेनी पड़ेगी यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और बाहर जो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर पी अल्फा है, तो पी अल्फा अगर प्रेशर है तो ये जो चिमनी का जो अपर एंड है उस पॉइंट पर, उस लेवल पर बाहर वाली जो एयर है उसके कारण प्रेशर कितना होना चाहिए, ठीक है। तो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर के अकॉर्डिंग, क्योंकि बाहर वाली एयर तो रेस्ट में है, तो यहाँ पर पी अल्फा प्रेशर है, तो पी अल्फा है तो ऊपर की तरफ कितना आएगा, P alpha minus rho alpha, क्योंकि बाहर डेंसिटी कितनी है एयर की, rho alpha, rho alpha g into h plus capital H, यहां से यहां तक की हाइट, तो यहां प्रेशर अपने पास आ गया। और दूसरा इस चिमनी का जो लोअर एंड है, यहां से जस्ट अगर मैं यहां बात करूं तो यहां से जो एयर जो बाहर निकल रही है उसकी स्पीड लेट से we to है, और यहां जो एयर अंदर जाएगी उसकी स्पीड मैंने we one मान ली, एकदम जस्ट इधर जस्ट बाहर है, यहाँ पर यहाँ we one है, ठीक है। तो यहाँ प्रेशर कितना है, अब फर्नेस के अंदर इसने अगले ने चला के दिया है कि प्रेशर पी अल्फा है हर जगह, तो यहाँ प्रेशर मैं पी अल्फा को कंसीडर कर सकता हूँ। तो पी अल्फा अगर कंसीडर करूँ यहाँ पर, और यहाँ प्रेशर बाहर जो है P alpha minus rho alpha g h plus capital H है, तो फिर इस पूरे चिमनी के अंदर जो जो गैस फ्लो कर रही है उस गैस के लिए मैं बर्नौली इक्वेशन अप्लाई कर सकता हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पर डेंसिटी कैलकुलेट कर रखी है जो कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ठीक है। नेक्स्ट बर्नौली इक्वेशन लगा दें नीचे वाले पॉइंट और ऊपर वाले पॉइंट पर। तो नीचे वाले पॉइंट पर फर्नेस के अंदर वहां पर जो पॉइंट लिया वहां प्रेशर पी अल्फा है और half rho V square, Bernoulli equation क्या होती है, P plus rho g h plus half rho V square. तो हाफ रो, वहां डेंसिटी रो है we one square, क्योंकि वहां एयर जो है we one speed से चल रही है, और उसको मैंने रेफरेंस लेवल मान लिया तो वहां एनर्जी मैं पोटेंशियल एनर्जी जीरो कंसीडर कर लेता हूँ। बराबर ऊपर वाले पॉइंट पर अगर अपन चलें, so this is P alpha, okay. तो P alpha minus rho alpha g h plus capital H, तो ऊपर वाले पॉइंट पर प्रेशर आ गया, plus half rho V two square, वहां पर स्पीड जो है एयर की We to है तो half rho V two square plus यहाँ से एनर्जी कितनी आएगी, रो जी एच। ओके, तो ये चिमनी के अंदर वाली जो एयर है, स्टीम लाइन जो फ्लो है, उसके लिए हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ से थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर लिया जाएगा, पी अल्फा से पी अल्फा यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा। उसके बाद में we one square वाले पार्ट को इधर ही रहने दिया, टू टू से मल्टीप्लाई कर दिया, रो से डिवाइड कर दिया, तो अपने पास ये वाली इक्वेशन आ गई। उसके बाद मैंने इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी अप्लाई किया यहाँ पर। इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी अगर हम देखें यहाँ तो, तो pi capital D square by four area आ जाएगा इंटू में we one, और यहाँ जाएगा pi small d square by four into V two. तो यही इक्वेशन मैंने यहाँ लगाई है, अप्लाई की है। और यहाँ we one की जो value in terms of V two हमें रखनी है, तो ये वाली वैल्यू हमने यहाँ पर इस इक्वेशन के अंदर ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट यहाँ से मैंने रख दिया है इसके अंदर, ठीक है। रखने के बाद यहाँ से we to की वैल्यू अगर अपन कैलकुलेट करें तो देखो ये इक्वेशन बनी, तो यहाँ से इस we to को इस वाले पार्ट को इधर ले आइए, इस वाले पार्ट को उधर ले जाइए, तो we to square bracket में वन माइनस डी की power four upon capital D की power four and then two alpha rho alpha g upon में rho bracket h plus capital H minus two g h किया। स्मॉल डी की वैल्यू जीरो पॉइंट वन है and capital D is four metre, right, capital D is one metre है ये, सॉरी फोर नहीं है, वन मीटर, तो capital D is one metre, तो zero point one by one हो गया ये, मतलब वन बाई टेन, और वन बाई टेन की होल पावर फोर है तो वन बाई टेन थाउजेंड हो जाएगा, जो कि नेग्लिजिबल हो जाएगा। तो इसको अगर अपन सॉल्व करें तो we to की वैल्यू रफली आती है root sixty metre per second, ठीक है। तो we to जो कि जो गैस यहाँ से इजेक्ट हो रही है उसकी speed root sixty metre per second के अराउंड है, जो कि काफी आ, मतलब <clears throat> ठीक स्पीड है। अब इसमें मास फ्लो रेट हमसे पूछा है, तो यहाँ से जो गैस बाहर आएगी उसके लिए मास फ्लो रेट क्या होना चाहिए, यहाँ जो गैस है उसकी density rho into area pi d square by four into speed, ठीक है। स्पीड यहाँ पे स्पीड कितनी we to है। वॉल्यूम फ्लो रेट जो होता है d capital V by d t is A into V होता है, राइट। इसको डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर दो तो मास फ्लो रेट हो जाएगा ये। तो वही सेम अप्रोच यहाँ लगाई है। तो we to की वैल्यू आ चुकी है हमारे पास, रो की वैल्यू हमारे पास ऑलरेडी है, इनको जब सॉल्व करेंगे अपने पास तो D M by D T की वैल्यू आ रही है sixty point eight gram per centimetre, okay. तो ये वैल्यू आई है। बाकी आई I T bonus भी दे सकता है इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। तो टेक्निकली वैसे ये क्वेश्चन जो है ये सही से फ्रेम हो नहीं रखा है, क्योंकि अगर डेंसिटी सेम माने और आइडियल गैस भी है तो उस केस में फिर गैस ऊपर जानी नहीं चाहिए, ठीक है। चलिए जी आगे बढ़ें। नेक्स्ट पूछे, when the chimney is closed using a cap at the top, a pressure difference delta P develops between the top and the bottom surface of the cap. If the changes in the temperature and the density of the hot air due to the stoppage of airflow, the uh, airflow are negligible, then the value of delta P is. मतलब आपने इस चिमनी के ऊपर वाले पोजीशन पर यहाँ पर कैप लगा दी, कैप लगाने के बाद क्या होगा, जो चिमनी के अंदर जो एयर फ्लो कर रहा था वो रुक जाएगा। तो गैस मोशन में नहीं है तो स्टैटिक कंडीशन में आ गई, स्टैटिक कंडीशन में आ गई तो डायरेक्ट अपन प्रेशर कैलकुलेट कर सकते हैं। अच्छा, ऊपर वाले पोजीशन पर प्रेशर हम ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके थे, P alpha minus rho alpha g h plus capital capital S था, जो पहले भी यूज किया था, ठीक है। लेकिन कैप के जस्ट नीचे एयर जो है वो रेस्ट में आ चुकी है, है ना। अब यहाँ प्रेशर कितना आना चाहिए, तो क्वेश्चन में इसने दे रखा है कि जो फर्नेस है, फर्नेस में यहाँ इसके अंदर कांस्टेंट प्रेशर पे गैस गर्म की जा रही है, तो यहाँ तो और एरो लगा के भी मेंशन कर रखा है, तो यहाँ पे प्रेशर पी अल्फा गिवन है, राइट, पी अल्फा गिवन है, तो यहाँ प्रेशर कितना है, डेंसिटी तो यहाँ पे रो है, तो P alpha minus rho g H, इस पॉइंट पर प्रेशर आ जाएगा। तो प्रेशर का डिफरेंस निकालना है अपन को, तो प्रेशर डिफरेंस निकालें तो इसमें से ये सब्ट्रैक्ट कर दिया मैंने, सब्ट्रैक्ट करेंगे पी अल्फा वाला पार्ट कट जाएगा, ये वैल्यू वैल्यू आ गई rho alpha g H plus capital H minus rho g H. इसकी सोल्व करें अगर अपन तो वैल्यू आ जाएगी thirty newton per metre square, right. लेकिन अगर ये हाइड्रोस्टैटिक का केस है और मैं अगर यहाँ पर पूरे में प्रेशर पी अल्फा कंसीडर ना करूँ, ठीक है, पूरे में अगर हाइट के अकॉर्डिंग लें, तो फिर उस केस में यहाँ प्रेशर अगर इस, इस एच को भी अगर इंक्लूड करता हूँ तो यहाँ पे प्रेशर आ जाएगा P alpha minus rho g H plus capital H, और अगर एच प्लस कैपिटल एच यहाँ रखूँ इस वाले पार्ट के अंदर भी, ठीक है, तो यहाँ से ये नाइन के बजाय ये टेन आ जाएगा और वैल्यू आ जाएगी twenty newton per metre square, right. इस वे से अपन कर सकते हैं। तो अब मुद्दा ये है कि इसमें किसको कंसीडर किया, क्योंकि आई I T ने यहाँ पे मेंशन कर रखा है पी अल्फा, तो इसका आंसर थर्टी भी जा सकता है और ट्वेंटी भी जा सकता है, बाकी आई I T के ऊपर डिपेंड करता है क्या आई I T answer देती है, ठीक है। तो ये था आपका paragraph type question।
Hello everyone, Sushil Chaudhary this side, team maths C L C Sikar. हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं JEE ADVANCED का जो चार जून को पेपर हुआ था, उसमें पेपर टू में सेक्शन वन हम लोग डिस्कस करेंगे। जो पहला सेक्शन था काफ़ी इजी रहा, मैथ के हिसाब से देखें अपन काफ़ी इजी सेक्शन, यहाँ पे स्कोरिंग सेक्शन ये मैं कहूँगा। इसके अंदर चार क्वेश्चन है, हर क्वेश्चन सही क्वेश्चन के लिए अपने को तीन मार्क्स और गलत क्वेश्चन के लिए माइनस वन दिया गया था। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला question, let f is defined from one to infinite to R be a differential function such that f of one, यहाँ पे f of one जो है ये वन बाई थ्री गिवन है, one by three and three into three sorry three integration limit one to x f t d t equals to x f x minus x cube by three where x is from one to infinite. Let e denote the base of the natural logarithm, then the value of f of e is. तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, हम लोग क्या करेंगे, let's move to the solution. हमारे को ये फंक्शन गिवन है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, डिफरेंशियल फंक्शन दिया हुआ है तो सिंपल सी बात है, डिफरेंशियल फंक्शन दिया हुआ है तो हम लोग इसको with respect to x differentiate करेंगे। अब इंटीग्रेशन का डिफरेंशिएशन हम कैसे करते हैं वो हम लोगों ने सीख रखा है। इंटीग्रेशन का डिफरेंशिएशन करने के लिए हम पहले अपर लिमिट इसमें पुट करेंगे, अपर लिमिट पुट करेंगे तो ये बन जाएगा three into three into तो यहाँ बनेगा three into f of x, upper limit हमने इसमें पुट किया एफ ऑफ एक्स, फिर उसका डिफरेंशिएशन वन माइनस हम लोग लोअर लिमिट पुट करते हैं, lower limit lower limit put करेंगे तो वो बन जाएगा एफ ऑफ वन इंटू इसका डिफरेंशिएशन जीरो। ये तरीका होता है हमारा इंटीग्रेशन का डिफरेंशिएशन करने का। तो इस साइड का इंटीग्रेशन मैंने तुम्हारे को करके दिखा दिया, जो थ्री एफ एक्स आ रहा है यहाँ से देख लो, ये तो जीरो हो गया, थ्री एफ एक्स आ रहा है। और इसका डिफरेंशिएशन सिंपल हम लोग कर सकते हैं easily, x into f x का u into we rule से करेंगे, x का वन होगा तो एफ एक्स, और x को एज it is रखेंगे तो ये एफ डैश एक्स, और माइनस एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन हम जानते हैं थ्री एक्स स्क्वायर आएगा, थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा तो एक्स स्क्वायर बचेगा, ठीक है। एफ एक्स को उधर ले जाएंगे, two f x equals to x f dash x minus x square. अब हम लोग अगर एफ एक्स को वाई से रिप्लेस कर दें और एफ डैश एक्स को dy by D x से, तो हम लोग क्या देखेंगे, देखो हमने यहाँ पे y लिखा और यहाँ पे dy by D x लिखा, तो जो ये इक्वेशन है वैसे इसको यहाँ पे ही हम लोग देख के फील कर सकते हैं कि एक लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन बनेगा, क्योंकि y का पावर हमारे को वन दिख रहा है, y का पावर वन दिख रहा है तो सिंपली है कि y में लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन ये बनने वाला है। तो ध्यान से देखो, y में लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन हमने पढ़ा है, हम लोग जानते हैं dy upon d x plus p of x into y is equals to q x. ऐसा y में लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन होता है जिसमें px, ये p और q x के फंक्शन होते हैं। इसको सोल्व करने के लिए हमने इसको इस फॉर्म में चेंज कर लिया है, dy by d x minus two times y by x equals to x. इसको सोल्व करने के लिए सबसे पहले हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर फाइंड आउट करते हैं। इंटीग्रेटिंग फैक्टर हम जानते हैं, इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो होता है e raise to power p d x, e raise to power p d x, integrating factor जो होगा e raise to power p d x, p का वैल्यू हमारे पास कितना है minus minus two by x, तो p का वैल्यू हम माइनस टू बाई एक्स यहाँ पुट करेंगे, माइनस टू को बाहर लेके जाएंगे, वन बाई एक्स का जो इंटीग्रेशन होगा वो एल एन एक्स होगा, माइनस टू ऊपर आके वो e raise to power l n one by x square बन जाएगा, और e raise to power l n one by x square, हम जानते हैं e और one by x square mutually interchange हो सकते हैं, तो अपना I F जो आ रहा है वो वन बाई एक्स स्क्वायर आ रहा है, वन बाई एक्स स्क्वायर। अब हमारे को I F अगर मिल गया है तो सॉल्यूशन हम लोग डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन कैसे लिखते हैं, y into I F is equals to q into I F integration d x. तो बस सिंपली हमने वैल्यू पुट करी है, I F का value one by x square, और हम इंटीग्रेट करेंगे इसको। अब हमारा जो कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन जो आ रहा है सी, उसके लिए हमारे को क्वेश्चन में f of one one by three दे रखा है। जैसे ही हम वन बाई थ्री पुट करेंगे, एक्स वाई की जगह one by three x equal to one पे, तो ये वन बाई थ्री यहाँ वन बाई यहाँ वन पुट करने वाले हैं, यहाँ पे वन, यहाँ पे हम लोग x की जगह वन और y की जगह वन बाई थ्री पुट कर देंगे, तो यहाँ पे हम जानते हैं log one zero हो जाएगा, तो ये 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 पार्ट तो जीरो बन जाएगा जो यहाँ पे लिखा हुआ है, और यहाँ पे x की जगह वन है तो ये सिर्फ c बचेगा, c का वैल्यू वन बाई थ्री आ गया, c का वैल्यू वन बाई थ्री आ गया, वो हम वापस इक्वेशन में पुट कर देंगे, तो हमारा जो फंक्शन है y equal to x square log x base e plus x square by three ये आ चुका है। अब हमारे को फाइंड आउट करना था y of e, मतलब f of e, एक ही बात है, तो यहाँ पे पुट करेंगे तो ये e square log e base e one हो जाएगा और plus e square by three, तो that is four e square by three. काफ़ी सिंपल क्वेश्चन, अगर हम JEE ADVANCED की बात करें उस हिसाब से देखें तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन पूछा गया और बहुत ईजी क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। हाँ, ध्यान से देखिए, consider an experiment consider an experiment of tossing a coin repeatedly until the outcomes of two consecutive tosses are same. If the probability of a random toss resulting in head is one by three, then the probability that the experiment stop, uh, stops with head is. देखो इसमें क्या दिया हुआ है कि एक कॉइन को हमारे को जब तक टॉस करते रहना है जब तक कि दो लगातार सेम, जैसे दो हेड आ जाएं लगातार या दो टेल आ जाएं, जब तक हमारे को रुकना नहीं है, हम कॉइन, हमारा जो एक्सपेरिमेंट है कॉइन टॉस करने का वो चलता रहेगा। लेकिन इसने प्रोबेबिलिटी किस चीज की पूछी है, probability that the experiment stops with head, मतलब हमारे को स्टार्ट तो हम हेड से भी कर सकते हैं और टेल से भी कर सकते हैं, लेकिन हमारे को जो एंड करना है, हमारा जो एक्सपेरिमेंट एंड होना चाहिए वो हेड पे ही होना चाहिए, मतलब दो हेड ही आने चाहिए लास्ट में। तो और साथ में इसने ये दे दिया कि if the probability of a random toss resulting in head is one by three. तो ध्यान से देखिए, सिंपल सी बात है, हमारे को क्या करना है, एक कॉइन को जब तक टॉस करते रहना है जब तक कि दो रिजल्ट सेम ना आ जाए, मतलब या तो दोनों हेड या दोनों टेल। लेकिन इसने हमारे को ये बोला है कि जो हमारा एक्सपेरिमेंट है वो हेड के साथ एंड होना चाहिए, तो सिंपल सी बात है, एंड पॉइंट तो फिक्स हो गया कि हेड ही आने चाहिए दो लगातार। अब हमारे स्टार्टिंग स्टार्टिंग के अंदर हम हमारे को पता है कि हम स्टार्ट टेल से भी हो सकता है और हेड से भी हो सकता है, इसलिए दो केस बन जाएंगे यहाँ पे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन ये भी, अगेन अगर अपन देखें तो देखो, अगर हम लोग हेड से स्टार्ट करते हैं, अगर हम लोग हेड से स्टार्ट करते हैं तो ऐसा भी हो सकता है दो लगातार हेड आए और अपना खेल वहीं पे खत्म हो गया। और क्या हो सकता है, और ये हो सकता है कि हेड आए फिर टेल आए फिर हेड हेड। तो अगला केस, अगर हम हेड से स्टार्ट कर रहे हैं और हेड पे हमारे को एंड करना है तो अगला केस ये बनेगा। उससे अगला केस क्या बनेगा, हेड टेल हेड टेल और वापस दो हेड लगातार, इस तरह से बनता जाएगा। एक और केस हम क्या कर सकते हैं, हम लोग टेल से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो टेल से स्टार्ट करेंगे, टेल से स्टार्ट करेंगे तो पहला टेल हो गया, फिर दो लगातार हेड, तो एक्सपेरिमेंट स्टॉप हो जाएगा। प्लस और फर्दर क्या केस बन सकता है, टेल हेड टेल और फिर लगातार दो हेड आ जाए। इसी प्रकार से तीसरा केस भी हम बना सकते हैं। तो हम लोग जैसे ही जैसे उसने दे रखा था हेड आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो वन बाई थ्री है, तो ऑटोमेटिकली जो टेल आने की प्रोबेबिलिटी है वो टू बाई थ्री हो जाएगी। तो अगर हम ये वैल्यूज पुट करते हैं, एच हेड आने की one by three one by three, tail आने की हमारे को पता टू बाई थ्री है, तो हम लोग इजीली देख पा रहे हैं यहाँ पे कि ये one by three one by three, okay. यहाँ पे हम देखेंगे एक एक्स्ट्रा टू बाई थ्री और एक एक्स्ट्रा वन बाई थ्री आ रहा है मल्टीप्लाई में। यहाँ पे भी हम लोग ये चीज देखते हैं जो पीछे वाला टर्म है इससे एक्स्ट्रा अगर हम देखें तो एक टू बाई थ्री एक्स्ट्रा और एक वन बाई थ्री एक्स्ट्रा। कहने का मतलब ये है ये एक इनफाइनाइट जी पी तैयार हमारी हो रही है जिसका कॉमन रेशियो हम देख पा रहे हैं। जो कॉमन रेशियो हम देख रहे हैं वो हम देख रहे हैं two by three into one by three. ये जो एक्स्ट्रा टर्म आगे आगे डेवलप होते जा रहे हैं two by three into one by three. Similarly हम यहाँ पे वैल्यूज पुट करते हैं, टेल आने की टू बाई थ्री, हेड आने की वन बाई थ्री, हेड आने की वन बाई थ्री। सिमिलरली यहाँ पे भी हम ये चीज नोटिस कर पा रहे हैं कि इसके अंदर अगर अगले टर्म में देखें तो एक्स्ट्रा कौन आ रहा है, एक टू बाई थ्री एक्स्ट्रा है और एक वन बाई थ्री एक्स्ट्रा है। तो ये भी एक इनफाइनाइट जी पी है जिसका कॉमन डिफरेंस वही आ रहा है जो, सॉरी कॉमन डिफरेंस नहीं, कॉमन रेशियो वही आ रहा है जो अपना इस जी पी का आ रहा था। तो इनफाइनाइट जी पी के सम का फॉर्मूला हमारे को पता है, S infinite is equals to A upon one minus R. तो इसका फर्स्ट टर्म है one by three into one by three, one minus R मैंने बताया दोनों का सेम है two by three into one by three, तो A upon one minus R plus similarly A upon one minus R, दोनों को ऐड करेंगे, अपना आंसर आ रहा है five by twenty one. Again a very simple question. मैंने बताया कि पेपर टू का पार्ट फर्स्ट स्कोरिंग काफी स्कोरिंग कहा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन था और सिंपल क्वेश्चन बिल्कुल, स्कोरिंग अगर मैं फिर से कहूँ तो इसने अपने को कोट इनवर्स वाई दे रखा है जीरो टू पाई, जो अंडरस्टूड है कि हमारे को पता है कि कोट इनवर्स एक्स का जो रेंज होता है वो जीरो टू पाई होता है। ऐसे ही सिमिलरली टेन इनवर्स का रेंज जो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। अब इसने पूछा क्या है, then the sum of all the solutions of equation this. Okay, अब यहाँ पे जिसको ये नहीं पता कि हम लोग टेन इनवर्स एक्स प्लस, अगर एक तरीके से देखें अगर इसको x है तो ये वन बाई एक्स है, ऐसे। अब हम हमें ये पता होना चाहिए कि हम इसको डायरेक्टली कोट इनवर्स एक्स को tan inverse cot inverse one by x को टेन इनवर्स एक्स हमेशा नहीं लिख सकते। हम लोग इसको cot inverse one by x को टेन इनवर्स एक्स तभी लिख सकते हैं जब एक्स पॉजिटिव होता है, क्योंकि अगर एक्स नेगेटिव होता, अगर एक्स नेगेटिव होता है, एक्स नेगेटिव हुआ तो कोट इनवर्स हमारे को जो वैल्यू देगा वो pi by two to pi देगा, बल्कि टेन इनवर्स जो हमारे को जो वैल्यू देगा वो हमारे को माइनस पाई बाई टू से जीरो देगा। ओके, ध्यान से समझिए, अगर कोट इनवर्स मैंने वन बाई एक्स रखा, अगर तुम यहाँ एक्स नेगेटिव रखोगे तो तुम्हें पता है कि कोट इनवर्स का वैल्यू जीरो टू पाई होता है। अब कोट जीरो टू पाई है और कोट इनवर्स के सामने नेगेटिव है, तो ये सेकंड क्वाड्रेंट का एंगल देगा अपने को पाई बाई टू से पाई, तो इसका जो आंसर आएगा वो पाई बाई टू से पाई आएगा, ठीक है। और अगर टेन इनवर्स, अगर हम इसको टेन इनवर्स के बराबर कर देते, अब टेन इनवर्स में अगर x negative होगा तो ये answer minus pi by two से जीरो देगा, तो ये दोनों बराबर तो हो ही नहीं सकते। तो क्या करें, उधर क्या ऐड कर दिया जाए कि इसके बराबर आ जाए। तो अगर हम इसमें पाई ऐड कर दें तो ये this will become pi by two and zero में पाई ऐड करेंगे तो this will become pi. तो हम लोग ये कह सकते हैं कि यहाँ पे पाई ऐड करेंगे कब, जब x negative होगा। हाँ, अगर x positive हो तो हम always cot inverse one by x को टेन इनवर्स एक्स लिख सकते हैं। तो सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। जैसे हमारे को पता है हमारा जो y का मोड y जो दे रखा है वो जीरो टू थ्री दे रखा है। ओके, तो हम हमारे को पता है दो यहाँ पे हम लोग केस बनाएंगे, एक y का वैल्यू माइनस थ्री से जीरो में लेंगे, नेगेटिव पार्ट है, और एक y का वैल्यू जीरो से थ्री में लेंगे। तो ध्यान से देखिए, केस वन में हमने y को नेगेटिव लिया है, y को नेगेटिव लिया है तो मैंने बताया कि कोट इनवर्स अगर वन बाई एक्स है उसको हम pi plus tan inverse x लिखेंगे, तो सिमिलरली हमने pi plus tan inverse x लिख दिया। आगे सिंपल कैलकुलेशंस हैं, दो बार ये ऐड हो गया टू टाइम्स, और पाई इधर आगे माइनस होगा तो टू पाई बाई थ्री में से पाई जाएगा तो माइनस पाई बाई थ्री है, टू नीचे ले आएंगे माइनस पाई बाई सिक्स, और टेन इनवर्स उधर जाके tan minus tan minus pi by six, तो हमें पता है minus one by root three आएगा, minus one by root three. इसको हम लोग इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करके इक्वेशन जो हमारे सामने आ रहा है उसको सिंपल हम लोगों ने क्वाड्रेटिक फॉर्मूला जो श्रीधराचार्य फॉर्मूला है उससे सोल्व किया। अब हमारे सामने दो आंसर यहाँ पे आ रहे हैं, six root three plus minus twelve by two. पर जैसा कि हमने देखा था जो केस हमने लिया है y का वैल्यू यहाँ पे माइनस थ्री से जीरो लिया है, तो माइनस थ्री से जीरो लिया है तो हम प्लस तो ले नहीं सकते, नेगेटिव वैल्यू हमारे को लेना होगा, तो नेगेटिव साइन लिया, तो जो हमारा आंसर आ रहा है y equals to three root three minus six आ रहा है। अब हम दूसरा केस लेने जा रहे हैं, दूसरा केस है y का वैल्यू जीरो से थ्री। अब y y का वैल्यू जीरो से थ्री, अब दिक्कत क्या है यहाँ पे, जब y का वैल्यू जीरो से थ्री है तो यहाँ पे ध्यान से देखोगे जीरो से थ्री में देखो हमारा जो ये एक्सप्रेशन था नाइन माइनस वाई स्क्वायर, nine minus y square. कुछ को समझने में दिक्कत आई हो तो ध्यान से देखिए, अगर y चाहे माइनस थ्री से जीरो में हो, चाहे y zero से थ्री हो, ये एक्सप्रेशन तो नेगेटिव आएगा नहीं, ठीक है। सारा खेल किस पे है, सिक्स वाई पे है। जब y का वैल्यू नेगेटिव तो ये नेगेटिव, y का वैल्यू पॉजिटिव तो ये पॉजिटिव। तो जैसे हमने y को पॉजिटिव लिया तो ये पूरा पॉजिटिव आ रहा है ये, तो इसलिए हमने कोट इनवर्स जो लिखा हुआ था उसको डायरेक्टली टेन इनवर्स में चेंज कर लिया, और टू टाइम्स ये two pi by three, two से टू कैंसिल आउट करोगे तो सिंपल टेन इनवर्स को इधर लेके आएंगे, फिर से क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया। दो आंसर यहाँ पे हमारे को मिलेंगे, माइनस थ्री रूट थ्री और रूट थ्री। जैसा कि हम जानते हैं हम जीरो से थ्री के बीच में चल रहे हैं तो minus three root three cancel out हो जाएगा तो रूट थ्री आएगा। तो पिछला सोल्यूशन जो था हमारा three root three minus six plus ये सोल्यूशन रूट थ्री, दोनों एडअप हो गए, four root three minus six बन जाएगा। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, फिर से एक छोटा सा बस एक था कि कन्वर्जन अपन करते हैं तो हमेशा cot inverse tan inverse cot inverse one by x को हमेशा टेन इनवर्स एक्स हम नहीं लिख सकते, उसके लिए दो केस बनाने पड़ते हैं अपने को। अगला ध्यान से देखिए, फिर से एक बहुत ही सिंपल क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया। तो पहला जो पार्ट था, जो सेक्शन वन था पेपर टू का, वो काफी ईजी रहा। पोजीशन वेक्टर दे रखे हैं, चार अपने सामने पॉइंट दे रखे पी क्यू आर एस, उसके पोजीशन वेक्टर दिए हुए हैं। तो पूछ रहा है which of the following statement is true. तो सिंपल सी बात है, पहले स्टेटमेंट पे अपन चलते हैं directly without wasting any time. The points P Q R S are not coplanar. हमें पता है कि अगर चार पॉइंट हमारे को दिए हुए हैं तो हम चार पॉइंट से कोई भी तीन वेक्टर बना लेंगे, जैसे P Q Q R R S, या हम बना सकते हैं P Q P R P P S. तो अगर चार पॉइंट हम तीन वेक्टर बना लेंगे, अगर बॉक्स उनका मतलब स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट अदिश तिर्यक गुणनफल अगर उनका जीरो आ जाता है, हम उनको कोप्लेनर कहते हैं। क्योंकि हमारा फंडा क्या होता है कि वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपाइप्ड जीरो हो जाएगा अगर अपने जो वेक्टर हैं तीन वो कोप्लेनर हो जाएं तो। जैसे हम लोग टू डी के अंदर ट्रायंगल का करते हैं वैसे उस हिसाब से। तो ध्यान से देखिए, इसके पहले ऑप्शन पे चलते हैं कि कहते हैं ये कोप्लेनर क्यों नहीं है। तो मैंने देखो ध्यान से देखिए, हमने जो हमारे पास चार P Q R S point दिए थे उससे तीन वेक्टर बनाए, P Q P Q sorry यहाँ पे ये पी आर वेक्टर है, पी आर और पी एस। हमने तीन वेक्टर यहाँ पे बना लिए और इनका बॉक्स निकाल बॉक्स निकाल लिया। तुम्हारे को पता ही है सीधा डिटर्मिनेंट की वैल्यू बॉक्स की वैल्यू वही होती है, बॉक्स ए बी सी की बात कर रहा हूँ मैं, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट होता है। तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू, अब सिंपल सी बात है, यहाँ पे पहले हमने जो हमारा सेकंड रो आ रहा है उसमें से नीचे से मतलब वन बाई फाइव बाहर निकाल लो, ये सीधी सी बात है, वन बाई फाइव बाहर निकाला तो यहाँ पे सिक्सटी हो गया। अब इधर से टू कॉमन और इधर से सिक्स कॉमन, इसी वजह से यहाँ पे बारह आ रहा है। और सिंपल डिटर्मिनेंट सोल्व हम लोग इजीली कर सकते हैं, तो वो जीरो आ रहा है। लेकिन फर्स्ट ऑप्शन में अगर ध्यान से देखोगे तो वहां पे क्या लिखा हुआ था, कि ये पॉइंट्स कोप्लेनर नहीं है, लेकिन अगर हम लोग कैलकुलेशन देख रहे हैं तो यहाँ पे जो बॉक्स ए बी सी है वो जीरो आ रहा है, मतलब स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट की जो वैल्यू है वो जीरो आ रही है, तो ये कोप्लेनर है, तो पहला ऑप्शन इनकरेक्ट है। दूसरा ऑप्शन हमारा ये बोल रहा है कि b plus two d by three is the position vector of a point which divides P R internally in the ratio five by five ratio four. तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे P बना लिया, R बना लिया और इसको फाइव रेशियो फोर में डिवाइड करने वाला हम डायरेक्टली वेक्टर फाइंड आउट करते हैं। तो फाइव रेशियो फोर में हम लोग जो सेक्शन फॉर्मूला पढ़ते हैं M one x two plus M two x one by M one plus M two, तो यहाँ पे तो वेक्टर में तो और ईजी हो जाता है, सीधा इसको फाइव से मल्टीप्लाई, इसको फोर से नीचे फाइव प्लस फोर। तो जो ए वेक्टर हमारा आ रहा है, तो ध्यान से देखिए ए वेक्टर जो आ रहा है हमारा वो आ रहा है seven i plus eight j plus five k by three, और हमने जब b plus two d by three किया वो भी वही आ रहा है। इसका मतलब ये ट्रू है कि जो b plus two d by three vector है वो p और r को फाइव रेशियो फोर में इंटरनली डिवाइड कर रहा है। तो ऑप्शन हमारा सेकंड करेक्ट हो गया। अगर सेकंड करेक्ट होगा तो अगर पीछे जाते हैं सेकंड करेक्ट है तो थर्ड हमारा रॉन्ग हो जाएगा क्योंकि वो एक्सटर्नली बता रहा है और ये इंटरनली कर रहा है, तो सिंपल सी बात है वो गलत होगा। लास्ट है the square of the magnitude of the vector b cross d is, तो बहुत सिंपल सी बात है, हमारे को क्रॉस फाइंड आउट करना आता है, क्रॉस फाइंड आउट करेंगे। वैसे चलो आगे देख लेते हैं इसको भी। देखिए b cross d, b cross d हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। इसका मैग्नीट्यूड का स्क्वायर जब हमने किया तो हमने देखा ये नाइन्टी नाइन आ रहा है, तो जो ऑप्शन में गिवन था अपने पास, ऑप्शन में हमारे को गिवन था कि नाइन्टी फाइव है, so this is also incorrect, तो हमारा ऑप्शन बी रहेगा करेक्ट ऑप्शन। सो हम लोग अगर बात करें पार्ट फर्स्ट की, जो सेक्शन वन है वो काफ़ी इजी रहा। Thank you very much.
Hello students, myself Kamal Singh, C L C maths faculty. I I T J E E advance के पेपर दो हज़ार तेईस का पेपर सेकंड में मैथ्स का अपने सॉल्यूशन करेंगे। तो उसमें सेक्शन टू से अपने ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो उसमें सेक्शन टू का जो आपके पास है मोर देन वन का एम सी क्यू है, तो उसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपने। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास में, let M A I J is a matrix है of the order three into three so that the A I J, उसके जो एलिमेंट्स है A I J is equal to one, A I J one के इक्वल है। कब है? If j plus one is divisible by I, otherwise A I J is equal to zero. So then which of the following statements are true. तो ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। तो इसमें देखो, पहले तो अपने को मैट्रिक्स एम फाइंड आउट करना है जिसमें और जिसका ऑर्डर कितना है थ्री इंटू थ्री का है, और उसके जो एलिमेंट्स हैं which are given by This relation, इस रिलेशन से मिलेंगे। ए आई जे किसके इक्वल है आपके पास में, वन के इक्वल है। कब, one one j plus I j plus one sorry is divisible by I, otherwise वो ए आई जे क्या रहेगा आपके पास में, जीरो के इक्वल रहेगा। तो अपने तो देखो मैट्रिक्स एम क्या बनती है, मैट्रिक्स एम यहाँ पे, so A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three, तो ये मैट्रिक्स हो गई। तो अब आपके पास में this element देखो, इसका अगर अपने देखो यहाँ पे जे की वैल्यू वन है तो one plus one which is divisible by one, तो आई यहाँ पर वन है, इसमें i is equal to two है, इसमें i is equal to three है, तो आपके पास में इधर क्या बनेगा, two plus one is divisible by one, तो three plus one is also divisible by one. So what is the M, M we have here, matrix M क्या बना आपके पास में, वन वन वन, क्लियर है। तो सिमिलरली यहाँ पे देखो आपके पास में वन प्लस वन, ए यहाँ पे आई क्या आपके पास में इधर टू है, तो one plus one that is two is divisible by two, so this is one. यहाँ पे two plus one three, three is not divisible by two that is zero. अगर वो आपके पास में j plus i j plus one क्या डिविजिबल नहीं है आई से, तो उस एलिमेंट को अपने क्या लेना है, a i j is equal to zero. तो सिमिलरली यहाँ पे three plus one is divisible by what, two, so this is one. Further a three one, a three one, so this is one plus one is not divisible by what, three, so this is zero, and two plus one divisible by what, three, so one, and three plus one four, not divisible by three, so we have the matrix M we have in this way. तो इसका डिटरमिनेंट वैल्यू अगर अपने देखें तो डिटरमिनेंट वैल्यू देखो इसकी जीरो आ रही है, क्यों, ये दो कॉलम क्या इसके आइडेंटिकल है, so determinant value of matrix M is we have equal to zero. Okay, तो फर्स्ट ऑप्शन तो आपका नहीं हो सकता, मैट्रिक्स एम क्या इन्वर्टिबल नहीं है। तो सेकंड में देखें अब आपके पास में there exist है non zero column matrix, there exist है non zero column matrix such that the, अब आपके पास है मैट्रिक्स एम का मल्टीप्लिकेशन दिया हुआ है किसके साथ में, तो देखो इसमें किस तरीके से होगा, matrix M is multiplied by what, a column matrix, non zero column matrix, this is minus A one minus A two minus A three. तो मैट्रिक्स एम क्या आपके पास में यहाँ पे वन वन वन, क्लियर है। तो इधर this is one zero one and zero one zero, A one A two and A three and minus A one minus A two minus A three, इस फॉर्म में। तो अब अपने इसको देखो, अगर अपने इक्वेशन बनाए यहाँ पे तो A one plus A two plus A three, इधर माइनस ए वन आएगा तो two A one plus A two plus A three, ये फर्स्ट इक्वेशन बनेगी। यहाँ से होमोजीनियस इक्वेशन आएंगी तीन। तो इधर नेक्स्ट वन क्या आएगा आपके पास में A one plus A three, A one plus A three, इधर क्या आएगा ए टू, तो A one plus A two plus A three, this is equal to zero. Clear है? तो यहां से आपके पास में ये तो क्लियर हो गया कि ए वन क्या आ रहा है आपके पास में, जीरो आ रहा है, A one is equal to zero. Okay, so last row से आपके पास में ए टू, इधर आपके पास में लास्ट में इधर क्या बना आपके पास में A one plus A two plus A three. So इधर माइनस का ए थ्री आएगा तो A two plus A three we have equal to zero. Okay, तो ए वन तो आपके पास में जीरो हो गया, क्लियर है? तो ये कॉलम मैट्रिक्स आपके पास में किस टाइप का होता है, तो A two and A three they are of opposite sign. So so we have here the this column matrix may, may be in this form zero minus seven and seven. So A two plus A three must be equal to zero. So you will you will have the infinite number of values of A two and A three so that the, their sum is zero. Okay, so now second option we have here, there exists a non-zero column matrix such that the, तो आपके पास में एक कॉलम मैट्रिक्स मिलेगी जिसमें आपके पास में A one क्या होगा zero and A two and A three they are of opposite sign. Okay, so एक तो सेकंड ऑप्शन हो गया। सो नेक्स्ट में देखो अब आपके पास में क्या है the set, तो थर्ड ऑप्शन देखें, the set consists of the x elements, so mx is equal to zero. So we have the mx, जो मैट्रिक्स x है that is not a zero matrix, वो जीरो मैट्रिक्स से इक्वल नहीं है, क्लियर है? सो वेयर जीरो is क्या है the null matrix. तो अपने को ये प्रूव करना है कि x is not a null matrix, clear है? तो वो हमने देखो अभी यहाँ पे देखा था मैंने, जैसे देखो अपने x को क्या लेट कर लेते हैं, सपोज एक्स वाई जेड ये ये लेट किया, क्लियर है? So here we have m x equal to zero. So m आपको पता है किसके बराबर है, one one one, here we have this is one zero one and this is zero one zero and this is x y z equal to zero. So ये homogeneous, this is the system of homogeneous equation. If the value of this m, determinant value of m is equal to zero, so then this implies x y z will give the infinite number of values which will satisfy this equation. तो आपके पास में ऐसे x will be here, you will have the infinite number of column matrix x y z which is which are not equal to null matrix, तो नल मैट्रिक्स के इक्वल नहीं होगा। तो आपके पास में ऐसे बहुत सारी मैट्रिक्स मिल जाएंगी। तो इसमें क्वेश्चन में ये कहा है कि this is not equal to zero, तो x y z will not be, this will have the infinite number of solutions, so this is not null matrix, ये नल मैट्रिक्स के इक्वल नहीं आएगा। ओके, तो तो second option is correct and third option is also correct. Now you have to find out the now fourth option में हमारे पास में क्या है, m minus two i is an is invertible matrix. तो अपने को ये चेक करना है कि इसके ये इन्वर्टिबल है कि नहीं है, तो देखते हैं। तो m minus two आई ये किसके इक्वल आएगा आपके पास में, so this will be minus one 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 and this one, here we have minus two one and this we have, इधर आपके पास में क्या था माइनस टू आएगा, इधर वन एंड जीरो। अब इसका डिटरमिनेंट वैल्यू देखो, तो मैट्रिक्स हमें पता था उसमें से क्या करना है, तो matrix I of the same order, तो you have to subtract from the m, m से सब्ट्रैक्ट कर देंगे बेटा। तो अब अपने पास में इसके डिटरमिनेंट वैल्यू देखो, minus one, this is four minus one and इससे एक्सपेंड कर लिया ना, तो minus one and minus two minus one, so this we have minus three and plus three, तो इक्वल टू जीरो। क्लियर है? तो आपके पास में this is not invertible matrix, तो fourth option is not correct. तो इसमें दे रखा है कि is invertible matrix, तो ये इन्वर्टिबल नहीं है। तो आपके पास में आंसर क्या क्या हुए इसके, बी एंड सी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये कैलकुलस का क्वेश्चन है। इसमें f is the function defined from zero zero to one zero to one to r, तो डोमेन क्या है इसमें जीरो वन से आर है। Be a function defined as f x, तो box of f x, box of f x into x minus one upon four whole square x minus one upon two, where box of x denotes the greatest integer less than, वो हमें पता ही है। तो पहले देखो आप इस फंक्शन के क्या है, इसके कितने फॉर्म बनते हैं। यहाँ पे देखो आपके पास में x कहां से कहां तक है, जीरो से वन है। तो जब x zero से वन चलेगा, when x belongs to zero से वन, तो four x will vary from what, zero to four. तो बॉक्स फोर एक्स कहाँ कहाँ पे ब्रेक होगा आपके पास में, यहाँ पे वन पे होगा, टू पे होगा, थ्री पे होगा। तो एक तो आपके पास में कहाँ कहाँ पे ब्रेक करोगे इसे, one by four and one by two और थ्री बाई फोर। इसको कहाँ कहाँ पे ब्रेक होगा इसका, one by four, one by two, three by four. Okay, तो देखते हैं अपने। तो क्वेश्चन क्या था आपके पास में, f x box four x and x minus one upon four whole square and x minus one upon two. अब इसके फॉर्मेशन देखो क्या क्या बनते हैं।
When x varies from what zero to one by four, one by four में ये जीरो रहेगा। Okay, so one by four से वन बाई फोर से one by two, so this we have one, ये वन रहेगा आपके पास में, है ना। तो x minus one by four whole square and x minus one upon two, and when x varies from what three by four, so this will be we have two, ये आपके पास में टू आ जाएगा। तो x minus one upon four, x minus one upon two, इस इस फॉर्म में रहेगा। तो when x varies from what three by four to three by four to one, so this will be three, तो ये आपके पास में थ्री आ जाएगा, x minus one upon four, x minus one upon two. तो पहले अपने कंटिन्यूटी की बात कर लेते हैं। कंटिन्यूटी देखो, अब आपके पास में x is equal to one upon four पे जीरो है, तो राइट हैंड लिमिट क्या होगी, तो वन अपॉन फोर पे zero. So f of one upon left hand limit and f of one upon four, this is zero. One upon two पे लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आ रही है, वन अपॉन टू पे left hand limit this is zero and right hand limit is also zero. So one upon two पे भी कंटिन्यूस हो गया क्योंकि this is polynomial and from one upon four to one upon two इस इंटरवल में तो कंटिन्यूस रहेगा ही रहेगा, और वन अपॉन टू से थ्री अपॉन फोर के इंटरवल में कंटिन्यूस रहेगा। अब अपने पास में one upon two minus one f one upon two plus this is also equal to what, they are equal and value of function at x is equal to one upon two this is zero. Three upon four पे देखो आपके पास में एफ थ्री अपॉन फोर पे लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आ रही है वो देख लेते हैं। सो थ्री अपॉन फोर पे देखो ये आपके पास में बनेगा यहाँ पे टू लेफ्ट हैंड लिमिट पे, so this is three by four, one by two, one by four and three by four, so this will be one by four, so one by four and three by four रखेंगे ना यहाँ पे तो आपके पास में उसमें टू आ जाएगा, तो उधर क्या आएगा वन बाई फोर आ जाएगा। इधर इसमें जब आपने थ्री बाई फोर डालेंगे तो क्या आएगा आपके पास में, this is one by two and so now what is the f three by four plus, वो देखो वो भी उसमें three into one by four and one by four, तो ये they are not equal, so we have ये आपके पास में इक्वल नहीं आ रहा, ठीक है ठीक है। Function is discontinuous at x is equal to three by four, clear. अब अपने डिफरेंशिएबिलिटी की बात करें, देखो इस एक एग्जैक्टली वन पॉइंट पे ये कंटिन्यूस नहीं आया, तो अब डिफरेंशिएशन की बात करें तो देखो यहाँ पर वन अपॉइंट टू पे इसका इसका डिफरेंशिएशन कर लो, इसका सारे फंक्शन का डिफरेंशिएशन कर लेते हैं। वन अपॉइंट टू पे इसकी डिफरेंशिएबिलिटी चेक कर लेते हैं। सो थ्री अपॉइंट फोर पे तो ये डिफरेंशिएबल होगा नहीं क्योंकि वहां पे कंटिन्यूस नहीं है। तो अब अपने वन अपॉइंट टू पे देखेंगे तो वन अपॉइंट के इसका डेरिवेटिव कर लो, f dash x क्या आ रहा है इसका, so this is two x minus one upon four and x minus one upon two plus here we have x minus one upon four and x, so this is one. ठीक है, तो इधर square and right hand derivative क्या हो जाएगा इसका, so this will be four x minus one upon two और इधर क्या आ रहा है आपके पास में x minus one upon two and this is x minus one upon four square and two. Clear है? यहाँ पे वन अपॉन टू पे इसका left hand left hand derivative क्या आ रहा है, so L f dash one upon two, वो चेक कर लेते हैं। So so this will be, we have one upon two, this is one upon sixteen, one upon sixteen आ रहा है। And what is the right f dash one upon two, f dash one upon two, तो आपके पास में f dash one upon two ये जीरो हो जाएगा, यहाँ पे कितना आएगा, तो this will be two into here we have one upon two, one upon two डालेंगे तो यहाँ पे वन अपॉन फोर आ जाएगा, so this is one upon sixteen, so one by eight. तो हमने क्या देखा यहाँ पे लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और right hand derivative at one upon two not equal. Clear है? तो एक ऐसा पॉइंट मिल गया हमारे पास में, x is equal to one upon two पे फंक्शन कंटिन्यूस है but not differentiable, but at x is equal to three upon four function is not continuous not differentiable. तो exactly there is a one point where the function is not continuous and not differentiable. Clear है? तो उसमें डिसकंटिन्यूस भी है और उसमें क्या है, डिफरेंशिएबल भी नहीं है। तो पहले थोड़ा सा ऑप्शन पे देखें, ऑप्शन पे नजर डाल लेते हैं। There is exactly one point zero one at which the function is continuous but three by four पे, सॉरी थ्री बाई फोर पे अपने क्या है कंटिन्यूस था। क्लियर है? सो थ्री बाई फोर पे कंटिन्यूस नहीं था तो उस पर डिफरेंशिएबल भी नहीं है। तो अब इसमें देखें ए ए पार्ट देखो पहले, f x function f x is क्या है, discontinuous exactly one point zero one, तो डिसकंटिन्यूस तो वो थ्री बाई फोर पे था। क्लियर है? अब इसमें there is exactly one point in zero one at which the function f is continuous but not differentiable. तो x is equal to one upon two पे फंक्शन क्या हो गया, कंटिन्यूस है बट not differentiable. Clear है? तो ये ये पॉइंट क्लियर हो गया। एक तो ऑप्शन कौन सा आ गया आपके पास में, फर्स्ट ऑप्शन, एक सेकंड ऑप्शन। अब इसमें क्या कह रहा है, the function f is not differentiable at more than three points in, तो थ्री पॉइंट्स पे तो नहीं है, तो आपके पास में यहाँ पे वन अपॉइंट टू पे और थ्री पॉइंट फोर पे फंक्शन not differentiable है, there are exactly two points, तो थर्ड ऑप्शन तो नहीं है। अब अपने मिनिमम वैल्यू की बात कर लेते हैं। मिनिमम वैल्यू देखो इसमें तो मिनिमम वैल्यू के लिए जैसे मैंने फंक्शन के दो अपने बात इसमें फंक्शन के जैसे अपने टाइप बनाए थे अलग अलग, तो जैसे वन अपॉइंट फोर से वन अपॉइंट फोर से वन अपॉइंट टू में और वन अपॉइंट टू से वन अपॉइंट टू से थ्री थ्री अपॉइंट फोर, इसमें देखो अगर अपने इसकी बात करते हैं तो this is x one upon four whole square and x minus one upon two, और इधर अपने पास में ये कितना आ रहा था, इसके इंटू में क्या आ रहा है टू, तो इधर x minus one upon four whole square x minus one upon two. अब देखो मैंने x varies from one by four to one by two, one by four से वन बाई टू के बीच में वेरी कर रहा है तो इसकी वैल्यू नेगेटिव आ रही है। और इधर आपके पास में यहाँ पर क्या है, वन बाई टू से थ्री बाई फोर में चल रहा है तो ये पॉजिटिव आ रहा है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं इसी पॉइंट पे क्या है आपके पास में कहीं ना कहीं फंक्शन की वैल्यू क्या रहेगी, मिनिमम रहेगी। तो अपने इसको डिफरेंशिएट कर लेते हैं, तो डिफरेंशिएट करेंगे तो देखो क्या आ रहा है आपके पास में, तो वैल्यू क्या आती है एक्स की, तो उस पॉइंट पे आपके पास में इसको जब डिफरेंशिएट करोगे तो उस पॉइंट पे आपके पास में ये तो पॉजिटिव रह रहा है, तो इसको देखते हैं अपने, ठीक है। तो इसको डिफरेंशिएट किया तो क्या आ रहा है, एफ डैश एक्स, देखो उसको इक्वल टू जीरो रखो तो two x minus one upon four x minus one upon two, clear है। और इधर आपके पास में x minus one upon four two into में होल स्क्वायर और x वो वन हो गया, तो यहां से कॉमन क्या आ रहा है two x minus one upon four, तो अंदर x minus one upon two plus x minus one upon four, तो this is भी है, ये आपके पास में किसके इक्वल आ रहा है टू एक्स, यहाँ पे इधर टू इंटू में इधर टू नहीं आएगा, इधर टू नहीं है, तो इधर टू एक्स और इधर क्या आया टू बाई फोर, तो ये इक्वल टू जीरो करो, यहां से x by x minus two plus two x and minus one by two इस फॉर्म में आएगा, क्लियर है। तो इधर इस तरफ आपके पास में टू नहीं आएगा, इसका टू नहीं, इसको देखो ध्यान से, तो यहां टू आएगा, टू है, इधर टू, ये वन हो गया, ठीक है, इधर टू नहीं है, तो ये ऐसा आ गया two x minus one plus x minus one upon four equal to zero, clear है। So three x, three x here भी है फाइव, ठीक है, five upon four, so x की वैल्यू क्या आ गई फाइव बाई ट्वेल्व, तो फाइव बाई ट्वेल्व के अबाउट देखो मैंने x is greater than five by twelve है, तो इधर वन बाई फोर है, तो जब x की वैल्यू फाइव बाई ट्वेल्व से बड़ी रहेगी, एक्चुअल में एफ डैश एक्स आपके पास में किस फॉर्म में आ गया, f dash x, so we have two x minus one upon four and यहाँ पे three x minus five by four, clear है। अब देखो इसके इस पॉइंट के अबाउट, इस पॉइंट के अबाउट So so here we have x is equal to five by twelve, वो उस इंटरवल में आ रहा है वन बाई फोर से वन बाई टू में, तो ये आपके पास में फाइव बाई ट्वेल्व, इधर प्लस का मिलेगा इधर माइनस का मिलेगा। तो यहाँ पे आपके पास में क्या हो रहा है, the function will have the minimum value at x is equal to five by twelve. तो फाइव बाई ट्वेल्व पे इसकी वैल्यू देख लेते हैं। तो फाइव बाई ट्वेल्व पे आपके पास में देखो क्या है, इसकी वैल्यू कैसे आएगी। तो फाइव बाई ट्वेल्व पे f x x minus one upon four square and x minus one upon two, five by twelve इसमें रखेंगे तो क्या आएगा, five by twelve. So here we have five by twelve minus one by four square, इधर five by twelve minus one upon two. Clear है? तो ये माइनस का कितना बन गया, वन अपॉन ट्वेल्व, तो माइनस का one upon twelve. So this we have आपके पास में इधर कितना आएगा, सो थ्री, तो इधर थ्री होगा, तो three two upon, so two upon we have, ये आपके पास में इधर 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 कितना बना है, थ्री थ्री, तो five two two upon two upon twelve. Clear है, ये बन गया आपके पास में। सो this we have four upon minus one upon twelve and four upon one forty four. So this is three and now this is one upon four three two. So minimum value we have equal to, so this is twelve and so minimum value of this function at x is equal to five by twelve, this is minus one upon four three two. Okay, so इसमें आपके पास में ये यहाँ पे क्या दे रखा, minus one upon five hundred twelve, तो ये वैल्यू नहीं हो सकती। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, let S be the set of all twice differentiable function from R to R such that, तो यहाँ पे सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है ना जो फंक्शन एफ एक्स का, वो क्या है, that is greater than zero. इसका मतलब यहाँ से उसकी कंकेविटी है ना फंक्शन की, for all x belongs to minus one to one, that is in upward direction. So for let f belongs to S, let x f be x f be the number of points where the, तो x f be the क्या नंबर ऑफ पॉइंट्स है किस इंटरवल में, माइनस वन से वन में, for which the f x is equal to x, उसके लिए एफ एक्स क्या है, x है। तो then which of the following statements is true. तो आपको ये पूछा है कि भी Which of the following statement is true? तो अब इस क्वेश्चन में देखो आपके पास में एफ एक्स का जो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है that is greater than zero, इसका मतलब इसकी कंकेविटी क्या अपवर्ड है। फिर वो क्वेश्चन में ये कह रहा है x f is the number of points in this interval for which f x is equal to x. F x किसके बराबर आ रहा है, एक्स के बराबर आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, आपके पास में एफ एक्स ये y is equal to x है, ठीक है, और ये माइनस वन और वन के बीच में, तो अपने को ये चेक करना है कि भाई इसका जो y is equal to मतलब एफ एक्स है, इसका जो ग्राफ है आपके पास में, इसका जो कंकेविटी है that will be upward, upward रहेगा, तो माइनस वन से वन के बीच में, तो ऐसे इस टाइप से रह सकता है, या ऐसे रह सकता है, या आपके पास में ऐसा भी रह सकता है, नीचे की तरफ भी रह सकता है, ठीक है। तो वो हो सकता है भी इस लाइन को कट ही नहीं करे। तो अब अपने को देखो इसमें क्या करें, so there exist a function f, function f है which belongs to the set S which is twice differentiable, तो such that the x f x is equal to zero। तो देखो अगर अपने थोड़ा सा यूं देखें कि भी x f is equal to zero भी उसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या आ रहा है आपके पास में, किस लाइन के साथ में, एफ एक्स का x is equal to x के साथ में जीरो आ रहा है, ये बताना है कि क्या भाई नंबर ऑफ पॉइंट्स क्या है वो जीरो है क्या। तो देखो इसमें आप इस तरीके से लेट कर लें, जैसे देखो अगर अपने सपोज करें भाई, अगर यहां से देखें भाई फंक्शन किस टाइप का हो सकता है, भाई उस टाइप का अपने फंक्शन लेट कर ले सकते हैं, उसके बेसिस पे अपने आंसर इसके दे सकते हैं। तो देखो अगर मैं ये देखो यहाँ पे सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, ये इसको मैं, ये पॉजिटिव है, इसको मैंने एक क्वांटिटी पी लेट कर लिया पी, तो अपने नेचर चेक कर लेते हैं ना भाई इसका फंक्शन एफ एक्स कैसा हो सकता है। तो अब हमने इसको डिफरेंशिएट किया मतलब इंटीग्रेट किया, तो d f f upon d x क्या हो गया, पी एक्स प्लस क्यू। तो अगेन इंटीग्रेट, इसको अगेन इंटीग्रेट किया तो p x square upon two plus q x, यहाँ पे तो एफ एक्स क्या बन गया आपके पास में इधर, तो p x square upon two plus q x plus r, इस टाइप का बन रहा है। क्लियर है? तो अपने देखो फंक्शन एफ एक्स को मैं क्वाड्रेटिक लेट करके इसके आंसर दे सकता हूं इजीली। तो इसके आंसर देखो, जैसे आपके पास में कोई ऐसा फंक्शन है कि जिसके लिए एक्स एफ एक्स क्या हो भाई, उसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या हो, जीरो हो जाए। तो यहाँ पे जैसे देखो f x is equal to x है, तो मैं सपोज करूँ एफ एक्स को क्या लेट कर लेता हूँ, ऐसा क्वाड्रेटिक लेट कर लिया, जैसे f x is equal to भी है, यहाँ पे मैं ऐसे इस टाइप का लेट कर लेता हूँ, एक्स स्क्वायर माइनस, जैसे कोई नीचे की तरफ हमने लेट कर लें, कोई उसके फैक्टर हो जाए माइनस सेवेंटी टू, ऐसे लेट कर लिया मैंने।
Clear है। अब अपने पास में देखो इसको ये किसके इक्वल लेट कर लेते हैं, x के। अब एफ एक्स का जो आपके पास में जो माइनस वन और वन पे देखो आपके पास में वैल्यू क्या रहेगी, नीचे की तरफ ही तो रहेगी। वन पे कितना है माइनस सेवेंटी वन, और फिर माइनस वन पे भी सेवन माइनस सेवेंटी वन आया, but this does not intersect, वो इसको इंटरसेक्ट नहीं करेगा। क्लियर है, किसके बीच में, माइनस वन और वन के बीच में। अगर अपने इसको सॉल्व करें तो देखो आपके पास में x square minus x minus seventy two, so ये आपके पास में x is equal to nine और माइनस एट, तो माइनस नाइन और minus eight does not lie in between minus one और वन के बीच में, तो बाहर की तरफ वो कट करेगा। तो एक तो आपके पास में there you may have, तो वहां पे there exist है one function that is that is from this set S, वो सेट एस से है, सो that the कि x f x number of points क्या होंगे, that will be zero. तो इसमें आपके पास में first option is correct. Clear है। For every function for every function f, अब अपने पास में ऐसा भी हो सकता है, देखो इसके लिए मैंने क्या करा, इसमें नंबर ऑफ पॉइंट्स क्या आ गए, जीरो आ गए। क्लियर है। तो ऐसा फंक्शन भी हो सकता है भी जिसके दो दो पॉइंट्स मिल जाए आपके पास में। तो दो पॉइंट्स के लिए जैसे देखो अपने पास में इस तरीके से हो कि इस इंटरवल में से पास हो जाए। क्लियर है, मतलब इस लाइन को इंटरसेक्ट करे, but those point of intersection must lie in between minus one और वन के बीच में हो। तो इस तरह इस तरीके का भी कोई अपने एग्जांपल लेट कर सकते हैं, तो ये भी ऑप्शन हो सकता है आपके पास में, बी पार्ट भी हो सकता है। क्लियर है। तो अब ऐसे देखो इसमें there exist a function f such that the x f x f क्या हो थ्री, तो आपके पास में तीन पॉइंट्स तो नहीं हो सकते ऐसे। तीन पॉइंट्स के होने के लिए फिर आपको क्या होना पड़ेगा उसको एफ एक्स को, तो उसकी कंकेविटी आपको देखो इस टाइप से इस टाइप का ग्राफ लेना पड़ेगा फिर आपके पास में, तो तीन तो नहीं हो सकते, तो उसके लिए जब तीन लोगे तो आपके पास में कंकेविटी क्या हो जाएगी उसकी, डाउनवर्ड हो जाएगी, एक जगह आपको डाउनवर्ड करनी पड़ेगी, तो ये तो ऑप्शन नहीं है। क्लियर है, ये ऑप्शन नहीं है। सो there does not, तो यहां पर ये तीन नहीं है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे दो है। क्लियर है। तो अब अपने पास में देखो ऐसा फंक्शन हो सकता है there exist, ये इसमें करेक्शन इसको दोबारा करेंगे ना, तो यहाँ पे टू है, two. So there exist a function f belongs to S such that the, अब जैसे देखो मैं एफ एक्स को ऐसा भी लेट कर सकता हूँ, एफ एक्स क्या हो सकता है two x square, two x square let कर लिया, तो टू एक्स स्क्वायर लेट किया तो आपके पास में क्या है, एफ एक्स को जब टू एक्स स्क्वायर लेट किया तो ये इक्वल टू एक्स आएगा, तो एक x is equal to zero आ जाएगा और एक x is equal to one upon two, तो वो इस लाइन को क्या है दो पॉइंट पे कट करेगा। So there exist also a function f belongs to S such that the f x f x number of points क्या होंगे, तो दो हो जाएंगे आपके पास में। ठीक है, तो एक तो थर्ड ऑप्शन और हो गया। नेक्स्ट, There does not exist there does not exist any function f in S such that the x f is equal to one. तो इसमें क्या ऐसा फंक्शन एग्जिस्ट नहीं करता जिसके लिए क्या नंबर ऑफ पॉइंट्स क्या आए किसके साथ में, number of solutions for f x is equal to x के लिए वन हो। तो देखो अपने अगर इस तरीके का एग्जांपल लेट करते हैं, जैसे देखो मैं इस, इस तरीके का लेट कर लेता हूं, जैसे यहाँ पे एक्स स्क्वायर लेट कर लिया, x square is equal to x। तो अब इसके पास में देखो आपके पास में क्या आ रहा है, एक x is equal to zero आ रहा है और एक वन आ रहा है, one does not belongs to यह माइनस वन से वन, तो एक ऐसा फंक्शन हो गया ना। तो एफ एक्स क्या आपके पास में एक क्वाड्रेटिक मैंने बताया उस तरीके से भी क्वाड्रेटिक फंक्शन है, तो ये तो एग्जिस्ट करेगा। So this is not a correct. So answer to this question we have A B and C. Okay, next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो there are six questions है। So non negative integer, clear? Answer to each question we have the non negative integers है, मतलब जीरो भी हो सकता है, पॉजिटिव भी है, ठीक है। अच्छा, अब इसमें क्या है, अगर क्वेश्चन गलत भी हो जाता है तो आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आंसर मतलब marks to correct answer is four marks, ठीक है। तो क्वेश्चन देखें, पहले फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो four x belongs to R, let tan inverse x, तो tan inverse belongs to minus pi by two से pi by two, then minimum value of function f defined from R to R. So function f x क्या डिफाइंड आपके पास में इस तरीके का दे रखा है। So here we have f x zero to x tan inverse x and e raised power t minus cos t upon one plus t raised power two thousand twenty three dt. Clear है? अब अपने को देखो इसमें क्वेश्चन में ये कह रहा है कि इसकी मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू की बात कर रहा है, मिनिमम की बात कर रहा है ना, तो you have to differentiate, इसको डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। तो डिफरेंशिएशन करने के बाद में अपने इसके एफ डैश एक्स की नेचर चेक कर लेते हैं। क्लियर है? तो देखो इसमें एफ डैश एक्स क्या आएगा, एफ डैश एक्स, तो this will be e raised power x tan inverse x cos of tan inverse x upon में one plus x tan inverse x whole raised power So इधर इंटू में क्या आएगा, इसका differentiation x upon one plus x square plus tan inverse x, यही रहेगा। ये आ गया आपके पास में। अब अपने पास में देखो ये गिवन है tan inverse x varies from what, minus pi by two से पाई बाई टू। तो अब अपने इसकी नेचर देख लेते हैं कैसा रहेगा अब ये ये तो when x belongs to minus pi by two से माइनस पाई बाई टू से जीरो, इसको देखो जब x क्या है माइनस पाई बाई टू से जीरो में चलता है तो इधर अपने पास में ये क्या रहेगा, नेगेटिव रहेगा। क्लियर है, ये वाला पॉजिटिव रहेगा। You know the this is positive, x is negative, x tan inverse is negative, so this is positive, this is whole is quantity is positive. ये आपके पास में नेगेटिव रहेगा उस कंडीशन में, ये नेगेटिव रहेगा। When x belongs to what, x belongs to we have closed interval zero to pi by two, तो जीरो से पाई बाई टू ले लेते हैं। यहाँ पे x belongs to zero से पाई बाई टू, अब ये आपके पास में पॉजिटिव रहेगा उस कंडीशन में, सो this भी है पॉजिटिव, तो ये आपके पास में पॉजिटिव रहेगा इधर, और इधर क्या रहेगा, ये नेगेटिव। क्लियर है, ये मैंने आपको बता दिया। तो यहां पर आपके पास में क्या आएगा, so zero, so here we have the derivative क्या आ रहा है इसका on the left side of zero, so this is negative, तो graph will be of this form. Clear है, so zero is the point of minima, x is equal to zero is the point of minima. So we have, so minimum value of function f zero वो निकालेंगे तो आपके पास में क्या आ रहा है, zero. So this will be, जो भी फंक्शन आएगा इस, इसकी वैल्यू कितनी होगी, zero. So minimum value of function is zero. So answer to this question भी है जीरो। ओके, तो नेक्स्ट तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो डिफरेंशियल इक्वेशन से है। For x belongs to let y x be the solution of differential equation. तो y is the क्या है, solution of this differential equation. तो ये आपके पास में देखो डिफरेंशियल इक्वेशन कौन सी, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है। ओके, तो यहाँ पे such that y two is equal to seven, तो यहां से देखो आपके पास में d y upon d x minus two x y upon x square minus five, so this minus two x x square minus five, इसको इस फॉर्म में लिखा डिफरेंशियल इक्वेशन का। तो इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर देखो क्या आ रहा है, integrating factor, so we have this is e raised power minus two x upon x square minus five, तो dx। तो ये आपके पास में किसके फॉर्म में आएगा, log minus log x square minus five, इस फॉर्म में आ गया। क्लियर है, तो ये अपॉन में जाएगा तो क्या आएगा, one upon x square minus five. So integrating factor भी है, the minus one को इधर ले जाएंगे तो क्या आएगा, one upon x square minus five. Okay, तो अब इसमें Solution क्या बना, y upon x square minus five minus, ये इसका मल्टीप्लाई में आएगा तो माइनस का टू एक्स, इंटीग्रेशन हो जाएगा इसका d x plus c. So we have y upon x square minus five, so this we have minus x square plus c, इस टाइप से आ गया, ये इक्वेशन बन गई। अब now x is equal to two, जब x is equal to two डालोगे तो y की वैल्यू देखो आपके पास में सेवन है, तो सेवन this to minus का हो गया और इधर आपके पास में माइनस का फोर प्लस सी, तो c किसके इक्वल आ रहा है, माइनस थ्री के बराबर आ रहा है, c minus three के बराबर। तो फंक्शन के y किसके बराबर आ गया आपके पास, तो इधर आपके पास है minus x square plus three and x square minus five. Okay, इस फॉर्म में आ गया। अब इसके देखो आपके पास में रूट्स क्या आ गए, इसके रूट्स अगर अपने इसको लेट करते हैं तो देखो आपके पास में एक्स स्क्वायर को मैंने टी लेट कर लिया, एक्स स्क्वायर को टी लेट कर लिया, तो y is equal to भी है तो माइनस टी प्लस थ्री और t minus five. तो ये इसके रूट्स क्या क्या हो गए आपके पास में, देखो इसके roots, so t is equal to minus three and five, तो डाउनवर्ड आएगा, इसकी शेप किधर होगी, downward, minus three five. Okay, अब इसकी मिनिमम वैल्यू आपके पास में कहां पर होगी, at t is equal to one पे और x square is equal to one पे, क्लियर है। तो sorry at x is equal to x square is equal to one it will have the maximum value. Maximum value तो पूछिए आपको, मिनिमम नहीं मैक्सिमम पूछिए। तो देखो इसमें पूछा क्या है, तो maximum value of the y x यानी एफ एक्स की मैक्सिमम वैल्यू, तो आपके पास में x x square is equal to one पे इसकी मैक्सिमम वैल्यू आएगी, तो x square is equal to यानी आपके पास में किस फॉर्म में है ये f x, here भी है minus x square plus three and x square minus five. तो इसमें इसकी वैल्यू डालो f one, so this we have minus कितना हुआ sixteen. So answer to this question we have sixteen. तो आंसर क्या हुआ इसका सिक्सटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, let x be the set of all five digits numbers formed using the these seven digits. तो सेवन डिजिट्स है। फॉर एग्जाम्पल इसने फिर बोला हुआ है कि आपके पास में ये एक फाइव डिजिट नंबर है, so is in x while ये नंबर क्या आपके पास में, ये कितने डिजिट्स का हो गया, फोर डिजिट का नंबर हो गया, क्लियर है। एंड are not in, तो ये आपके पास में देखो इसमें लीस्ट नंबर, इसमें देखो लीस्ट तो नहीं बनेगा ये, मतलब ये आपके पास में this is not a five digit number है, ये इंक्लूडेड नहीं है। एंड इधर आपके पास में ये फोर, ये जो मैक्सिमम जो नंबर है लास्ट का जो, वो भी इसमें नहीं है, are not in X. Suppose that the each element of X has an equal chance of being chosen. तो जितने भी उसमें नंबर होंगे वो five digit numbers, they all are having the equal chance of being selected. Clear है? Let P be the conditional probability that an element selected at random is multiple of twenty. अब आपके पास में P be the क्या है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी किसकी, the selected number is a multiple of twenty given that the it is multiple of five. तो पहले अपने पास में which event has already occurred, तो कौन सी इवेंट पहले हो गई, so that selected number is the multiple of five. तो अपने को पहले वो नंबर देखने हैं कि भी कितने नंबर्स ऐसे हैं कि which are multiple of five. फिर अपने वो देखेंगे कि the number which is divisible by twenty, clear है, वो उसमें भी होंगे ना आपके पास में, so which are divisible by the twenty, किसमें, फाइव वाले में। तो अपने को यानी अपने को वो देखना है कि the numbers which are not divisible by, ऐसे उसमें कुछ ऐसे नंबर्स होंगे which are divisible by five, उनमें से कुछ ऐसे नंबर होंगे which are not divisible by twenty, यानी वो कौन से नंबर होंगे जो ट्वेंटी से डिविजिबल नहीं होंगे, तो वो आपके पास में the numbers which are not divisible by four, वो अपने देख लेंगे वो कौन से डिविजिबल नहीं है। क्लियर है? तो वहां से आपको फेवरेबल केसेस मिल जाएंगे, the numbers which are divisible by twenty. तो अपने पहले क्या करेंगे, वो नंबर्स फाइंड आउट करते हैं which are divisible by five या और which are multiple of five. Clear है? तो देखो इसमें कौन कौन से नंबर बनेंगे, और that number must be of the five digit, तो फाइव डिजिट का होना चाहिए वो नंबर। तो देखो, तो आपको पता है the number which is divisible by five must ends with zero, तो जीरो उसके एंड में होना चाहिए। क्लियर है? तो अब अपने पास में देखो, तो पहले मैं क्या ट्रिपल टू ले लेता हूं यहाँ पे, so here one, so how many numbers will be there, four. Clear है? तो ये फोर नंबर्स बनेंगे ऐसे। अब इसमें क्या करते हैं अपने टू टू, इधर मैं एक फोर को डाल देता हूं, इधर जीरो, तो ये अपने पास में कितने आ गए यहाँ पे, factorial four upon factorial two that is twelve, इस टाइप से आएंगे। अब इसमें क्या करते हैं अपने two four four one zero, ये कितने हुए फिर आपके पास में factorial four upon factorial two twelve. Clear है? अब इसमें अपने क्या करते हैं two two four four zero, ऐसे हो गए। ये कितने नंबर्स हुए ऐसे, factorial four factorial two factorial two, this are six. Clear है?
अच्छा, अब देखो इसमें कुछ ऐसे भी बनेंगे आपके पास में जिसमें फोर टू आ जाए, यानी आपके पास में थ्री टू आ जाए और एक फोर आ जाए, एक ऐसा नंबर रह गया जिसमें थ्री टू आ जाए और एक फोर। क्लियर है? तो अब अपने पास में ये कितने four, factorial four upon factorial three, these are four. तो ये अपने पास में those these are the total numbers of five digits which are divisible by five और मल्टीपल ऑफ फाइव। क्लियर है? तो आपके पास में तो ये आपके पास में थर्टी एट हुए। अब इन थर्टी एट में कुछ नंबर ऐसे हैं which are not divisible by twenty. Clear है? तो वो अपने इसमें से एक्सक्लूड कर देते हैं। तो कौन से नंबर ऐसे हैं which are not divisible by twenty? अपने इसमें से कुछ ऐसे नंबर्स हैं which are not divisible by four, तो जो फोर से डिविजिबल नहीं होंगे यानी which are not the multiple of four, तो उनको अपने एक्सक्लूड कर देंगे। तो you will get a numbers, total numbers which are divisible by twenty, ये रहेगा। तो देखो वो वो कितने नंबर है आपके पास में which are divisible by, which are multiple of four. तो आपको पता है which are not multiple of four, जो चार के मल्टीपल नहीं है। ठीक है, तो लास्ट में आपके पास में वन जीरो आएगा, क्योंकि टू जीरो फोर जीरो तो अपने रख नहीं सकते, क्योंकि that will be the that number will be divisible by four. ठीक है, that will be multiple of four. अब अपने पास में यहाँ पे क्या आएगा, तीन डिजिट ये रह गए। तो यहाँ पे अपने पास क्या, पहले तो टू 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 डाला तो ये कितना हो गया वन, इधर से वन आएगा, फिर two two four one zero, तो यहां से अपने पास में कितने नंबर बन गए ये, तो ये बनेंगे थ्री। क्लियर है? फिर अपने पास में two four four one zero इस टाइप से रहेगा, तो ये कितने हो गए आपके पास में थ्री। क्लियर है? और पॉसिबल नंबर्स क्या होंगे फिर आपके पास में, और पॉसिबिलिटी नहीं है। तो there are this seven numbers of five digits in this number, मतलब in these total numbers thirty eight में, ठीक है, which are not divisible by four और not multiple of four, which are not divisible by four. Clear है? तो वो अपने को इसमें से सब, मतलब वो क्या है, कहने का मतलब है जो चार के मल्टीपल नहीं होंगे, which are not divisible by twenty. Clear है? तो आपके पास में सेवन नंबर इसमें ऐसे हैं which are not divisible by twenty. तो उसके लिए आपके पास में ट्वेंटी वाले के लिए कितने फेवरेबल केसेस बने आपके पास में, so how many, N twenty, तो आपके पास में thirty eight minus seven that is thirty one. Clear है? तो एन फाइव का कितना आपके पास में, that is thirty eight. तो अब इसमें देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, तो उसकी probability, then it is multiplied, then the probability is given by P. So probability is that the selected number P is multiple of twenty and it is given that the that number is multiple of five. तो probability क्या बनी आपके पास में, that will be here we have n twenty upon, दोनों का इंटरसेक्शन आ गया ना आपके पास में n five, so that we have here we have thirty seven, thirty seven upon thirty eight, ठीक है। सो वो आपके पास में एन थर्टी वन, सॉरी ये बना आपके पास में thirty one, sorry thirty one, clear है। सो पूछा क्या आपको thirty eight P, thirty eight P पूछा है, तो thirty eight P will be here, thirty eight P will be equal to thirty one. So answer to this question भी है thirty one. Okay, next question. अब इसमें देखो, let A one, A two, A three, A eight be the vertices of the regular regular octagon that lie on a circle of radius two. तो किस सर्कल पे लाई कर रहे हैं, radius that lie on the circle of radius two. Let P be a point, कोई P भी एक क्या पॉइंट है on the circle, and let P A I denote the distance between the points P and A I for I is equal to one two up to eight. P varies, P vary करता है, ठीक है, over the circle. Then maximum value of the product, इसकी मैक्सिमम वैल्यू पूछी है इसकी प्रोडक्ट की, तो प्रोडक्ट का मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी। अगर इस क्वेश्चन को आपने थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्म में मतलब बनाए तो थोड़ा सा इजी रहेगा, उसमें आपको क्या जल्दी से ये पॉइंट्स पता लग जाएंगे, मतलब P A one, P A two, P three, ये अपने क्या जल्दी से वहां से फाइंड आउट कर लेंगे। तो देखो अपने क्या है, सर्कल क्या है, हैविंग the radius to. अपने ए वन को क्या लेट कर लेते हैं, that lies on the x axis, इसके कोऑर्डिनेट क्या टू जीरो, इस तरीके से है। देखो ये ए वन लिया, इसके कोऑर्डिनेट टू कोमा जीरो, इधर आपके पास में ए टू, कॉम्प्लेक्स फॉर्म में लूंगा मैं, ठीक है। A two will be equal to, here we have two e raised power iota pi by four, ये A three, A three will be equal to E two e raised power iota pi by two, इस फॉर्म में आएगा। ये एंगल कितना है, पाई बाई फोर है, तो सेंटर उसका मैंने क्या लेट कर लिया सर्कल का, that is the origin, let कर लिया, ठीक है। अब इधर आपके पास में ये ए फोर, ए फोर भी है two e raised power iota three pi by four, और ये आपके पास में two e raised power iota pi, so this is A five. A six, A six भी है two e raised power iota five pi by four, और इधर ए सेवन क्या हो गया आपके पास में e raised power iota three pi by four, three pi by two sorry two, और इधर आपके पास में ये कितना बना A eight e raised power two e raised power iota seven pi by four. इस तरीके से मैंने सारे वर्टिसेस क्या है ये किसके फॉर्म में लिख दिए, कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्म में लिख दिए। ओके, अब यहाँ पे आपने कोई पी नंबर ले लेते हैं, पी कोई एक एनी पॉइंट है लाइज ऑन this circle, उसका अपने क्या बनेगा e raised power iota theta, इस तरीके से, ठीक है। अब अपने पास में देखो P A one, P A one will be equal to, वो किसके इक्वल आएगा आपके पास में two minus two e raised power iota theta, इस फॉर्म में आ गया, क्लियर है। अब इसमें देखो अगर अपने इसको थोड़ा सा सॉल्व करें तो इसमें क्या आ रहा है आपके पास में two common one minus cos theta minus iota sine theta, इस फॉर्म में आ रहा है। तो इसको two sine square theta by two, two sine square theta by two and minus two iota sine theta by two cos theta by two, इस फॉर्म में लिख दिया। तो यहां से two sine theta by two common आ रहा है, तो ये कितना आया आपके पास में four sine theta by two, इस फॉर्म में आ रहा है। तो सिमिलरली आपके पास में पी ए टू, मैं अब एक पैटर्न बनाऊंगा, उसमें एक पैटर्न से फटाफट अपने जल्दी से सारे लिख देंगे। तो पी ए टू आपके पास में क्या आएगा देखो, सो यहाँ पे P A two, so we have distance between the point P and A two, so that will be e raised power iota theta. देखो यहाँ पे two common e raised power iota theta minus e raised power iota pi by four, ऐसा हो गया। तो अब इसमें से देखो आपके क्या करोगे, e raised power iota pi by four को मैं कॉमन निकाल लेता हूं। देखो यहां से e raised power iota pi by four को कॉमन निकाला, इधर क्या आ गया e raised power iota theta minus pi by four, okay minus one, ये तो वन हो गया। अब इसको फिर उसी फॉर्म में लिखेंगे, देखो तो इसको उसी फॉर्म में लिखेंगे तो आपके पास में यहाँ पे पी ए टू क्या मिलेगा आपको, वन माइनस वही उसी फॉर्म में लिखूंगा मैं, तो ये इसका एंगल का हाफ हो जाएगा, तो आपके पास में क्या आ जाएगा four sine pi by eight minus theta by two, इस फॉर्म में आ जाएगा। तो देखो मैं यहां से सीधा क्या है पैटर्न लिखूंगा, यहाँ पे देखो पी ए टू लिखा तो pi by eight minus theta by two, तो यहाँ पे आपके पास में इसका आर्ग्यूमेंट कितना पाई बाई फोर, उसका हाफ हो गया। तो सिमिलरली पी ए थ्री क्या आएगा आपके पास में पी ए थ्री, तो देखो तो P A three P A three that will be, so P A three will be equal to, we have four sine, so that will be pi by four minus theta by two, इस फॉर्म में आएगा। क्लियर है? तो again P A four, four sine three pi by four, three pi by eight, इसका three pi by eight, three pi by eight minus theta by two. तो सिमिलरली पी ए फाइव, तो four sine pi by two minus theta by two, and P A six, so this we have five sine, sorry four, यहाँ पे फोर, तो देखो इधर मैंने क्या लिखा है P A five, P A five that is four sine A pi by two minus A by minus theta by two, and P A six that will be four sine, तो पी ए सिक्स ही है ना, इसका क्या बना फिर आपके पास है five pi by eight minus theta by two. P A seven, P A seven, this is P A six, P A seven, so this is four sine three pi by four minus theta by two, इस फॉर्म में आ रहा है, ठीक है। So P eight, P A eight, so this we have four sine, four sine seven pi by eight minus theta by two, इस फॉर्म में आ गया। क्लियर है? तो पी ए वन लिख लेते हैं यहाँ पे। पी ए वन क्या है आपके पास है, P A one we have that is sine theta by two, and P A two you have P A two, ये था ना, इसको लिखा मैंने four sine, four sine pi by eight minus theta by two, इस फॉर्म में आ गया। क्लियर है? तो ये मैंने सारे क्या है P A one, P A two, P A three, P A four, P A five, P A six, ये सारे निकाल दिए, पी ए सेवन। तो अब अपने को इसका क्या कह रहा है, इनके प्रोडक्ट की बात कर रहा है। क्लियर है? So what is the maximum value of P A one, P A two, देखो वो देखते हैं अपने किस तरीके से आ रहा है, इधर देखें। अब मैं इनका जब प्रोडक्ट करूंगा, यहाँ पे इनका जब प्रोडक्ट करेंगे तो आपके पास में क्या आ रहा है, P A one, P A two, इस तरीके से, तो लास्ट में पी ए एट। ओके, तो ये किसके बराबर आ गया आपके पास है फोर रेस्ट पावर एट, तो sine theta by two, sine pi by four minus theta by two, तो sine three pi by eight minus theta by two, sine pi by two minus theta by two, sine five pi by eight minus theta by two, sine three pi by four minus theta by two and P eight, sorry P eight कितना आ रहा है वो आपके पास में sine seven pi by eight minus theta by two, इस फॉर्म में आ गया। ठीक है, अब अपने पास में देखो ये है ना, ये जो पहले यहाँ पे तीन चार है, ये एक मिनट इधर इसमें कुछ छूट गया तो P A two P A two रह गया इसमें, पी ए टू इसमें लिखना है तो कितना है, तो sine pi by eight minus theta by two इस फॉर्म में आ रहा है। ठीक है, अब ये जो पहले जो चार है ना, ये जो लास्ट वाले चार है इनको कोस में बदलेंगे। देखो ये किसमें किसके बराबर आ गया, कोस थीटा बाई टू, तो ये कोस थीटा बाई टू, तो इधर क्या आएगा four raised power eight cos sine theta by two cos theta by two. ठीक है, ऐसा लिख दिया। तो सिमिलरली आपके पास में इसको देखो फाइव पाई बाई एट को क्या लिखोगे, pi by two plus pi by eight, तो कोस में बदल गया। तो ये आपके पास में इधर वाला साइन पाई बाई एट है ना, साइन पाई बाई एट वो किसमें बदला, देखो pi by two plus pi by pi by eight minus theta by two, तो that is cos. तो ये आपके पास में sine pi by eight minus theta by two and cos cos pi by cos pi by eight minus theta by two इस फॉर्म में आ गया। तो सिमिलरली इधर क्या आ गया आपके पास में sine three pi by eight minus theta by two. ठीक है, अच्छा कॉस पाई बाई टू तो अरे क्या है पाई बाई फोर ले लो इसका, चलो कोई बात नहीं, cos three pi by eight minus theta by two इस फॉर्म में आ गया। एक ये वाला रह गया पाई बाई फोर वाला, इसको क्या लिखोगे आप, sine pi by four minus theta by two cos pi by four minus theta by two इस फॉर्म में आ गया। तो सब में हमारे पास में sine A cos A, two sine A cos A का फार्मूला लगाएंगे अब यहाँ पे। तो अपने पास में ये कितने यहाँ पे ग्रुप्स है आपके पास में चार है, तो मैं टू रेस्ट पावर फोर से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देता हूं। देखो इसमें तो टू रेस्ट पावर फोर से मल्टीप्लाई, ये फोर रेस्ट पावर एट, तो इधर क्या बनेगा आपके पास में two sine theta by two cos theta by two. ठीक है, इधर two sine pi by eight minus theta by two cos pi by eight minus theta by two इस फॉर्म में आ गया। इधर टू साइन एक pi by four minus theta by two cos pi by four minus theta by two, और इधर आपके पास में एक बच गया आपके पास में कॉस क्या है, ये फाइव पाई बाई एट है ना, इधर ये three pi by eight sorry, इधर कॉस ये sine three pi by eight minus theta by two और कॉस टू लिख दें इसमें, ठीक है। देखो two sine three pi by eight minus theta by two और cos three pi by eight minus theta by two, ये आ गया इस फॉर्म में, ठीक है। अब देखो यहाँ पे साइन थीटा बन गया, नीचे अपॉन में क्या है आपके पास में टू रेस्ट पावर फोर, तो इधर फोर रेस्ट पावर एट ये साइन थीटा, इसका ट्वाइस हो जाएगा, क्या आएगा sine pi by four minus theta, okay. इधर आपके पास में इधर क्या बनेगा इसका twice sine pi by two minus theta, बोलो उसका sine three pi by four minus theta, इस फॉर्म में आ गया, ठीक है। अब अपने पास में ये चार ग्रुप, फिर इसको अपने कॉस थीटा में बदल दिया, फिर नीचे क्या चल रहा है आपके पास टू रेस्ट पावर फोर। तो ये देखो ये क्वेश्चन लेंथी जरूर है, थोड़ा सा कैलकुलेशन है, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, तो लेवल इसका अच्छा है। इधर देखें फोर रेस्ट पावर एट, अब इसमें ये किसमें बदल गया साइन थीटा कोस थीटा, इसको अपने क्या लिख सकते हो pi by two plus pi by four, तो इसको कॉस में चेंज कर लेंगे तो कॉस किस में बन जाएगा cos pi by four minus theta, इधर क्या आएगा sine pi by four minus theta, इसको लिख दोगे cos pi by four minus theta, again multiplying by this by two, so we have two raised power six, two raised power six आ गया। तो ये क्या बन गया आपके पास से four raised power eight sine two theta, और ये इधर बनेगा आपके पास में sine pi by two minus two theta, so two raised power six नीचे अपॉन में, तो ये cos two theta बन गया। तो यहाँ पे four raised power eight and two sine two theta and cos two theta upon में क्या आ गया two raised power seven, sorry इधर अपने पास में ये चल रहा था टू रेस्ट पावर फोर, यहाँ पे सिक्स हो गया सेवन, क्लियर है। तो ये इधर क्या बन गया sine two theta, four raised power eight and sine four theta, two upon में टू रेस्ट पावर सेवन, बोलो क्लियर है ये। अब अपने पास में टू रेस्ट पावर सिक्सटीन हो गया, sixteen upon two raised power seven, maximum value कब होगी इसकी, प्रोडक्ट की मैक्सिमम वैल्यू कब होगी when sine four theta is equal to one, तो साइन फोर थीटा को वन रख देंगे। So here we have this is two raised power nine and two raised power nine is nothing, this is we have five hundred twelve. So answer to this question is five hundred twelve. So that is the maximum value of that product. Okay, next question.
Twelfth question देखो, इसमें ये मैट्रिक्स से रिलेटेड है, तो कहता है आर क्या है, एक सेट है which consist of the matrices, उसके elements of each matrix are A B C D which are taken from the these eight elements. A B C D जो की जो वैल्यूज है इन आठ एलिमेंट्स में से है। तो इस आर में नंबर ऑफ मैट्रिसेस कितनी बनेगी आपके पास में, टोटल मैट्रिसेस कितनी बनेगी आपके पास में, total number of matrices eight raised power four, इतनी मैट्रिसेस बनेंगी। अब इसमें कुछ ऐसी मैट्रिसेस होंगी which are not invertible. अब कौन सी मैट्रिसेस इन्वर्टिबल नहीं होगी, जिनकी डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो होगी। तो आपके पास में डिटर्मिनेंट वैल्यू are की देखो क्या आ रही है आपके पास में, minus five five A D minus B C, ये इसकी डिटर्मिनेंट वैल्यू आपके पास में ये आ रही है। मैंने एक मैट्रिक्स are ले लिया, ठीक है, तो उसकी डिटर्मिनेंट वैल्यू ये आ रही है। अब ये जीरो कहाँ कहाँ पे पॉसिबल हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है वो अपने देखते हैं। केस फर्स्ट इसमें क्या बनेगा, देखो case first A D minus B C equal to zero. तो यहाँ पे ये देखो पहले अपने इस तरीके से देखते हैं, A D is equal to zero, A D is equal to zero, A is equal to zero, D not equal to zero, ऐसा होगा। तो सेवन बेस है, A not equal to zero, D is equal to zero, seven base है, A is equal to zero, D is equal to zero, one base है। तो सेम केसेस इसमें रहेंगे आपके पास में, B C is equal to zero, ठीक है। तो फिफ्टीन बेस से ये हो गया, ठीक है। ए और डी की वैल्यूज आपने फिफ्टीन बेस से अपने रख सकते हैं, so that their product is zero. तो सिमिलरली फिफ्टीन बेस से ये, तो यहाँ पे कितनी मैट्रिसेस ऐसी बनी, fifteen into fifteen that is two two five. Total आपके पास में दो सौ पच्चीस मैट्रिसेस ऐसी आ गई जिनकी डिटर्मिनेंट वैल्यू क्या होगी, जीरो। उस केस में इन देखो एडी में दोनों में से कोई एक जीरो होगा, इसमें बीसी में से दोनों में से कोई एक जीरो होगा या दोनों जीरो हो जाए। क्लियर है। अब सेकंड केस ये बनता है, देखो आपके पास में case second, A D minus B C equal to zero आ जाए। अब इसमें एक तो ये बन गया कि चारों ए आपके पास में इक्वल आ जाए, ए बी सी डी क्या है इक्वल हो जाए। क्लियर है। तो उस केस में आपके पास में सेवन बेस से हो सकता है, बट इसमें ए बी सी डी कोई भी इसमें जीरो नहीं लेना आपके पास में। यहाँ पे A not equal to zero, B not equal to zero, C not equal to zero, D not equal to zero, none of them is equal to zero. तो सेवन बेस से हो गया यहाँ पे। अब अपने पास में यहाँ पे देखो A D not equal to zero but B C not equal to zero, तो उनका डिफरेंस कितना आ रहा है आपके पास में, जीरो के इक्वल आ रहा है, ठीक है। ए और डी आपके पास में देखो not equal, so they are not equal and B not equal to C, ऐसा है। तो कोई भी इसमें बराबर नहीं है आपस में। तो उस केसेस में देखो आपके पास में फोर ए डी के लिए आपके पास में in how many ways you can select, तो सेवन सी टू, तो सेवन सी टू दो तरीके से आप सेलेक्ट कर सकते हो। अब वही एलिमेंट इसमें रख सकते हो आप, बी और सी और ए डी वो आपस में बराबर हो सकते हैं। तो इधर देखो अपने पास में यहाँ से टू वे से इसको अरेंज कर सकते हो, वही इधर रखना पड़ेंगे आपको, टू वे से अरेंज करने पड़ेंगे। क्लियर है? तो उसमें आपके पास में A D minus B C क्या होगा, इक्वल टू जीरो होगा। तो एलिमेंट तो वही लेने हैं, ठीक है ना। तो आपके पास में seven C two this is eighty four, eighty four, इसमें टोटल मैट्रिक्स कितनी बनी, नाइनटी वन, ठीक है। तो कितनी ऐसी मैट्रिक्स बनी जिनकी डिटरमिनेंट वैल्यू आपके पास में जीरो आ रही है, so that we have three hundred sixteen. इनका सबका टोटल करोगे तो how many total number of matrices which are invertible, so that will be eight raise to four minus three hundred sixteen. तो अगर इसको अपने सॉल्व मतलब सिंप्लीफाई करते हैं तो this will give the thirty seven eight zero. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इसमें देखो, let C one be the circle of radius one with centre at the origin and C two be the circle of radius r with center at the point A four comma one, where one r varies from what one to three. Two distinct common tangents P Q and S T of C one and C two are drawn. The point, tangent P Q touches the C one at P and C two at Q. The tangent S T, the tangent S T है वो touches the C one at S and C two at T. The midpoints of midpoints of the line segments P Q, P Q and S T are joined to form a line which meets the x-axis at point B. So A B is equal to we have root five. So then value of r square. तो r square की वैल्यू बतानी है। तो देखो क्वेश्चन में क्या है आपके पास में, ये सर्कल C one है, क्लियर है। सो there is a, इसका सेंटर क्या आपके पास में ओरिजिन है, इसका रेडियस कितना है, इसका रेडियस आपके पास में वन है। There is another circle whose center भी have the four comma one, तो फोर कॉमा वन है, ये जीरो फोर कॉमा वन इधर आएगा आपके पास में फोर कॉमा वन, और उसका रेडियस आपके पास में varies from one to three, इस तरीके से ये क्लियर है। And this is C one and this is C two, ठीक है। अब इसमें आपको क्या कहा है, so the two distinct common tangents P Q and S T, तो एक पी क्यू टेंजेंट आ गया आपके पास में इधर, ये the tangent touches the C one at P and C two at Q. The tangent S T touches the C one at S and C two at T. इसमें इसमें क्या आएगा आपके पास में इधर ये, तो S one को C one को कहां पे टच कर रहा है, S पे, और इसको कहां पे, T पे टच कर रहा है। क्लियर है। अब वो क्वेश्चन में mid points of the line segment joining the P Q, इसका मिड पॉइंट इसको सपोज करो M है, और इसका मिड पॉइंट क्या है, L है।
Mid point of the line segments P Q and S T are joined to form a line which meets the x axis at point B. तो ये x axis को किस पॉइंट पे मीट कर रही है, ये B point पे, ठीक है। अब A B आपके पास में किसके इक्वल है, A B. So we have the root five. So what is the A? A is the center of this circle. ये इसका जो सेंटर है आपके पास में फोर कॉमा वन, ठीक है। इसका आपके पास में जो डिस्टेंस है that is we have root five. तो अपने को आर स्क्वायर निकालना है, ठीक है। You have to find out r square. तो इस सर्कल का रेडियस है जो आपके पास में कहां से कहां तक वेरी कर रहा है, varies from one to three. तो अपने पहले क्या है, दोनों सर्कल का इक्वेशन लिख लेते हैं। ये क्या है, this line will act as a line, इस पे जो पॉइंट है which is equidistance from, this is the mid point of that, so equidistance from the point of contact of this tangent, ये भी equidistance from the point of contact of the this tangent to both the circles. ये ये पॉइंट एम क्या है, इन दोनों पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से बराबर डिस्टेंस पे होगा। अब इनके मिड पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली line that will be radical axis. तो क्या बनेगा, ये रेडिकल एक्सिस बन गया। तो अपने क्या रेडिकल एक्सिस का इक्वेशन निकाल लेते हैं, उसका फिर y is equal to zero रखोगे, so that will give the point B, point B मिलेगा आपको। तो देखो कैसे, तो इस सर्कल का इक्वेशन क्या है, सी वन का x square plus y square is equal to one. C two का इक्वेशन क्या आ गया आपके पास में, x minus one whole square plus y minus four whole square. तो उल्टा है, ये x minus four है, sorry x minus four y minus one and this is r square, ऐसा हो गया। अब इसको देखो x square plus y square minus eight x minus two y and this we have eight plus one nine nine minus r square equal to zero, ये आएगा। अब देखो इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, इधर माइनस वन आएगा ना, तो तो radical axis radical axis this is C two, C one minus C two equal to zero. तो क्या आ रहा है, eight x plus two y and minus one minus ten and plus r square equal to zero, ये फॉर्म में आ गया। अब इसमें देखो आप क्या करोगे, यहाँ पे y is equal to zero रख दो, y is equal to zero, तो we have here x is equal to r square ten minus r square, ऐसा आ गया अपॉन एट। तो अब अपने b के कोऑर्डिनेट क्या आ गए, ten minus r square upon eight and comma zero. So what is a, a भी है फोर कॉमा वन। और now what is the distance, इनके बीच का डिस्टेंस कितना आपके पास में, a b we have equal to a b is equal to root five. तो ये यहाँ पे अपने डिस्टेंस फार्मूला लगाएंगे तो क्या बनेगा आपके पास में, ये यहाँ पे this is ten, इधर सिक्सटीन, सिक्सटीन यहाँ पे वन, इस एक मिनट इधर इधर आपके पास से फोर था ना ये, तो वन इधर सिक्सटीन, ये सेवनटीन आएगा, सेवनटीन तो एटीन बन गया, ये कितना हुआ माइनस का एटीन, क्लियर है। तो ये एटीन माइनस are square, ठीक है। अब अपने पास में देखो ये डिस्टेंस कितना रहेगा आपके पास में, इधर सेवनटीन और ये माइनस का वन, ठीक है, तो एटीन माइनस, तो इधर ये डिस्टेंस कितना आ रहा है आपके पास में eighteen minus r square, eight minus four whole square and plus one root five, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई किया थर्टी टू, तो that is minus fourteen minus r square upon eight, ठीक है, स्क्वायर अंडरूट में इधर आपके पास में this is one root five, squaring करोगे तो फोर आ जाएगा, ठीक है। तो जैसे इसको आपने क्या किया, अंडरूट में आर स्क्वायर प्लस फोर्टीन ऐसा आया, ठीक है, अपॉन एट स्क्वायर, इधर स्क्वायरिंग करा ना, स्क्वायरिंग करा तो इसमें आपके पास में प्लस का वन है, इधर प्लस का वन, तो इसका स्क्वायरिंग किया इधर फाइव आ जाएगा, तो इधर क्या हो जाएगा आपके पास में आर स्क्वायर प्लस फोर्टीन, ठीक है, upon eight plus one five, इधर फोर हो जाएगा, तो इधर क्या आएगा r square plus fourteen upon eight, this will be here square and four, ये आपके पास में प्लस का टू आ जाएगा, तो sixteen r square plus fourteen upon eight, this will be have two, तो कितना आ रहा है r square is equal to two आ रहा है। तो answer to this question भी है r square is equal to two. Okay, next question, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो आपके पास में पैराग्राफ से सेक्शन फोर जो आपके पास में कंटेन्स the two paragraph, दो पैराग्राफ है। इस बार क्या है, इसमें आई I T ने जो पेपर में सेट किया है तो पैराग्राफ में क्या इंटीजर टाइप बना दिया, तो इस बार पैटर्न चेंज किया है। तो देखो क्वेश्चन क्या है आपके पास में, the consider an obtuse angle triangle A B C in which the difference between the largest and smallest angle is pi by two and whose sides are in arithmetic progression, जिसकी साइड्स किसमें है, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में है। तो क्वेश्चन में ये क्या कह रहा है, the triangle क्या आपके पास में ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल है, in which the difference between the largest and smallest angle is pi by two, pi by two है, और उसके साइड्स किसमें आपके पास में अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में है। Suppose that the vertices of the triangle lie on a circle of radius one, तो जो ट्रायंगल के जो वर्टिसेस है वो एक सर्कल पे लाई कर रहे हैं जिसका रेडियस कितना है आपके पास में वन है। तो देखो कैसे करोगे अब इसमें, इसको क्वेश्चन को कैसे करें, तो देखो इस टाइप से अपने क्या ट्रायंगल लेट कर लेते हैं। तो जैसे देखो तो आंसर इसके यहाँ पे लिखे हुए हैं, चलो वो देखते हैं, अपने सॉल्यूशन निकालते हैं इसमें, देखो कैसे। ऑब्ट्यूस एंगल ट्रायंगल है, क्लियर है। तो इसमें मैं सबसे स्मॉलेस्ट एंगल ये लेट कर लेता हूं, क्लियर है। अच्छा, अब इसमें क्या कह रहा है, the angle, the difference difference between the smallest and largest angle is pi by two. तो ये एंगल अपने क्या लार्जेस्ट होगा, क्योंकि this side is largest one, so this is pi by two plus theta, clear है। अब ये एंगल आपके पास में क्या बन गया, pi by two minus two theta, इस फॉर्म में, इसको ए बी सी, तो ये साइड अपने पास में स्मॉलेस्ट हो गई, तो ये माइनस ए माइनस डी हो गई इधर, ठीक है। तो ये साइड अपने पास में a minus d and this is a, this is a plus d, this is largest one. अब इसमें अपने साइन फार्मूला लगाते हैं ना, तो साइन फार्मूला लगाएंगे तो देखो क्या आता है आपके पास में। तो साइन फार्मूला जब लगाएंगे तो क्या बना आपके पास में, a upon we have sine pi by two minus two theta and a plus d upon sine pi by two plus theta and a minus d upon sine theta, इस फॉर्म में आ गया। And now this is equal to what, two r होता है, ये किसके इक्वल होता है, टू are. तो टू are, तो radius of the circum circle भी है, this is one, तो ये टू के इक्वल रख दिया, ठीक है। अब आपके पास में ये किसके बराबर आ गया, कोस टू थीटा, और इधर a plus d, here we have cos theta, और a minus D इस भी है साइन थीटा। अब रेशियो की प्रॉपर्टीज होती है, इन दोनों का सम कर देते हैं। रेशियो की प्रॉपर्टी क्या आएगी आपके पास में, इसमें देखो a upon cos two theta, इधर क्या आ गया आपके पास में two a upon sine theta plus cos theta, ठीक है। तो इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे, ए से ए कैंसिल हो जाएगा, इसका क्या बना आपके पास में cos square theta minus sine square theta. तो cos theta minus sine theta देखो यहां से बचेगा, तो cos theta minus sine theta आपके पास में वन अपॉइंट टू आएगा। इसको टेन में कन्वर्ट कर लें, टेन में कन्वर्ट करोगे तो देखो आपके पास में one minus tan square theta by two and two tan theta by two, ऐसे ही आएगा। इधर आपके पास में ये टू से मल्टीप्लाई करोगे तो इधर आपके पास में ये one plus tan square theta by two इस फॉर्म में आ गया। तो इसको जब आप सिंप्लीफाई करोगे तो देखो आपके पास में four tan square theta by two, four square tan square theta by plus four tan theta by two, ठीक है, और माइनस वन इस फॉर्म में आ गया। जब इसको अपने सॉल्व किया तो यहां से minus two tan square theta by two, तो ये प्लस का इधर थ्री बनेगा, थ्री ना, थ्री ये। तो इसको जब अपने टेन थीटा बाई टू को इसमें जब सॉल्व करेंगे तो आपके पास में क्या आ रहा है, tan theta by two, so we have root seven minus two upon three, इस फॉर्म में आएगा tan theta by two. Clear है। अब टेन थीटा बाई टू से आप किसकी वैल्यू निकाल सकते हो, कोस थीटा और साइन थीटा की। तो cos theta you can find out by one minus tan square theta by two upon one plus tan square theta by two. तो ये आपके पास में क्या आएगा, root seven minus one upon four and sine theta will be equal to root seven plus one upon four, इस फॉर्म में आ जाएगा। तो कोस थीटा कोस थीटा और साइन थीटा की वैल्यू हमें पता लग गई। तो यहां से देखो अब अपने पास में यहां से तो कोस थीटा साइन थीटा ये ए प्लस डी किसके बराबर है आपके पास में, a plus d. So we have this is two cos theta, a minus d, we have two sine theta. तो यहां से जब आप इसमें टू ए ऐड करोगे तो क्या आ रहा है आपके पास में, sine theta plus cos theta, जब ऐड करोगे तो दोनों को तो क्या आएगा आपके पास में two root seven upon four. So four से फोर कैंसिल हो जाएगा, a is equal to root seven upon two आ रहा है। तो सिमिलरली अपने क्या डी की वैल्यू निकालने के जब सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपके पास में क्या आएगा टू डी। तो इधर क्या आएगा आपके पास में two cos theta minus sine theta, जब सब्ट्रैक्ट करोगे तो रूट सेवन कैंसिल हो जाएगा आपके पास में cos theta minus sine theta. तो तो किस फॉर्म में आ रहा है ये आपके पास में माइनस का, तो माइनस का वन अपॉइंट टू, तो इधर से माइनस का टू, तो d is equal to we have here minus one upon two. ये अपने पास में किसकी वैल्यू आ गई, ए और डी की वैल्यू आ गई। क्लियर है। तो यहां से डी की वैल्यू आपके पास में माइनस वन अपॉइंट टू। तो यहां से एक्चुअल में थोड़ा सा देखो इसमें कैलकुलेशन में यहाँ पे क्या कोस थीटा की वैल्यू जब निकालोगे ये प्लस की आएगी, ये माइनस की आएगी, ये साइन थीटा, ठीक है। तो ए की वैल्यू यही रहेगी, तो यहां से डी की वैल्यू वन अपॉइंट टू आ जाएगी, डी की वैल्यू वन अपॉइंट टू। तो साइन थीटा कितना आता है, तो root seven minus one upon four ये, तो इसको जब अपने तो डी की वैल्यू वन अपॉइंट टू, तो ए और डी की वैल्यू पता लग गई हमें। तो what is the area, अब इसमें आपके पास में क्या आएगा, तो sine theta you know, sine theta देखो क्या एरिया रहेगा आपके पास में, इस तरीके से निकाल लेंगे। तो area of triangle will be equal to delta one upon two A A plus D, ठीक है, और इधर आपके पास में साइन थीटा।
One upon two product of this two sides into sine of this angle. तो आपके पास में वन अपॉन टू, ए की वैल्यू कितनी है आपके पास में यहाँ पे रूट सेवन अपॉन टू, इधर आपके पास में ए और डी, ये root seven plus one upon two ऐसा आ गया, ठीक है। और उधर आपके पास में root seven minus one upon four, तो ये ऊपर कितना बन गया आपके पास में यहाँ पे सिक्स आएगा, तो सिक्स, और इधर आपके पास में ये फोर सिक्सटीन थर्टी टू बन गया, thirty two root seven. So this we have three root seven upon sixteen, इस फॉर्म में आ रहा है। क्लियर है। अब वो पूछ क्या रहा है आपके पास में क्वेश्चन में, तो एरिया is a, तो सिक्सटीन, ये देखो sixty four into here three root seven upon sixteen whole square, ये ऐसा है। तो ये आपके पास में फोर ऐसे कैंसिल हो जाएगा, तो ये ट्वेल्व इंटू रूट सेवन इसका होल स्क्वायर। तो जब इसका one forty four here into seven करोगे तो you will have one thousand eight. तो आंसर टू this question भी है वन थाउजेंड एट। क्लियर है। अब नेक्स्ट में इसमें क्या पूछा थी, in radius of the triangle, आपको ट्रायंगल का अंदर जो इन सर्कल बनेगा उसका रेडियस पूछा है। तो radius you know of the in circle delta upon S होता है। क्लियर है। Area of the triangle and circumference, circumference आपके पास में इधर कितना कितना बन रहा है इसका A minus D, so D D cancel हो जाएगा थ्री ए। सो इधर आपके पास में R is equal to we have area कितना आपके पास में three root seven upon sixteen and this is three A. What is A, root seven upon two. तो देखो यहां से आपके पास में थ्री रूट सेवन, तो थ्री से कैंसिल हो गया, तो सिक्सटीन थ्री तो कैंसिल हो जाएगा। अब ए की वैल्यू आपके पास में किसके इक्वल है, ए की, ए की रूट सेवन अपॉन टू, ठीक है, रूट सेवन अपॉन टू। तो ये आपके पास में और अपॉन टू होता है, इसमें अपॉन में टू लग जाएगा, अपॉन में टू, ठीक है। इसको देखो अगर अपने ढंग से देखें, थोड़ा सा कैलकुलेशन को देखें, इसमें ये थ्री से थ्री कैंसिल, फोर ऊपर चला जाएगा, फोर अपॉन सिक्सटीन, ये रूट सेवन कैंसिल, ठीक है, ये रूट सेवन कैंसिल हो जाएगा, तो कितना हुआ one upon four, one upon four भी है जीरो पॉइंट टू फाइव। तो आंसर टू this question भी है जीरो पॉइंट टू फाइव। Okay, ये थोड़ा क्वेश्चन देखो, ये एस ओ टी से क्वेश्चन था, हालांकि सिलेबस में एस ओ टी नहीं है, पर आई I T ने ये नहीं लिखा हो कि भी एस ओ टी सिलेबस में नहीं है, तो क्वेश्चन को उसने उसमें एस ओ टी को यूज किया हमने, ठीक है। तो ध्यान रहे कि भी एस ओ टी टॉपिक भी आपको अच्छे से आना चाहिए।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, consider this six into six squares in the figure. ठीक है, तो आपके पास में थर्टी सिक्स, इधर देखो आपके पास में कितने इसमें six into six squares in the figure, तो छत्तीस आपके पास में ये स्क्वायर्स हैं। तो इनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आपके पास में देखो इधर कितने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, ये कितने पॉइंट यहाँ पे कितने है, सेवन है, seven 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 that is forty nine be the point of intersection of dots in the picture, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन दे रखे हैं। अब क्वेश्चन में भी say that the A I and A J are the friends, A I and A J are friends, so any two of them are the friends. तो फोर्टी नाइन सी टू, तो उसमें देखो आपके पास में एन कितना बनता है, forty nine C two. Okay, अब इसमें are the friends if they are adjacent to along a row और a column, they are adjacent, अगर वो किसमें adjacent to each other in row और a column, along a column. ठीक है, ये कंडीशन लगा दी इसने। ठीक है, assume that the each point A I has an equal chances of being selected, तो each point is having the equal chances of being selected. तो अब इसमें क्वेश्चन में देखो क्या कह रहा है, the let P I P I be the probability that the randomly selected point has I many friends. तो जो selected points है ना, जो P P I क्या है, is the probability that the randomly selected point has I many friends. ठीक है, अब कोई भी आप, अगर आपके पास में पॉइंट, मतलब पी I is the क्या probability that the randomly selected point I, तो जैसे ए वन है, ए वन को अपने सेलेक्ट करेंगे तो उसके कितने, that will have the one friends. ठीक है, अगर ए टू को सिलेक्ट करूंगा तो that will have the two, इस तरीके से ना आपके पास में। Let x be the random variable such that the I is equal to आपके पास में zero one two three four. ऐसा ऐसा कोई भी आपके पास में पॉइंट नहीं होगा जिसका कोई फ्रेंड नहीं होगा, उसका एक फ्रेंड तो होगा ही होगा। देखो अगर अपने देखें यहां से, अगर मैं इसको सेलेक्ट करता हूं तो this will have the two friends, अगर मैं इस पॉइंट को सेलेक्ट करता हूं this will have how many friends, four friends adjacent to him. अगर मैं इसको सेलेक्ट करता हूं तो इसके कितने फ्रेंड्स हो गए आपके पास में, तीन फ्रेंड हो गए। क्लियर है? तो आपके पास में यहां पर कोई भी एक पॉइंट को सिलेक्ट करते हो तो आपके पास में क्या कितने कितने फ्रेंड्स हो सकते हैं। इसके आपके पास में जैसे देखो इसके दो फ्रेंड्स हैं एडजेसेंट टू है, और इसके तीन फ्रेंड्स हैं।
अगर इस पॉइंट को सिलेक्ट करता हूं तो, इसको सिलेक्ट करता हूं तो आपके पास में हेयर है, तो हमारे पास में तीन पॉसिबिलिटी आ गई। एक पॉइंट तो ऐसा आ गया जिसको सिलेक्ट करते हैं उसके दो फ्रेंड हो गए, कॉर्नर पॉइंट्स हो गए। अब एक पॉइंट ऐसा हो गया जो एज पॉइंट्स है, edge points except corner points, not corner points, that will have the how many friends, उसके तीन फ्रेंड्स हो जाएंगे, कॉर्नर पॉइंट्स को नहीं लेना। क्लियर है? अगर अपने कॉर्नर पॉइंट्स को भी नहीं लें तो एज पॉइंट को भी नहीं लें, तो आपके पास में ये कितने पॉइंट्स हो गए यहाँ पे, ये ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स होंगे। तो twenty five points will have how many friends, four friends होंगे उनके, आपके पास में फोर फ्रेंड्स होंगे। तो इसमें यही कह रहा है ना, so that A has an equal chance of being selected. तो इसमें क्वेश्चन में देखो पहला क्वेश्चन क्या है, P I be the probability that the randomly selected point has I friends. ठीक है, अब उसमें एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेशन पूछा है, x is the random variable, तो when the x is equal to one, इसका मतलब selected point is having the one friend, उसका x is equal to one, आपके पास में x is equal to one हो सकता है क्या, वो देखेंगे। When x is equal to two having the two friends, तो उसमें के, कितने केसेस अपने वो देख लेंगे। X is equal to three वो देख लेंगे, उसमें कितने पॉइंट्स बनते हैं उसमें से सेलेक्ट करेंगे, उसकी प्रोबेबिलिटी फिर क्या हो जाएगी आपके पास में। तो इस तरीके से अपने पास में x is equal to four, तो वो एक्सपेक्टेशन आपके पास में ई एक्स यहाँ पे रहेगा। क्लियर है? तो देखते हैं अपने इसको कैसे, ई एक्स आपके पास में किस फॉर्म में रहेगा, इसको देखो। तो पहले तो ये पच्चीस ऐसे पॉइंट्स हैं, इनमें से कोई भी एक को सिलेक्ट करते हैं, that will have the how many friends, x is the random variable, random variable क्या है यहाँ पे, नंबर ऑफ फ्रेंड्स। तो आपके पास में twenty five upon forty nine into four ऐसा आएगा। सो, मैंने देखो यहाँ पे कितने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कितने आपके पास में, इंटरनल पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कितने, इंटरनल पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कितने हैं, these are twenty five. Corner points कितने हैं, कॉर्नर पॉइंट्स वो आपके पास में फोर। अब एज पॉइंट्स कितने हैं, not corner, edge points not corner, clear है? तो वो आपके पास में कितने हैं यहाँ पे ट्वेंटी।
Clear है? तो टोटल फोर्टी नाइन है ना। अब देखो मैंने पहले क्या है, इन ट्वेंटी फाइव में से एक पॉइंट को सिलेक्ट किया, that will have the how many friends, four. अब फिर आपके पास में ट्वेंटी अपॉन फोर्टी नाइन, इसके कितने फ्रेंड्स है आपके पास में, देखो each will have the three friends. फिर four C one upon forty nine into इसके कितने फ्रेंड्स है, टू। इसको सबको सिंप्लीफाई कर लो तो ये आपके पास में hundred plus sixty plus eight upon forty nine. So this will be है, ये आपके पास में कितने किसके इक्वल आ गया, one sixty eight upon forty nine. तो सेवन से कट रहा है ना, तो twenty four upon seven. Clear है? तो अब आपके पास में क्या पूछा है इसने क्वेश्चन में, देखो सेवन ई एक्स, तो सेवन ई एक्स भी है, this is equal to किसके बराबर आया आपके पास में twenty four upon seven, that is twenty four. Okay, तो आंसर टू this question भी है ट्वेंटी फोर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तो सेवनटीन क्वेश्चन में देखो two distinct points are selected randomly out of A one, A two, A three, A nine, A forty nine. Let P be the probability that they are friends, then value of seven P. तो इसमें देखो आपके पास में ये आपके पास में क्या है, इस पे स्क्वायर था, ठीक है। अब आपको इसका देखो उस क्वेश्चन में ऐसा है कि उस क्वेश्चन में किस तरीके से अपने देखोगे कि आपको ऐसे दो पॉइंट सेलेक्ट करने हैं so that they are the friends. So वो फ्रेंड्स होंगे तो उसमें देखो पहले तो क्या आएगा उस केस में, उसमें क्या उसमें प्रोबेबिलिटी रहेगी आपके पास में सेवन पी पूछा है तो पी will be here. तो देखो उसमें नंबर ऑफ केसेस तो क्या रहेंगे आपके पास में फोर्टी नाइन सी टू ये रहेगा। अब फेवरेबल केसेस में देखो आपके पास में कितनी रोज हैं, उसमें कितनी रोज हैं, तो यहाँ पे सेवन रोज है, one two three four five six seven. तो सेवन में से कोई एक रो को सिलेक्ट कर लिया तो seven C V, seven C one, M क्या आएगा आपके पास में सेवन सी वन। क्लियर है? अब सेवन में से आपने एक रो को सिलेक्ट कर लिया तो अब अपने को ऐसे दो उनमें से पॉइंट को सिलेक्ट करना so that they are adjacent to each other. तो जैसे देखो अगर अपने पास में एक सेट ये बनता है, एक जैसे ये बना लिया, फिर ये दो, इधर ऐसे मैं इनको काउंट करता हूं, जैसे देखो एक ये बना, फिर दो तीन चार पांच छह, तो अपने सिक्स वे से फिर अपने पास में क्या है इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हो। तो सिक्स सी वन मतलब ये छह में से कोई एक सिलेक्ट करना है, तो ऐसे ही ये रो वाइज कहा बने, ऐसे फिर आपके पास में कॉलम वाइज से ये ये भी तो आपस में फ्रेंड हो सकते हैं ऐसे। क्लियर है? तो टू वे से इधर आएगा आपके पास में एम क्या हो गया यहाँ पे eighty four. So what is the probability, यहाँ पे आपके पास में प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी इसमें, तो P is equal to eighty four upon forty nine C two, तो eighty four upon this is forty nine into twenty four, clear है। तो ये किसकी टेबल से कटेगा आपके पास में सेवन, तो ये ट्वेल्व, इधर कितना आएगा आपके पास में seven. So here भी है P is equal to one upon fourteen, तो seven P is equal to one upon two, that is zero point five. तो आंसर टू this question भी है जीरो पॉइंट फाइव। उस क्वेश्चन का आंसर आपके पास में क्या हुआ, तो तो इसका आंसर क्या आपके पास में zero point five. Okay.
Good morning student, अब बात करेंगे अपन सेकंड पेपर की। सेकंड पेपर भी इजी था, ज़्यादा हार्ड नहीं था। देखते हैं क्या क्या चीज़ें थी उसमें। फर्स्ट जो क्वेश्चन दिया गया है वो एमओटी से दिया गया है। किससे दिया गया? एमओटी से, molecular orbital theory. F two का डायग्राम पूछा गया, बहुत सी सिंपल बात है। अपन देखें यहाँ कितने अपने पास कितने इलेक्ट्रॉन हुए एफ टू में, अठारह इलेक्ट्रॉन हुए। और इसका एनर्जी डायग्राम क्या होता है, sigma one s two, sigma one s two star, sigma two s two, sigma two s two star, sigma two p, pi two p x and pi two p y. या तो अपन एक्स मान ले, जेड इंटरन्यूक्लियर एक्सिस जेड मान ले, तो ये क्या हो जाएंगे, एक्स और वाई हो जाएंगे। और यहाँ एंटी बॉन्डिंग में अपने पास दो इलेक्ट्रॉन रह जाएंगे, एंटी बॉन्डिंग में दो इलेक्ट्रॉन अपने पास रह जाएंगे। तो देखते हैं बेटा, देखो नीचे वाले इसने ये तो छोड़ दिए हैं, ठीक है। यहाँ देखें दो दो चार, पर यहाँ पर इसने पाई को नीचे रख रखा है, पाई को नीचे रख रखा है। ये कंडीशन कब बनती है? ये कंडीशन बेटा जी बी टू सी टू और एन टू में अपन पाई जो होता है नीचे की ओर रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड में अपन देखें, यहाँ देखिए ये भी डायग्राम क्या हो गया, इसका रॉन्ग हो गया। इस डायग्राम में देखें दो नीचे कितने हो गए, चार तो नीचे हो गए, दो दो चार दो छः, सिग्मा नीचे छः, चार दो छः दो आठ दो दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, और नीचे क्या है यहाँ पर पाई, तो अठारह इलेक्ट्रॉन अपने पास इसमें कंप्लीट हो गए हैं। तो अपना राइट स्टेटमेंट यही है। इसमें देखेंगे ये रॉन्ग क्यों हो गया, क्योंकि इसमें ऊपर तक इलेक्ट्रॉन फिल कर रखे हैं, तो इस अपना रॉन्ग होगा। अपना कौन सा आंसर आ जाएगा, सी आंसर आ जाएगा। ये भी रॉन्ग हो गया और ये भी रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट बात करते हैं।
फिजिकल केमिस्ट्री से रिलेटेड बात करें तो consider the following statement. Colloidal solution से रिलेटेड क्वेश्चंस है, कोलाइडल सॉल्यूशन से रिलेटेड हमें बातें कर रहा है। Lyophobic colloidal are not formed by the simple mixing of dispersed phase in dispersed medium. Statement सही है, ये करेक्ट है या इनकरेक्ट है? Dear students, lyophobic colloidal solutions है formed by the simple mixing of dispersed phase in dispersed medium. Lyophobic colloidal solution है Simple not formed by the simple mixing. Simple mixing से फॉर्म्ड नहीं होता है। इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट मेथड अपने पास एनसीईआरटी में लिख रखे हैं, ब्रेडिंग आर्क मेथड लिख रखा है, हाइड्रोलिसिस वगैरह लिख रखा है, पेप्टाइजेशन लिख रखा है। सिंपल मिक्सिंग से कौन सा होता है? लायोफोबिक नहीं होता है, लायोफिलिक होता है। तो ये अपने पास स्टेटमेंट क्या हो गया? सही स्टेटमेंट हो गया। For emulsion both dispersed phase and dispersion medium are liquid. Emulsion क्या होता है? Mixture of two immiscible liquids. तो ये अपने पास बिल्कुल सही स्टेटमेंट हो गया। Micelle are formed by the dissolving surfactant in any solvent at any temperature. Not micelle formed above the Krafft temperature, Krafft temperature से ऊपर होता है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया? गलत स्टेटमेंट हो गया। Tyndall effect can be observed from a colloidal solution with dispersed phase having the same refractive index as the dispersal medium. Dispersed phase और dispersed medium का refractive index अगर सेम होगा तो क्या नहीं होगा? स्कैटरिंग ऑफ लाइट नहीं होगी, और ये क्या नहीं होगा? ऑब्जर्व नहीं होता है। तो दोनों में dispersal phase and disperse medium का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स क्या होता है? डिफरेंट होता है। तो ये स्टेटमेंट भी क्या हो गया? गलत हो गया। कौन सा स्टेटमेंट सही हो गया? फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट अपने पास सही हो गया, तो एक करेक्ट हो जाएगा। Okay dear students, surface chemistry का एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस है और सारे पॉइंट अपनी एनसीईआरटी में लिखे हुए हैं।
ये फिजिकल केमिस्ट्री का है, ये वाला ग्रिग्नार रिएजेंट, ग्रिग्नार रिएजेंट के पीछे पड़ा हुआ है। ग्रिग्नार रिएजेंट का फर्स्ट पेपर में भी एक क्वेश्चन था, यहां भी एक क्वेश्चन है। और इसमें क्या पूछा है, in the following reaction P Q R S are the major product. और यहां भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, सेक्शन सेक्शन फर्स्ट की बात कर रहे हैं कि कौन सा सही है। तो देखो यहाँ पे मैग्नीशियम ड्राई ईथर, तो फर्स्ट पहले ग्रिग्नार रिएजेंट बनेगा, ग्रिग्नार रिएजेंट बनने के बाद एसिडिक हाइड्रोजन यहाँ पे प्रेजेंट है, तुरंत वापस हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना, ये वेल नोन रिएक्शन है। फिर यहाँ पे magnesium dry Grignard reagent C O two के साथ addition reaction, carboxylic acid, hydrolysis, N A O H Q के बारे में कुछ पूछ रहा है। ऐसे ही यहाँ पे ये दिया हुआ है रिएक्शन। तो रिएक्शन में क्या बोला है कि ये बोल रहा है कि इनके रिगार्डिंग आपको इंफॉर्मेशन देनी है। बी के लिए ये बोला है Q undergo Kolbe electrolysis to give an eight carbon product. तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको आगे सॉल्यूशन में मैं लेके आया हूं। देखिए सबसे पहला ये है ग्रिग्नार मैग्नीशियम, ये ड्राई ईथर है, ग्रिग्नार एजेंट बना एच टू ओ, यहाँ पे एसिड बेस रिएक्शन हो गई है और ये हाइड्रोकार्बन बन गया है। P is hydrocarbon, P hydrocarbon है।
फिर सेकंड की बात करते हैं, वापस ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बना, सी ओ टू के साथ रिएक्शन हुई, तो मैं बता देता हूं सी ओ टू के साथ रिएक्शन कैसे करेगा। यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है, ये अटैक करेगा, ये यहां से यहां जाएगा और यहाँ पे ये कार्बन और ये C O minus M G X double bond O, then हमने करवा दिया इसका हाइड्रोलाइसिस, तो यहाँ पे ओवर सप्लाई हो जाएगा। मतलब फाइनली अगर बात करें तो यहाँ पे सी ओ एच ग्रुप जुड़ जाएगा। इसके बाद ये जो कंपाउंड बना ना, इसके आगे रिएक्शन और करवाई मैंने, ठीक है। यहां पे ये कार्बोक्सिलिक एसिड बना था अपने पास, जो पीछे लिखा है, N A O H के साथ एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी। एसिड बेस रिएक्शन, यहां डबल बॉन्ड O है, एसिड बेस रिएक्शन होने के बाद इसका कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस, तो कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस में आपको पता है यहां से रेडिकल जनरेट होता है और ये रेडिकल और ये रेडिकल कंबाइन होते हैं और यहां पे ये वाला बनाते हैं। सॉरी, रेडिकल आप देख लें, एक रेडिकल तो ये वाला हो गया, एक रेडिकल ये वाला हो गया, इन दोनों जुड़ गए। तो क्या एट कार्बन बन रहे हैं, one two three four five six seven eight, और यहां पे ये वाला बन गया। फिर अगली रिएक्शन आ गई, इसका मैग्नीशियम ड्राई ईथर से करवाया, एल्डिहाइड के साथ रिएक्शन करवाया, एल्कोहल बन गया, एल्कोहल का ऑक्सीडेशन हो गया और क्या बन गया, कीटोन बन गया। फिर आगे वाली रिएक्शन करवाई, ethanolic ethanolic N A C N S N two reaction हो गई, C N minus यहाँ पे जुड़ गया, H two निकल से इसका रिडक्शन हो गया, साइनाइड का रिडक्शन हो गया, C H two N H two. ये कार्बिल एमीन रिएक्शन है जिसमें वन डिग्री एमीन ये टेस्ट देती है, आइसोसाइनाइड में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका हमने रिडक्शन करवाया तो N C group convert हो जाएगा N H C H C H three में और S बन जाएगा। तो P is hydrocarbon, P हमारे पास हाइड्रोकार्बन है, B इसका करेक्ट ऑप्शन है। R has six carbon but do not undergo Cannizzaro due to presence of hydrogen, option जैसे बोल रहा है R जो हमारे पास बना है। S is secondary amine with six carbon, तो ऑप्शन को एक बार चेक कर लेते हैं, रिएक्शन का सॉल्यूशन मैंने बता दिया आपको। देखिए P is primary alcohol, definitely primary alcohol नहीं है, हाइड्रोकार्बन है, तो गलत हो गया। क्यों अंडरगो कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस, डेफिनेटली क्योंकि क्यों हमारे पास फाइनली ये बना था, फिर ये N A O H के साथ रिएक्शन करवा के बना रहा है सॉल्ट, और सॉल्ट बनने के बाद अगर मैं इसका कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस करवाऊं तो यहां से रेडिकल जनरेट होगा एनोड पे, एनोड पे, और ये यहां कपलिंग हो जाएगी रेडिकल की और ये वाला बन जाएगा, ये वाला। तो एट कार्बन का हाइड्रोकार्बन बन रहा है, तो बी करेक्ट ऑप्शन है। R has six carbon at it undergo Cannizzaro reaction, नहीं कार्बन सिक्स है बट कैनिजारो रिएक्शन के लिए एल्डिहाइडिक ग्रुप होना चाहिए, अल्फा हाइड्रोजन एब्सेंट होनी चाहिए, वहां अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो ये वाला गलत हो गया। S is primary amine, definitely primary amine नहीं है क्योंकि वहां पहले हमने कार्बिल एमीन करवाया, आइसोसाइनाइड बनाया, आइसोसाइनाइड का लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड से रिडक्शन करवाते हैं तो टू डिग्री एमीन बनती है, तो ये वाला ऑप्शन भी गलत है।
तो आंसर आएगा इसका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बायोमोलिक्यूल्स क्वेश्चन और इजी क्वेश्चन है, है ना, सिंगल चॉइस क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा टफ नहीं है, साफ साफ नजर आ रहा है। A disaccharide X can not be oxidise by bromine water, और हमें पता है सुक्रोज जो है वो नॉन रिड्यूसिंग शुगर होती है, सुक्रोज नॉन रिड्यूसिंग शुगर होती है। The acid hydrolysis X lead to levorotatory, और बोलते हैं उसको इन्वर्ट शुगर भी बोलते हैं क्योंकि उसका हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों बनते हैं, तो फ्रक्टोज लीवोरोटेटरी होता है, तो ओवरऑल सॉल्यूशन लीवोरोटेटरी होता है। पहले ग्लूकोज जो सुक्रोज है वो डेक्सट्रोज होता है, पर जैसे उसका हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं फ्रक्टोज बनता है और ग्लूकोज बनता है, फ्रक्टोज वाला लीवो रोटेशन ज्यादा होता है, इसलिए ओवरऑल सॉल्यूशन लीवोरोटेटरी हो जाता है। तो ये बात सही है। अक्स इज, तो देखो इधर हमें पता है कि जो सुक्रोज है उसका हाइड्रोलाइसिस से बनता है ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज, तो फ्रक्टोज में फाइव मेंबरिंग आएगी, तो इन ऑप्शन का तो कोई मतलब ही नहीं है। ऑप्शन ये वाला दोनों देखने हैं, तो इस यहां से अगर मैं चेक करता हूं, इससे अगर मैं चेक करूं तो यहां से तो मुझे लग रहा है कि ये यहां से यहां, ये यहां से यहां एल्डिहाइड ग्रुप जनरेट हो जाएगा, ये हेमी एसिटेल ग्रुप है, और हेमी एसिटेल अगर ग्रुप आ गया तो फिर तो वो ब्रोमीन वाटर ब्रोमीन वाटर उसको ऑक्सीडाइज कर देगा, इसलिए ये वाला नहीं होगा, ये वाला ऑप्शन होने का कोई मतलब ही नहीं है। इसमें हेमी एसिटेल ग्रुप एब्सेंट है क्योंकि नॉन रिड्यूसिंग शुगर में हेमी एसिटेल ग्रुप होता है, नॉन रिड्यूसिंग में हेमी एसिटेल ग्रुप नहीं होता। इसमें हेमी एसिटेल ग्रुप है, यहां फ्री एल्डिहाइड ग्रुप जनरेट हो सकता है, इसमें नहीं होगा। तो आंसर जो जाएगा फर्स्ट जाएगा। डिटो एन सी ई आर टी में जो स्ट्रक्चर दी हुई है वो स्ट्रक्चर यहां लगाई हुई है। Next,
The complex which can exist the type of isomer show by P T N S three का whole twice B R two is. संकुल जो P T N S प्रकार की समायोता दर्शाता है, प्रकार की प्रकार की समायोता प्रदर्शित करता है। इसमें बात करें P T N S three का whole twice B R two, ये बेटा कंडीशन कौन सी बन गई, M A two B two condition बन गई। ये क्या दिखाता है, ये जी आई रिप्रेजेंट करता है। क्या रिप्रेजेंट करता है, जी आई रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, जी आई कैसे रिप्रेजेंट करेगा ये, पी टी बीच में, यहां पर अपन बात करें N S three N S three B R and B R. ठीक है, तो ये जी आई, ये कौन सी कंडीशन हो गई, सिस हो गई। तो ट्रांस कैसी बनेगी इसकी, P T N S three N S three B R and B R, ये कैसी हो गई इसकी ट्रांस कंडीशन हो गई। तब बात करें और कौन रिप्रेजेंट कर सकता है, इसमें बात करें ये सिस और ट्रांस, ये कंडीशन कौन सी हो गई है बेटा अपने पास, M A four B two condition हो गई, तो ये रिप्रेजेंट करता है जी आई।
इसमें बात करें, ये भी बेटा जी जी आई रिप्रेजेंट करता है, तो इसमें बात करें ये जी आई रिप्रेजेंट क्यों नहीं करेगा, ये जी आई रिप्रेजेंट इसलिए नहीं करेगा क्योंकि इसमें क्या है, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है, कौन सा है, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है, तो ये जी आई रिप्रेजेंट नहीं करेगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करें, ये इसमें बात करें, ये जी आई अपने ये कौन सा है, ये सिमेट्रिकल लिगेंड है, जिसमें भी सिमेट्रिकल लिगेंड आ गया वो क्या होगा, जब कोऑर्डिनेशन नंबर चार हो और सिमेट्रिकल लिगेंड अपने पास प्रेजेंट हो तो कभी जी आई रिप्रेजेंट नहीं करता। तो जी आई रिप्रेजेंट कौन करेगा, एक तो सी करेगा और दूसरा डी करेगा। ठीक है, इसका आपको पता लग गया कि ये जी आई रिप्रेजेंट क्यों नहीं करेगा। यहाँ पर कंडीशन कौन सी बन रही है अपने पास, M A A A two वाली कंडीशन बन रही है, M A A A two वाली कंडीशन बन रही है। यहाँ ये सिमेट्रिकल बाइडेंटेड सिमेट्रिकल लिगेंड है, जो कभी भी जी आई, अगर बाइडेंटेड सिमेट्रिकल लिगेंड आ गया स्क्वायर प्लेनर में तो कभी भी जी आई रिप्रेजेंट नहीं करता। यहाँ एस पी थ्री हाइब्रिडेशन आने के कारण नहीं है, तो अपना आंसर आ जाएगा सी एंड डी। नेक्स्ट बात करते हैं।
Atom of metal X, Y and Z form face center unit cell of edge length L X, body center unit length of L X Y and simple cubic L Z respectively. Atom X, Y और Z है वो अपने पास atom X face center cubic length बनाता है जिसकी एज लेंथ एल एक्स है। एटम Y है वो अपने पास बॉडी सेंटर क्यूबिक लेटिस बनाता है जिसकी एज लेंथ Y है। एटम Z simple cubic बनाता है जिसकी एज लेंथ है वो अपने पास एल जेड है। If R Z is equal to this, R Y equal to this, M Z is equal to three by two of M Y and M Z equal to three by M X. तो चार स्टेटमेंट अपने को गिवन है और इस स्टेटमेंट पे अपने को डिस्कस करना है। पहला स्टेटमेंट है, अपने को सब गिवन है। पहला स्टेटमेंट है packing efficiency of the unit cell X is greater than packing efficiency of unit cell Y and packing efficiency of unit cell third. अपने पास पैकिंग एफिशिएंसी से रिलेटेड बात कर रहा है और पैकिंग एफिशिएंसी से रिलेटेड बात करें तो एक बार अपने पास क्या बन रही है, एफ सी सी। एफ सी सी की पैकिंग एफिशिएंसी देखते हैं तो चौहत्तर परसेंट ये पैकिंग एफिशिएंसी होती है, चौहत्तर परसेंट पैकिंग एफिशिएंसी होती है। बी सी सी की पैकिंग एफिशिएंसी अठहत्तर परसेंट होती है और सिंपल की पैकिंग एफिशिएंसी चौवन पॉइंट दो परसेंट होती है। तो पैकिंग एफिशिएंसी का ये ऑर्डर अपने पास क्या हो गया, सही हो गया। पैकिंग एफिशिएंसी का ये ऑर्डर सही हो गया। सेकंड अपने पास गिवन है कि L Y is greater than L Z. D student simple अपने पास गिवन है, देखना एल एक्स बराबर four R Y upon root three, क्योंकि <clears throat> और एल जेड बराबर हो गया टू रूट थ्री वाई। तो एल एक्स यहां से देख रहे हैं तो एल वाई तो इतनी आ गई, एल जेड इतनी आ गई, तो अपने पास L Y is greater than L Z मिल रहा है। तो अपने पास बिल्कुल सेकंड स्टेटमेंट भी अपने पास क्या मिल रहा है, सही मिल रहा है। फर्स्ट स्टेटमेंट भी सही मिल रहा है, सेकंड स्टेटमेंट भी थर्ड मिल रहा है। Third statement L X is greater than L Y, L X relation लिख रखा है, एल एक्स अपने पास कितना हो जाएगा, एल एक्स बराबर four R X by root two, L Y is equal to four R Y is equal to root three. अपने पास आर एक्स वाई और जेड के रिलेशन दे रखे हैं, तो एल एक्स बराबर हो गया four root three R Y upon eight, तो यहां से एल एक्स बराबर आ रहा है three root R Y by two और ये अपने पास R Y by root two, तो अपने पास L Y is greater than L X आ रहा है। तो ये स्टेटमेंट अपने पास थर्ड जो स्टेटमेंट है, थर्ड स्टेटमेंट ये अपने पास इनकरेक्ट हो गया। डेंसिटी के बारे में बात करते हैं तो डेंसिटी is equal to, अगर अपने को एफ सी सी की डेंसिटी देखनी है, एफ सी सी की, तो four into M into N A into A cube, तो फोर एम एक्स लिख दिया एल एक्स की क्यूब, और वाई की देखनी है तो four into M Y N to N A, दोनों को रेशियो कैलकुलेट कर लें तो टू तो अपने पास ये आ गया M X upon M Y, L Y upon L X की क्यूब, यहां से L Y upon L X अपन कैलकुलेट कर लेते हैं तो D X is greater than D Y आ रही है। और ये स्टेटमेंट देखते हैं, यही दे रखा है क्या, तो स्टेटमेंट अपने पास गिवन है density of X is density of Y, तो सही हो गया। कौन से ऑप्शन करेक्ट हो गए, ए बी और डी ऑप्शन अपने पास क्या हो जाएंगे, करेक्ट ऑप्शन हो जाएंगे। तो अपने पास ए बी ए बी और डी ऑप्शन अपने पास क्या हो जाएंगे, करेक्ट ऑप्शन हो जाएंगे। Dear student, simple solid state की केवल और केवल एटॉमिक रेडियस और एज लेंथ के रिलेशन के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस बनाया गया है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस है। देखते हैं नेक्स्ट।
ये भी अच्छा क्वेश्चन है। In the following reaction P Q R are the major product. K M N O four K O H और हाइड्रोलाइसिस। हमें पता है एक्टिव पोजीशन पे ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है एक्टिव पोजीशन पे, तो यहां तो हाइड्रोजन होनी चाहिए, ये तो इसका ये नॉन ऑक्सीडाइजिंग ग्रुप हो गया, इसका ऑक्सीडेशन नहीं होगा, इसका ऑक्सीडेशन होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड में चला जाएगा। तो इनके पहले प्रोडक्ट बनाने हैं हमें, फिर प्रोडक्ट बना के जो पी क्यू आर एस बनेंगे उनके रिगार्डिंग हमें सही स्टेटमेंट बताना है। ठीक है, चलो देखते हैं पहले क्या है। तो पहले मैंने ये कंपाउंड दिया हुआ है, इसका मैंने ऑक्सीडेशन करवाया है यहां पे, ऑक्सीडेशन, और P बना अपने पास ये वाला, ठीक है, ये वाला ग्रुप कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो गया। K O H acidic H plus इसलिए दिए कि सॉल्ट बनता है वो एसिड में कन्वर्ट हो जाए। फिर यहां N A O H H two और हाइड्रोलाइसिस, तो इस कंडीशन में इस एसिड हैलाइड ग्रुप का भी हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा और इसका भी हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा, तो यहां से टूटेगा ये H O H, यहां से भी O H और H, तो फाइनली ये वाला आपके पास बन जाएगा आइसोथैलिक एसिड जिसका नाम है। क्यों ये वाला बन जाएगा? और ये monomeric unit of glyptal polymer, इसकी मोनोमेरिक यूनिट है। यहां ये वाली अच्छी रिएक्शन है, मैं इसको एक बार एक्सप्लेन भी कर देता हूं। पहले आपने एस्टर का करवाया हाइड्रोलाइसिस, साथ में साइनाइड का भी किया हो गया हाइड्रोलाइसिस, तो यहां पे एस्टर का हाइड्रोलाइसिस हुआ तो बना ये सी ओ और इधर से ये टूट गया सी एच टू और ये सी ओ एच और इधर भी सी ओ एच। फिर हमें दिया हुआ है हीट, तो यहां से देखेंगे तो ये alpha beta beta keto acid है और beta keto acid highly reactive है डीकार्बोक्सिलेशन के लिए, beta keto acid highly reactive है डीकार्बोक्सिलेशन के लिए, तो यहां से सी ओ टू बाहर हो जाएगा, H यहां चला जाएगा और फाइनली बन जाएगा आपके पास ये वाला C O C H three और ये सी ओ एच। उसके बाद H two C R O four, तो ऑक्सीडेशन करेगा। अब हमारे पास कीटोन है तो कीटोन ही कीटोन का ही ऑक्सीडेशन होगा, एल्डिहाइड होता तो एल्डिहाइड का होता, तो यहां से कीटोन का ऑक्सीडेशन होता, कार्बन कार्बन बॉन्ड क्लीवेज होता है, यहां से टूटेगा और इधर बनेगा सी ओ एच और यहां भी सी ओ एच, मतलब वही बना है जो आपके पास यहां बना था, मतलब इसमें इसमें सेम बनेगा। नेक्स्ट ऑप्शन जो दिया हुआ है वो ये वाला दिया हुआ है, तो ये वाला आर आ गया अपने पास। ये वाला दिया हुआ है मैग्नीशियम ड्राई ईथर, तो सबसे पहले ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का फॉर्मेशन होगा, उसके बाद सी ओ टू का रिएक्शन आप करवाओगे तो सी ओ टू इस पर अटैक करके या कार्बोक्सिलिक हाइड्रोलाइसिस जब करवाओगे तो इस रिंग का भी हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा, इस रिंग का भी हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा और यहां से रिंग टूटेगी तो इधर H, ये O H, इधर H और ये O H, तो फाइनली अपने पास ऊपर तो सी ओ टू के एडिशन से है ना सी ओ एच जुड़ गया था, नीचे इस कार्बन पे दो O H आ गए थे, यहां से हमने एच टू ओ बाहर किया और ये एल्डिहाइड बन गया। फिर A G N O three H three O plus, ये अमोनिकल आपको एन सी ई आर टी में वहां जो पेपर में दिया हुआ है वो दिया हुआ है टोलेंस रिएजेंट, और आपको पता है Tollens reagent ammoniacal silver nitrate है ना, N H four O H A G N O three, ये लिखा हुआ है अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट, तो ये एल्डिहाइड का भी ऑक्सीडेशन कर देगा किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में, टर्थेलिक एसिड बनेगा जो डेक्रोन का मोनोमेरिक यूनिट है। अब देखते हैं ऑप्शन में क्या दिया है, तो अपने पास यहां तो बना ये वाला, और इसमें बना है ये वाला, और इसमें भी यही बना है, आर भी यही बना है अपने पास, और यहां अपने पास बना है ये वाला। अब ऑप्शन को चेक करते हैं। P and Q are monomer of polymer of Dacron and Glyptal, नहीं, डेक्रोन के लिए one four di carb benzene dicarboxylic acid होना चाहिए, तो ये वाला नहीं है, ये डेक्रोन का मोनोमेरिक यूनिट नहीं है, ये वाला है, बट ओवरऑल स्टेटमेंट तो गलत ही हो जाएगा क्योंकि ये ग्लिप्टल ये है, ग्लिप्टल का है, बट ये वाला डेक्रोन का नहीं है। फिर है पॉलीमर से कनेक्ट कर दिया, P Q and R are dicarboxylic acid, तो पी डाई कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं है, क्यू है, आर है, तो ये भी गलत हो गया। Compound Q and R the same, जी हाँ, क्यू और आर क्या आ रहे हैं, दोनों सेम आए हैं, तो ये स्टेटमेंट सही हो गया। R does not undergo aldol condensation and S does not undergo Cannizzaro reaction, तो आर जो है कार्बोक्सिलिक एसिड नहीं, यहां बोला है आर एल्डोल, तो एल्डोल तो कार्बोनिल कंपाउंड की रिएक्शन होती है, कार्बोक्सिलिक एसिड की थोड़ी ना होती है। And S does not Cannizzaro, तो एस वाला ये भी कैनिजारो नहीं देगा, वो एल्डिहाइड की रिएक्शन होती है, तो ये वाला स्टेटमेंट भी सही हो गया। वो बोल रहा है नहीं देता, तो हाँ जी नहीं देगा, तो आंसर आ जाएगा सी और डी। नेक्स्ट हम बात करते हैं अब सेक्शन थ्री की, इंटीजर क्वेश्चंस की बात करेंगे।
Non negative integer type questions में हम चेक करते हैं। Non negative integer type, non negative integer type, H two S five mole react completely with acidified aqueous potassium permanganate solution. In these reactions the number of the mole of water formed is X and the number of mole of Y, the value of the X plus Y. एक सिंपल है, H two S K M N O four किसके साथ रिएक्ट कर रहा है, K M N O four H two S के साथ रिएक्शन कर रहा है एसिडिक मीडियम में, तो हमें क्या बन जाएगा, एम एन प्लस टू मिलेगा प्लस सल्फर मिलेगा, एच टू मिलेगा। इसे आयन एक्सचेंज मेथड से बैलेंस करना है। तो डियर स्टूडेंट्स, इसे आप आयन एक्सचेंज मेथड से कैलकुलेट करते हैं तो K M N O four H two S H plus M N plus two, इस रिएक्शन को बैलेंस किया तो ये अपने पास एम एन को बैलेंस कर दिया, एच टू कर दिया, एच टू एस को बैलेंस कर लिया, दोनों में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इक्वल करके जोड़ा तो फाइव मोल ये है, तो अपने पास एच टू ओ के कितने मोल फॉर्म्ड हो गए, एट मोल फॉर्म्ड हो गए, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने ट्रांसफर हुए, टेन इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुए, तो x plus Y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एटीन। आंसर कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट्स, अपने पास यहाँ आंसर हो जाएगा एटीन।
Next.
Next question देखते हैं। ये बेटा हाइब्रिडेशन पर सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था, इसने पूछा किसमें एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है। इसमें केमिकल बॉन्डिंग और कोऑर्डिनेशन के दो कंपाउंड मिक्स कर दिए गए, एक तो ये कोऑर्डिनेशन का है और ये ये कोऑर्डिनेशन का है, ठीक है। बाकी सिंपल हाइब्रिडेशन पूछा गया है। इसमें बात करें, इसमें कौन सा हाइब्रिडेशन है, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है। इसमें कौन सा S P three S P three hybridization है। इसमें बात करें, इसमें भी एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है। इसमें बात करें S P three D hybridization है। इसमें बात करें, इसमें भी S P three D hybridization है। इसमें बात करें, इसमें भी S P three D hybridization है। इसमें बात करें बेटा एस पी थ्री, ये इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा, क्योंकि इसमें सी ओ स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, ये निकल फोर एस वाले इलेक्ट्रॉनों को कहाँ मूव करा देता है, डी में कराता है, डी टेन इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन आया था यहाँ पर, जिसके कारण यहाँ पर एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है। यहाँ बात करें बेटा एस पी थ्री डी कौन सा है, S P three D hybridization है। यहाँ बात करें, यहाँ D S P two hybridization है, D S P two hybridization है अपने पास, ठीक है। यहाँ बात करें S P three D two hybridization है अपने पास, जबकि इसमें बात करेंगे तो अपने पास एस पी थ्री हाइब्रिडेशन है। <coughs> तो एस पी थ्री अपने को काउंट करने हैं, एस पी थ्री काउंट करें, one two three four and five, तो अपना आंसर आ जाएगा बेटा कौन सा, पांच, फाइव आंसर आ जाता अपना, ठीक है। जैसे देखते हैं, ऐसे आगे अपने सॉल्यूशन में कर रखा है, इसमें एस पी थ्री है, इसमें एस पी थ्री है, इसमें एस पी थ्री है, ठीक है, और इसमें एस पी थ्री है, इसमें एस पी थ्री डी आ गया, तो एक ये एस पी थ्री है, तो टोटल आ गया अपने पास पांच आंसर। नेक्स्ट बात करते हैं, consider the following molecule B R three O eight F two O H two S four O six H two S five O six and C three O two. But जो ये क्वेश्चन दिया गया है रेडॉक्स रिएक्शन में इनकी जो स्ट्रक्चर है रेडॉक्स रिएक्शन में आपको दे रखी है। वैसे थायोनिक एसिड सीरीज है ये ये थायोनिक एसिड सीरीज से दिए गए हैं ये दोनों। इसको कार्बन सब ऑक्साइड है ये, ठीक है। इसके जो डायग्राम है एन सी ई आर टी में दिए गए हैं अपने पास, क्या B R double bond O double bond O B R double bond O double bond O double bond O B R double bond O double bond O double bond O. यहाँ देखिए इसने पूछा है कि किस में ऑक्सीजन अवस्था जीरो है, शून्य है, किन परमाणुओं में, किन एटम में ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है, जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट है। इसमें तो सभी में ऑक्सीडेशन स्टेट है। नेक्स्ट बात करें ओ एफ टू में बात करें, ओ एफ एंड एफ, यहाँ तो दोनों पे ऑक्सीडेशन स्टेट है। H two S four O six ऐसे अपन ने बता बात की हुई है, क्या इसकी जो स्ट्रक्चर आती है कैसी आएगी, यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आएगी, जीरो और जीरो आएगी। या इसके लिए मैंने आपको बताया था एन माइनस टू, एन क्या है यहाँ सल्फर की संख्या, number of sulphur, N minus two होंगे कौन से, एस जीरो वाले। ऐसा मैं क्वेश्चन कराता हूं आपको क्लास में। एस जीरो वाले कितने होंगे, एन माइनस टू, और एस प्लस पांच वाले कितने होते हैं, दो मिलते हैं अपने को। और एस एस बॉन्ड के लिए अपन बात करते हैं वो कितना बताते हैं अपन, एन माइनस वन के लिए बात करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट दे रखा है H two S five O six, तो इसके लिए बात करें H O S double bond O double bond O S S S S double bond O double bond O O H बात करें तो यहाँ जीरो वाले कितने हैं, एक दो और तीन है। जबकि सी थ्री ओ टू के लिए बात करें, सी थ्री ओ टू के लिए बात करें, C double bond C double bond C double bond O double bond O, इसको कहते हैं कार्बन सब ऑक्साइड। इनके नाम भी आप याद रखना बेटा, इसको कहते हैं टेट्रा थायोनिक एसिड, जबकि ये है penta thionic acid, pentathionic acid. तो जीरो वाला देखें, ये जीरो वाला है, तो टोटल कितने हुए, one two three four five and ये सिक्स, तो आंसर आ गया अपना जीरो सिक्स। सिंपल क्वेश्चन था, एनसीईआरटी बेस्ड था, ये सारे के सारे क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड ही थे, ठीक है। ये डायग्राम मैंने बना रखे हैं आगे आपके लिए, ठीक है। सारे एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन थे, अपने इनऑर्गेनिक में कोई भी बाहर से क्वेश्चन नहीं था। एक सॉल्ट का क्वेश्चन था, हल्का सा क्वेश्चन था, उसके लिए आपको अगर एम एन ऑप्शन से ही हो जाता, क्योंकि क्रोमियम का कलर आता है, जबकि एम एन की जो हाइड्रोक्साइड होते हैं व्हाइट पीपीटी देते हैं, तो अपना आंसर हो जाता, ठीक है। आज के लिए इतना ही, thank you.
Dear students, next eleven number question atomic structure से रिलेटेड है। Atomic structure for H E plus, a transition take place from the orbit radius zero one zero five point eight picometer to orbit radius of twenty-six picometer. Uh, the wavelength in the emitted photon during the transition is. Dear students, simple U G A लेना है, बोर रेडियस ये, रिडबर्ग कांस्टेंट ये, प्लांक कांस्टेंट ये, वेलोसिटी ऑफ लाइट ये। डी स्टूडेंट्स क्वेश्चंस की अगर थीम देखें तो आपको रेडियस एक्साइटेड स्टेट की गिवन है और रेडियस लोअर स्टेट की गिवन है। हायर स्टेट से लोअर स्टेट में इलेक्ट्रॉन आएगा तो हम रेडियस गिवन है तो हम ऑर्बिट की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, सेल की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। और जब हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल में ये इलेक्ट्रॉन ट्रांजिट हो रहा है तो इसकी हम क्या कर सकते हैं, लेमडा कैलकुलेट कर सकते हैं। सिंपल क्वेश्चन है जिससे आपको कैलकुलेट करवाना चाहता है। अब यहाँ पे रेडियस का फॉर्मूला अगर पिकोमीटर में देखें तो R is equal to fifty two point nine N square by Z, N square by Z होता है। तो यहाँ पे एन स्क्वायर बाई जेड की वैल्यू कितनी होगी, for H E plus ion, H E plus ion Z की वैल्यू टू होगी। तो यहाँ कितना पुट कर रखा है, टू पुट कर रखा है। और आर वन के लिए पुट कर रखा है तो एन टू बराबर टू आ गया।
और आर वन की एन वन मतलब H E plus sign में इलेक्ट्रॉन जो है एन बराबर टू से एन बराबर वन में आ रहा है, एन बराबर टू से वन बराबर वन में आ रहा है, तो हमें क्या कैलकुलेट करना है, लेमडा कैलकुलेट करना है। और लेमडा का फॉर्मूला हम जानते हैं one upon lambda is equal to R H Z square R H Z square H by C into one upon N one square minus one upon N two square कर सकते हैं। तो यहां हमने आर एच जो हमें दे रखा है एनर्जी के टर्म्स में दे रखा है, आर एच किसके टर्म में दे रखा है, एनर्जी के टर्म में दे रखा है। तो हमने आर एच की वैल्यू पुट कर दी, आर एच की वैल्यू पुट कर दी, जेड स्क्वायर फोर पुट कर दिया, ये वैल्यू, तो ये आ गया thirty into ten to power minus nine metre, तो कितना हो गया थर्टी नैनोमीटर हो गया। तो अपने पास नैनोमीटर में आंसर अपने पास कितना आ गया, नैनोमीटर में थर्टी नैनोमीटर अपने पास आंसर आ जाएगा। Okay dear students, simple. Next fifty M L twelve questions देखते हैं। Fifty M L zero point two molal urea solution density this mixed with the two fifty milliliters solution containing six gram of urea. Both solution were prepared in the same solvent. The osmotic pressure of solution in torr. Gas constant की वैल्यू टोर में गिवन है। आइडियल सॉल्यूशन आपको डेल्टा एच मिक्सिंग दे रखी है, डेल्टा एच we mixing दे रखा है जीरो। आइडियल सॉल्यूशन आपको माना गया आइडियल सॉल्यूशन। डियर स्टूडेंट्स, question इस तरह से है, एक अपने पास <clears throat> to fifty M L solution है, टू फिफ्टी, एक तो फिफ्टी एम एल सॉल्यूशन है ये ले लिया, और एक to fifty M L solution है, इनको मिक्स कर दिया। दोनों सॉल्यूशन क्या है, यूरिया है, ये भी यूरिया सॉल्यूशन है और ये भी कैसा सॉल्यूशन है, यूरिया सॉल्यूशन है। हमें ऑस्मोटिक प्रेशर कैलकुलेट करना है तो pi is equal to I C R T calculate करना है। आईसीआरटी कैलकुलेट करने के लिए यूरिया की नेट कंसंट्रेशन चाहिए। यूरिया की नेट कंसंट्रेशन पता चल जाए तो हम क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं। तो देखना नेट कैलकुलेशन कैसे करते हैं। Mole of urea in fifty M L solution is X, fifty M L solution. Mass of urea, mass of solution M is equal to D V अपने पास आ गया। डेंसिटी अपने पास गिवन है, मास ऑफ सॉल्यूशन इतना आ गया। अगर मेरे को मोलेलिटी पता है तो मैंने लिख दिया मास ऑफ यूरिया, मैंने मोलेलिटी पता है तो मास लिख दिया जीरो पॉइंट टू, मास यूरिया का एक्स्ट्रा ये sixty, fifty minus fifty point six minus X, solvent का मास आ गया, ये मास ऑफ सोलवेंट आ गया, x is equal to zero point six gram आ गया, तो mole of urea zero point zero one आ गई। ठीक है, mole of urea in two fifty M L solution zero point zero six, zero point zero six amount दे रखी है, Zero point zero six gram two fifty M L में दे रखा है। तो मोल कितना हो गया? Zero point zero zero one. Total mole कितने हो गए? टोटल मोल अपने पास ये हो गए। वॉल्यूम कितना हो गया? टू फिफ्टी और fifty point three litre, sixty two दे रखा है थ्री हंड्रेड, तो सिक्स एटी टू टोर अपने पास आंसर आ जाएगा। कितना हो गया? Six eighty two torr, six eighty two torr अपने पास आंसर हो जाएगा। Okay dear student, simple. Next.
ये क्वेश्चन है question number thirteen. N C E R T की रिएक्शन ऑर्गेनिक को मिक्स करके फिजिकल केमिस्ट्री में मोल की तरफ ले गया, यार ये ट्रेंड बना हुआ है। बट इस पेपर में तो ये एक ही क्वेश्चन है। लास्ट ईयर जो JEE ADVANCED का पेपर हुआ था उसमें से कई क्वेश्चन थे जिसमें ऑर्गेनिक की रिएक्शन से उसने मोल कंसेप्ट कनेक्ट कर दिया था, फिजिकल की तरफ कनेक्ट कनेक्ट कर दिया था। नाउ बात करते हैं क्वेश्चन में क्या बोल रहा है। The reaction of four methyl oct one ene, जिसको P बोला है और उसका दिया हुआ है two point five two gram with H B R in the presence of peroxide. ये पेरोक्साइड है, सबको पता है, ये C six H five C O O C O और ये सी सिक्स एच फाइव, ये वाला बेंजोइल पेरोक्साइड गिव टू। तो यहां रिएक्शन एल्कीन की रिएक्शन एच बी आर से in presence of peroxide, free radical addition reaction, give two isomeric bromide nine ratio nine ratio one with a combined yield of fifty percent, मतलब fifty percent nine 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 percent बनेगा और वो वन परसेंट बनेगा, या फिर बोलो fifty percent ninety ninety percent बनेगा और फिफ्टी कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब उसका अगर एक मोल लेता हूं तो हाफ मोल नाइंटी परसेंट देगा और हाफ मोल वन परसेंट देगा, टेन परसेंट देगा। क्वेश्चन में ये बोल रहा है the entire amount of the primary alkyl bromide, तो प्राइमरी एल्काइल ब्रोमाइड बना है, was reacted with an appropriate amount of diethylamine followed by treatment with aqueous K two C O three give a non-ionic product S in hundred percent yield. The mass of S obtained. S का मास कितना आएगा? क्वेश्चन होपफुली समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं देखो रिएक्शन की। ये है आपके पास four methyl oct one ene, इसकी एच बी आर से रिएक्शन करवाई तो रिएक्शन हुई फ्री रेडिकल एडिशन, है ना, और यहां एंटी मार्कोनिकोव रूल से होती है। तो दो पॉसिबिलिटी हुई प्रोडक्ट की, एक बार बी आर इधर जुड़ा, एक बार बी आर इधर जुड़ा, यहां से बी are missing है सॉरी, एक बार बी आर यहां जुड़ा। बोल रहा है मेजर प्रोडक्ट ये बनेगा डेफिनेटली, क्योंकि फ्री रेडिकल एडिशन में सबसे पहले बी आर रेडिकल जाएगा और यहां से इसका क्लीवेज होगा, तो जब क्लीवेज होगा तो बी आर रेडिकल उस कार्बन पे जाएगा, लेफ्ट बिहाइंड रेडिकल क्या होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए, तो बी आर रेडिकल इस पे जाएगा पहले, फिर यहां पे एच जाएगा, स्टेबल रेडिकल से रिएक्शन हो जाएगी। तो ये नाइन और ये वन, नाइन वन रेशियो में, मतलब इसका अगर एक मोल लेते हैं तो हाफ मोल नाइंटी परसेंट में कन्वर्ट हो जाएगा और हाफ मोल टेन परसेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर इसकी रिएक्शन कराइए E two N H aqueous K two C O three से, तो definitely S N two reaction होगी, एन एच अटैक करेगा, बी आर को क्या कर देगा बाहर, और ये वाला एस बन जाएगा। अब देखो कंबाइंड यील्ड दी हुई है फिफ्टी परसेंट, और फिफ्टी परसेंट किसका, मतलब टू पॉइंट फाइव टू ग्राम था, उसमें फिफ्टी परसेंट तो एक यील्ड आ गई अपने पास नाइन वाले की, और एक फिफ्टी परसेंट तो ये बना, और फिफ्टी परसेंट इसमें कन्वर्ट हो गया। टू पॉइंट फाइव टू में फिफ्टी परसेंट तो कन्वर्ट हो गया एक में, और फिफ्टी परसेंट कन्वर्ट हो गया नाइन में, नाइन रेशियो वन दिया हुआ है। तो यहां fifty percent of two point five two point five two का कितना हो गया, वन पॉइंट टू सिक्स ग्राम हो गया। मतलब इसमें कन्वर्ट होगा वो होगा one point two six gram, one point two six gram इसमें चला जाएगा। Molar mass of four methyl oct one ene, molar mass one twenty six है, तो हम मोल निकाल लेंगे। Mole of four methyl oct one ene one point two six divided by one two six, तो जीरो जीरो पॉइंट वन मोल आ जाएगा। मतलब जीरो पॉइंट जीरो वन मोल जो है हाफ, वो कन्वर्ट हो रहा है नाइन में, तो ninety percent of zero zero point one mole, half कर दिया ना मैंने उसका, हाफ तो इधर चला गया, हाफ उधर चला गया, उसका नाइंटी परसेंट यील्ड आता है zero point zero zero nine mole. तो इसका मास निकालेंगे एस का, तो एस का मोलर मास निकालेंगे तो वो आएगा one ninety nine, zero point zero zero nine को वन नाइन नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो one point seven nine one milligram में आंसर आएगा। और आपसे क्वेश्चन में यही पूछा था मिलीग्राम, ग्राम में आंसर आएगा वन सेवन नाइन, मिलीग्राम में कन्वर्ट कर देंगे तो इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आंसर आ जाएगा, ये तो ग्राम में हो गया, हमें मिलीग्राम में पूछा है तो ये मिलीग्राम में आंसर ये वाला आ जाएगा। क्लियर? चलो नेक्स्ट देखते हैं।
सेक्शन फोर इस क्वेश्चन कंटेंट न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप दे रखा है, राउंड ऑफ करना है। पैराग्राफ क्वेश्चन है, पैराग्राफ आपको सोल्व करने हैं, पैराग्राफ को पढ़ना है, राउंड ऑफ करते हुए नियरेस्ट आंसर आपको देना है, न्यूमेरिकल वैल्यू देनी है। No negative marking, negative marking नहीं है। Okay, entropy versus temperature plot phase the alpha and beta at one bar pressure is S T and S R naught the entropies of the phase at temperature T and zero Kelvin respectively. Dear students, ये एक ग्राफ अपने पास ध्यान से देखें तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन दिख रहा है। एक ग्राफ अपने पास दिया है, एक अल्फा फेज के लिए दिया है, एक बीटा फेज के लिए अपने पास ग्राफ है। किस किस के बीच में दे रखा है? Entropy versus temperature, entropy versus temperature.
Plot for alpha and beta एक one bar pressure is given in S T and S naught are the entropy of the phase at temperature T and zero Kelvin respectively. Graph को अपने अपन ने चेक किया, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन चेक करते हैं। At transition temperature for the alpha and beta phase change is six hundred Kelvin. C P beta minus C P alpha is equal to one joule per per mole per Kelvin. Assume C P beta and C P alpha is independent on the temperature range of two hundred to seven hundred Kelvin. अपने पास जो अल्फा फॉर्म है और बीटा फॉर्म है, इनमें C P दो सौ से सात सौ तक अगर आप टेम्परेचर चेंज करते हैं तो इस टेम्परेचर की रेंज में C P change नहीं होती है। अपने पास टेम्परेचर की रेंज है six three hundred to six hundred, इसका मतलब इस रेंज में क्या नहीं करना है, C P को चेंज नहीं करना है। And C P alpha and C P beta are the heat capacity of the alpha and beta phase respectively. C P one, C P alpha और C P alpha इसके पास ये हीट कैपेसिटी है, ये दिया हुआ है। तो पहला पैराग्राफ से रिलेटेड क्वेश्चंस बनाए, the value of entropy change S beta minus S alpha at three hundred Kelvin, ये थ्री हंड्रेड केल्विन पे हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है। L N two zero point six nine लेना है, S beta minus S naught at zero Kelvin is equal to zero, means upon third law of thermodynamics पढ़ते हैं कि जीरो केल्विन पे अपने को जीरो ले लेना है। तो डियर स्टूडेंट्स, इसमें हम ये बात करेंगे delta S D S is equal to D S is equal to अपने पास होता है Q upon Q P upon T, क्योंकि ये जो चेंज होता है कांस्टेंट प्रेशर पे, D S is equal to होता है क्योंकि क्यू पी अपने पास N C P D T upon T, integration इसका हम कर देंगे। तो ये अपने पास delta S minus delta S naught is equal to अपने पास हो जाता है N C P L N T two upon T one. ये बोल रहा है ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो इस वाली वैल्यू पे अपने को विचार करते हुए क्वेश्चंस आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो देखो दोनों फेज के लिए हम सोल्व करते हैं। अपने पास फोर अल्फा, अल्फा के लिए वही कॉन्सेप्ट काम में लिया है, six hundred minus three hundred delta S, हमने यही कहा है delta S is equal to S six hundred minus S minus S three hundred equal to अपने पास इंटीग्रेशन करना है C P D T dot T, ठीक है। तो अपने पास ये आ गया सिक्स हंड्रेड। बीटा के लिए यही कैलकुलेट किया तो अपने पास ये बीटा के लिए आ गया। अब इसमें से सिक्स हंड्रेड माइनस this और this minus this is equal to C P. C P का डिफरेंस कितना दिया है, ये सीपी का डिफरेंस वन अपने पास गिवन है। यहां से सोल्व करते हैं तो S three hundred minus S six hundred, ये वाली वैल्यू आ जाती है जीरो पॉइंट थ्री वन अपने पास आ जाती है। ये अपने पास S beta minus S alpha कितने पे कैलकुलेट करना है अपने को, अपने को कैलकुलेट करना है कितने केल्विन पे, तीन सौ केल्विन पे, दोनों पे तीन सौ केल्विन पे कैलकुलेट करना है। तो अपने को देखिए ये तीन सौ केल्विन पे ये वैल्यू आ जाती है zero point three one. Nearest integer अपन करें तो जीरो पॉइंट थ्री के आसपास भी ले सकते हैं, इतनी रेंज गिवन हो सकती है। ओके डियर स्टूडेंट्स, नेक्स्ट इसी पैराग्राफ से रिलेटेड बात कर रहे हैं, पैराग्राफ सेम है, इसी पैराग्राफ से रिलेटेड हमें बात करनी है। The value of the enthalpy change H beta minus H alpha in joule at three hundred kelvin. तो delta H two minus delta H one will equal to delta C P D T, अलग अलग टेम्परेचर पे हमें आती है। Delta H six hundred minus delta H three hundred, C P minus six hundred into zero. अगर अपने पास सिक्स हंड्रेड पे कैलकुलेट करना है तो सिक्स हंड्रेड ट्रांजिशन टेम्परेचर है तो डेल्टा जी नोट कितना हो जाएगा जीरो। तो delta G is equal to delta G naught is equal to delta H naught minus T delta S naught. तो ये वाली जीरो होगी तो डेल्टा एच नोट बराबर क्या हो गया, टी डेल्टा एस नोट हो गया। यहां से अपने पास डेल्टा एच आ गई अपने पास सिक्स हंड्रेड पे, सिक्स हंड्रेड पे आ गई तो हमने थ्री हंड्रेड पे कैलकुलेट किया तो कितना आ गया, थ्री हंड्रेड पे अपने पास थ्री हंड्रेड जूल आ गई। तो आंसर कितना हो जाएगा three hundred joule per mole. और डियर स्टूडेंट आंसर भी कितना गिवन है, three hundred joule per mole. Okay dear students.
ये वाला अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में एक बार बच्चे ने अगर नेमिंग से स्ट्रक्चर बना दी तो रिएक्शन आगे हो जाएगी। और एक ही पैराग्राफ पे दो क्वेश्चन पूछे उसने। तो यहां बोला है a trinitro compound one three five tris four nitrophenyl benzene, तो बेंजीन और trinitris one three five one three five four nitrophenyl, तो फिनाइल अगर हम बनाएंगे ये वाला तो इस पे एक बार एन ओ टू यहां पे है, इस पे भी एक बार N O two four portion पे है, इस पे भी एक बार N O two four portion पे, ये वाले कंपाउंड की रिएक्शन करवाया है। Excess S N plus S C L, तो नाइट्रो कंपाउंड का रिडक्शन करेगा, एमीन बनाएगा। Which on treatment with excess of N A N O two S C L at zero degree Celsius provide P, तो P यहां डाइजोटाइजेशन होगा, डाइजोनियम सोल्ट बनेगा is the product.
अब P upon treatment with excess H two, हमें पता है डायजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन रूम टेम्परेचर पे एच टू से कराएंगे तो फिनोल में कन्वर्ट होगा, gives the product Q. Bromination of Q in aqueous medium, phenol का ब्रोमिनेशन अगर एक्वस मीडियम में करवाते हैं तो ट्राई ब्रोमिनेशन होता है, दो बी are ortho पे जुड़ते हैं, एक पेरा पे जुड़ता है। Excess of phenol under basic condition give the product S. The molar mass difference between compound Q R इतना है और कंपाउंड P और S के बीच में इतना है। ठीक है, क्वेश्चन में पूछा क्या है, the number of heteroatom present in one molecule of R. तो R क्या है ये देखो, ये वाला तो आपको गिवन कंपाउंड था, S N plus S C L से रिडक्शन हो गया, N O two N O two N O two N H two में कन्वर्ट हो गया। फिर यहां N A N O two S C L zero to five degree Celsius diazotization reaction हो गई, diazonium salt diazonium salt diazonium salt बन गया। फिर H two के साथ रिएक्शन करवाई तो ये फिनोल में कन्वर्ट हो गया, सब जगह फिनोल बन गया, O H O H, ये फिनोल में कन्वर्ट हो गया। फिनोल की रिएक्शन कराई ब्रोमीन वाटर से, तो देखो इस फिनोल पे एक बी आर यहां, एक बी आर यहां, पेरा पोर्शन इसकी वेकेंट नहीं है, तो बी आर बी आर इसके भी ऑर्थो, ऑर्थो पे बी आर, यहां भी ऑर्थो और ऑर्थो पे बी आर, फाइनली बन गया ये वाला। ठीक है, यहां पे ओ एच है। अब आपसे पूछा है कि हेटेरो एटम कितने हैं, और हेटेरो एटम उसने बोला कि कार्बन हाइड्रोजन को आपको हेटेरो एटम नहीं मानना है, तो तीन तो ऑक्सीजन हो गए और सिक्स ब्रोमीन हो गए, तो टोटल हो जाएंगे nine. Nine answer. Simple question, reaction करवाने के बाद क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। इसी से आगे पूछा है कि वही सेम कंपाउंड है, वही सेम पैराग्राफ है, इसमें आपसे यह पूछा है कि अगर आपको पीछे लिखा है यहां पे, ये देखो क्वेश्चन में लिखा हुआ है, the compound P upon treatment with excess of phenol, P जो बना है उसकी रिएक्शन करा दो एक्सेस ऑफ फिनोल से, तो P अपने पास, P वाला जो कंपाउंड था अपने पास वो वाला बना था ये वाला डाइजोनियम सोल्ट, ये वाला P था अपने पास। इसकी रिएक्शन, P की रिएक्शन, P था ये वाला, ये वाला P था अपने पास, इसकी रिएक्शन कराई एक्सेस फिनोल से, और बेसिक मीडियम दिया, बताओ कौन सी reaction, basic medium, well known reaction, ये भी नेम रिएक्शन, मतलब एनसीईआरटी की मेरे हिसाब से उसने बहुत कोई रिएक्शन छोड़ी नहीं, स्टेपन रिडक्शन को छोड़ के उसने हर नेम रिएक्शन का क्वेश्चन दे दिया। मतलब मेन स्वाट, फिंकलेस्टाइन इनको छोड़ के हर नेम रिएक्शन का क्वेश्चन दिया है। और यहां पे ये होगी कपलिंग रिएक्शन। कपलिंग रिएक्शन में क्या होता है, बेसिक मीडियम में फिनोल की पेरा पोजीशन पे डाइजोनियम सोल्ट जुड़ता है, तो यहां से coupling reaction A R S S E aromatic electrophilic substitution में एक रिएक्शन करके बता देता हूं आपको कि ये डाइजोनियम सोल्ट है ये वाला, और इधर से फिनोल की पेरा पोजीशन से ये फिनोक्साइड आयन में कन्वर्ट होगा, पेरा पोजीशन से यहां अटैक होगा, ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां, फाइनली बनेगा ये वाला एन डबल बॉन्ड एन, और यहां से यहां पे ये पॉजिटिव चार्ज आ गया, ये O minus आ गया, और उसके बाद ये बाकी बॉन्ड एजिट रह गए, तो यहीं से H plus क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। H plus बाहर होने के बाद ये वाला ग्रुप यहाँ पे बन जाएगा। तो इसमें हमसे क्या पूछा है, इससे हमसे पूछा है, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि in one molecule of S the total number of carbon atom and heteroatom present in one molecule of S, carbon कितने हैं और हेटेरोएटम कितने हैं ये पूछा है। तो हमने बना ही लिया है। तो हेटेरोएटम तो देखो दो नाइट्रोजन हो गए, दो नाइट्रोजन हो गए, दो नाइट्रोजन हो गए, तो सिक्स तो यही हो गए, तीन ऑक्सीजन हो गए, नाइन। अब उसके बाद कार्बन, तो देखो सिक्स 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 यहां पे, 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 सिक्स यहां पे और सिक्स यहां पे, तो one two three four five six seven, ठीक है। तो कार्बन कितने हो गए, seven, sorry six into seven मतलब फोर्टी टू कार्बन हो गए। अब मोलर मास पूछा है आपसे, ठीक है, मोलर मास नहीं पूछा, नंबर ऑफ एटम ही पूछे, तो forty two, three fifty, fifty, fifty one, तो ये आंसर आ जाएगा फिफ्टी वन। तो ये था सेकंड वाला पेपर। एनसीईआरटी की रिएक्शन को फॉलो किया है, नेम रिएक्शन से इंटीजर बना दिए, ठीक है। होपफुली आप सभी का पेपर अच्छा हुआ होगा, ठीक है। निराश नहीं होना, अच्छे से तैयारी करनी है। अगर आपका पेपर अच्छा नहीं हुआ है तो आप दोबारा नए सिरे से तैयारी करें और इस पेपर को ध्यान में रखते हुए करें कि JEE में किस लेवल का पेपर आ गया। आपकी अपनी CLC में नए बैच स्टार्ट है, आप आओ, आपका welcome है। Thank you.